जो लेटेस्ट जानकारी है वो पंजाब ने टॉस जीता है और उन्होंने पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है। और ये है पंजाब की team: Sam Curran, Jitesh Sharma, Prabhsimran Singh, Rilee Rossouw, Liam Livingstone, Shashank Singh, Ashutosh Sharma, Harpreet Brar, Harshal Patel, Kagiso Rabada, Arshdeep Singh, जबकि इम्पैक्ट सब प्लेयर्स हैं Rahul Chahar, Vidhwath Kaverappa, Atharva Taide, Harpreet Bhatia और Shivam Singh. गुजरात की बात करें तो शुभमन गिल, रिद्धिमान साहा, डेविड मिलर, अजमतुल्ला ओमरजाई और शाहरुख खान के अलावा राहुल तेवतिया, साई किशोर, राशिद खान, नूर अहमद, संदीप वॉरियर और मोहित शर्मा, जबकि substitute players B Sharath, Sai Sudharsan, Manav Suthar, Darshan Nalkande और विजय शंकर। उधर लास्ट ओवर चल रहा है और वहाँ पे छः गेंदों पे 21 रनों की ज़रूरत है उस मुकाबले को जीतने के लिए, लेकिन सिराज और कर्ण शर्मा एक साथ बैटिंग कर रहे हैं तो वो प्रॉब्लमेटिक है। और इधर इस मुकाबले की शुरुआत हो रही है और स्वागत है राज आपका।
धन्यवाद आप सभी का जुड़ने के लिए। और कैसे हैं आप लोग? तो आज के दिन खेला जाना है मुकाबला गुजरात और पंजाब के बीच में, लेकिन अभी भी जो दिन का मुकाबला है वो चल ही रहा है और वो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गया क्योंकि पहली लास्ट बॉल की पह, लास्ट ओवर की पहली गेंद पे ही कर्ण शर्मा ने छक्का लगा दिया। पाँच गेंदों पे पंद्रह रन, रनों की आवश्यकता है।
बिल्कुल।
<clears throat> बताते हैं आपको कि इस मुकाबले में क्या हो रहा है। इस बार डॉट गेंद तो रन का कोई मौका नहीं, और स्टार्क ने अपील की है और वहाँ पे भी खेल की हो चुकी है शुरुआत और तीन गेंदों पे एक रन बना चुकी है पंजाब। ये तो काफ़ी ज़्यादा मतलब दोनों आपस में भिड़ गए हैं मैचेस,
हम्म दोनों भिड़ गए मैचेस।
मतलब ऊपर नीचे हो गए ना उसके, एक ही टाइम पे दो मैच
पाँच पे पंद्रह की ज़रूरत है उधर उस मुकाबले को जीतने के लिए, and it's not going to be easy क्योंकि अब कोई बैटिंग नहीं है उधर बैंगलोर की टीम के पास।
जी। और गेंदबाजी के लिए भी स्टार्क आए हुए हैं तो वो ऐसे तो मारने देते नहीं है सबको।
सही बात है, मजाक तो चल नहीं रहा।
हम्म इधर ओवर की चौथी गेंद पे भी कोई रन नहीं आएगा। स्कोर अभी भी एक बिना किसी नुकसान पंजाब की टीम का। तो वैसे बेंगलोर ने भी इस मुकाबले में काफ़ी अच्छा खेला था, कोशिश की थी, लेकिन अंत में कोई बल्लेबाज बचे नहीं थे इस मुकाबले में जो अंत में आके रन बना सके। फन हमारे साथ जुड़ गए, नमस्ते, कैसे हैं आप सब?
DK finishes off in style, लेकिन आज डीके भी फिनिश नहीं कर पाए। इस मुकाबले से जुड़ी अगर जानकारियों की बात की जाए, जो अभी मुकाबला जिसकी हम कवरेज लेकर आए हैं आपके लिए, गुजरात बनाम पंजाब, वहाँ अभी गुजरात की बात करें तो पिछले पाँच में से उन्होंने दो मुकाबले जीते हैं, जबकि पंजाब को सिर्फ एक मुकाबले में <clears throat> जीत मिली है।
दोनों टीमें चार बार भिड़ी हैं और दो दो मुकाबले दोनों टीमें जीती हैं। इसके अलावा अगर इस मैदान की बात करें तो एक सौ तिहत्तर फर्स्ट इनिंग्स का टोटल है। One ninety two for seven highest total था, मुंबई ने बनाया था पंजाब के ख़िलाफ़। पेसर्स को यहाँ पे ज़्यादा विकटें मिलती हैं, स्पिनर्स को कम। स्पिनर्स को इकतीस विकटें मिली है, तेईस प्रतिशत, जबकि पेसर्स को एक सौ पाँच विकटें। तो पहले ओवर की हो चुकी है समाप्ति, दो बिना किसी नुकसान के पंजाब का स्कोर है और एक एक रन बनाकर Prabhsimran Singh और Sam Curran बल्लेबाजी कर रहे हैं।
तो पंजाब के लिए जो पहले ओपन किया करते थे Shikhar Dhawan और Jonny Bairstow, दोनों को ही हटा दिया गया है।
हम्म।
अब नए ओपनिंग पेयर, जी वही मतलब एक तरीके से अब दोनों ही बदल चुके हैं।
धवन तो चोटिल हैं जहाँ तक मुझे पता है। हम्म।
Jonny Bairstow को भी हटा दिया गया, धवन चोटिल है। अब नया पेयर यानी नया ओपनिंग पेयर हमें दिखाई दे रहा है मैदान पे।
तो यहाँ पंजाब Sam Curran से शायद वही उम्मीद कर रही है जो सुनील नरेन से कोलकाता की टीम उम्मीद करती है।
बट वैसे बल्लेबाज वो बिल्कुल भी नहीं है कि वो
नहीं है, मैं भी अग्री करता हूँ आपके साथ।
उनके पास अच्छा स्किल है बैटिंग का, वो बॉल देख के खेल सकते हैं, शॉट लगा सकते हैं, जब अच्छी गेंद होगी तो रुक भी सकते हैं। तो Sam Curran तो वो नरेन जैसे बल्लेबाज है नहीं। पंजाब एक ओवर की समाप्ति के बाद दो बिना किसी नुकसान के है। Prabhsimran Singh चार गेंदों पे एक रन बना चुकी है और Sam Curran दो गेंदों पे ए, एक रन बना चुके हैं। और इधर मैं आपको बताना चाहूँगा कि कर्ण शर्मा ने मोहम्मद सिराज को इस ओवर में, मोहम्मद सिराज माफ़ कीजिएगा, मिचेल स्टार्क को एक और छक्का लगा दिया गया है, लगा दिया है। तो तीन गेंदों पे उधर चाहिए नौ रन। क्या मैच था ये ये वाला भी।
लास्ट लास्ट तक थमने का नाम नहीं ले रहे हैं।
और कर्ण शर्मा मिचेल स्टार्क को लगा रहे छक्के।
चौहत्तर मीटर का छक्का लगाया था कवर सीमा रेखा की ओर और, काफ़ी कमाल का शॉट था वो। इधर भी चौका लगा है दूसरे ओवर की पहली गेंद पे और स्कोर हो गया है इस चौके के साथ छः बिना किसी नुकसान के पंजाब का। Prabhsimran Singh के बल्ले से ये चौका लगा। आ, तीन गेंदों पे नौ रनों की ज़रूरत है, अगर ये बॉल डॉट हो जाती है तो फिर मामला ख़त्म हो जाएगा। और ये बैट पे आ गई है, उधर खिलाड़ी नहीं है और गेंद सीमा रेखा के बाहर चली जाएगी चार रनों के लिए, सॉरी छह रनों के लिए।
ओ भाई साहब, छक्के के लिए,
तो दो गेंदों पे तीन रनों की जरूरत है। क्या मिचेल स्टार्क ये मैच हरवा देंगे?
वो भी कौन से बल्लेबाज से? कर्ण शर्मा से।
कर्ण शर्मा से बीस गेंदों पे छह, सॉरी छह गेंदों पे बीस मार चुके हैं कर्ण शर्मा भाई साहब।
ओ भाई साहब,
दो गेंदों पे तीन रनों की जरूरत है भाई। 220 पे आठ हो गया बैंगलोर का स्कोर और कुछ भी हो सकता है इस मुकाबले में। दो पे तीन तो बहुत आसान हो गया।
अरे बॉल छूट भी जाएगी तो बल्लेबाज भाग जाएंगे, टाई तो हो ही जाएगा।
ये तो ये तो कर्ण शर्मा ना हुए, ये महेंद्र सिंह धोनी हो गए जो बैटिंग कर रहे हैं राज।
सही में जैसी बैटिंग अभी चल रही है, तीन छक्के लगा चुके हैं इस ओवर में।
सही में आज।
मिचेल स्टार्क को भी कर्ण शर्मा, क्या ही आज इनके अंदर बैट्समैन आ गए कर्ण शर्मा के अंदर। छह गेंदों पे बीस रन बना चुके हैं। ऐसे ही लोग इनको बाबा नहीं कहते हैं।
हम्म।
इधर पंजाब की बात करें, पंजाब और गुजरात वाले मैच की, तो दूसरा ओवर लेकर के आ चुके हैं एस वॉरियर और वो साम संदीप वॉरियर और सामने है Prabhsimran Singh.
संदीप वॉरियर। ओए ओए ओए,
ओ चलिए, कर्ण शर्मा हो चुके हैं आउट।
नवा विकेट गिर गया उधर।
वापस गेंदबाज की तरफ शॉट खेल दिया था और गेंदबाज मिचेल स्टार्क ने कोई गलती नहीं की, उन्होंने पकड़ लिया कैच और कर्ण शर्मा को अब जाना पड़ेगा। और ये बॉल छूटती तो आराम से सिंगल या डबल तो हो ही सकता था और फिर लास्ट बॉल पे मैच फंस जाता, लेकिन अब एक बॉल पे तीन रन बनाना यानी बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा।
हम्म,
अब आपको शॉट खेल के दो रन आंख बंद करके भागने पड़ेंगे, क्योंकि हाँ चौका लगता है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, फिर तो फिर तो बल्ले बल्ले है उनके लिए।
या तो चौका मार लो या
लेकिन मिनिमम होना ये चाहिए कि बल्ले पे बॉल आए, जो भी नया बल्लेबाज हो उसके बल्ले पे बॉल आए और वो आओ देखे ना ताओ और सीधा भागने लग जाए, कम से कम दो रन तो पूरे कर ही ले। इधर मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस ओवर में एक और चौका लगा दिया Prabhsimran Singh ने। नौ गेंदों पर ग्यारह रन बना चुके हैं और पंजाब की टीम का स्कोर हो चुका है बारह बिना किसी नुकसान के एक दशमलव पाँच ओवर की समाप्ति के बाद। ओवर की अगली गेंद लेके चलेंगे, सामने बल्लेबाज होंगे Prabhsimran Singh और देखते हैं कि पांचवी गेंद, माफ़ कीजिएगा अंतिम गेंद पे क्या शॉट लगाते हैं Prabhsimran Singh. इस वक्त तो अच्छी शुरुआत मैं कहूँगा, दूसरे ओवर में कुछ रन्स आ गए तो ठीक ठाक शुरुआत है पंजाब की टीम की तरफ से।
लास्ट बॉल पे तीन रनों की उधर ज़रूरत है और फर्गुसन आए हैं बैटिंग करने के लिए, लास्ट बैट्समैन है, बस बैट पे बॉल आ जाए वो वाली बात है। क्या वो ऐसा कर पाएंगे, ये सवाल है।
हम्म
One ball three run to win. Starc की गेंद और बैट पे गेंद आई तो सही, क्या दूसरा मिल जाएगा?
वो भाई चला दिया।
बहुत मुश्किल है कि दूसरा मिलेगा।
अरे मिल सकता है, मिल सकता है भाई, मिल सकता है, मिल सकता है।
नहीं नहीं, थ्रो बहुत ही वेवर्ड है। रन आउट हो गया बल्लेबाज, बल्लेबाज हो गया रन आउट और एक रन से हार गई बैंगलोर इस मुकाबले को। बैंगलोर एक रन से मुकाबला हार गई है और उनके लिए अभी तक सिर्फ एक ही जीत इस सीजन, एक और हार। हालांकि थर्ड अंपायर का डिसीजन नहीं आया लेकिन आउट हो गया है, फॉर श्योर आउट हो गया बल्लेबाज।
यार डाइव लगाना चाहिए था यहाँ पे फर्ग्यूसन को, बट शायद तब भी नहीं पहुंच पाते।
तब भी नहीं हो पाते, तब भी नहीं हो पाता
एक रन से आरसीबी हार गई है इस मुकाबले को।
सही में। और भैया ये ओवर बड़ा तगड़ा रहा यार, सोलह रन आए इधर पंजाब वाले मुकाबले में, दो ओवरों के बाद अट्ठारह बगैर नुकसान पंजाब का स्कोर हो गया है। छक्का लगाया गया लास्ट बॉल पे और नो बॉल भी वो गेंद है, तो न सिर्फ छक्का है बल्कि नो बॉल भी है। उप्स, ये महंगा पड़ सकता है। ऑलरेडी सत्रह रनों का ओवर है और फ्री हिट गेंद भी आएगी अब। चलिए आप इस मुकाबले पे शिफ्ट कर जाते हैं, शिफ्ट कर जाते हैं इस मुकाबले पे और पूरा फोकस इस मुकाबले पे।
लास्ट बॉल अभी भी है जी, डालते हैं
तो 19 बगैर नुकसान पंजाब का स्कोर 1.5 ओवरों के बाद, और कोलकाता ने एक और जीत दर्ज कर ली। हम जैसे ही रिफ्रेश हो जाएगा पॉइंट्स टेबल तो आपको पॉइंट्स टेबल भी दिखाएंगे, ठीक है।
ना। के के आर ही ऊपर जाएगी, आरसीबी तो वहीं रहेगी आज के दिन भी। मतलब आठ मैचेस में से वो एक ही मैच जीते हैं अभी तक।
उनके लिए नीचे जाने को कुछ बचता नहीं है। बिल्कुल।
बहुत खराब सीजन जा रही है आरसीबी का। इधर ओवर की अंतिम गेंद पे लगा दिया है चौका Prabhsimran Singh ने और स्कोर बढ़ के हो जाएगा तेईस बिना किसी नुकसान के।
चौका।
दो ओवर की समाप्ति के बाद तो इक्कीस रन आए इस सेकेंड ओवर से, यानी संदीप वॉरियर को आड़े हाथों लेते हुए यहाँ पे Prabhsimran Singh.
तो दो ओवरों के बाद तेईस बगैर नुकसान पंजाब का स्कोर है। आ, बहुत ज़बरदस्त बल्लेबाजी पिछले ओवर के दौरान Prabhsimran Singh ने की, ग्यारह गेंदों पे इक्कीस रन बनाए उन्होंने, और Sam Curran ने दो ही गेंदें खेली हैं, एक रन बनाकर वो बल्लेबाजी कर रहे हैं। और उधर मुकाबला समाप्त हो चुका है बैंगलोर और कोलकाता के बीच। पॉइंट्स टेबल जैसे ही रिफ्रेश होगा हम आपको ज़रूर दिखाएंगे। ये आठवें मुकाबले में सातवीं हार होगी बैंगलोर की टीम के लिए।
उमरजाई आए हैं अगला ओवर लेकर के, सामने होंगे Sam Curran. दाएं हाथ से ओवर द विकेट, बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए कट किया गेंद को, गेंद सीधे डीप बैकवर्ड पॉइंट पे चौके के लिए।
चौका।
स्कोर बढ़ के हो जाएगा सत्ताईस बिना किसी नुकसान के दो दशमलव एक ओवर की समाप्ति के बाद। तो पंजाब एक बेहतरीन शुरुआत करते हुए इस मुकाबले में तीन दो दशमलव एक ओवर में ही सत्ताईस रन लगा दिए हैं बोर्ड पे। उमरजाई को भी पहली गेंद पे ही जड़ दिया था चौका Sam Curran ने। अच्छी गेंद थी लेकिन शॉट उससे भी बेहतर, गैप में खेला था Sam Curran ने। और आज ओपनिंग करने आए हैं तो देखते हैं कि किस प्रकार से पावर प्ले का एंड करते हैं। यहाँ से जिस प्रकार की शुरुआत मिली है तो चाहेंगे वो कि अच्छे स्कोर बना ले वो पावर प्ले में। अगली गेंद स्टंप्स की लाइन में उसको खेल दिया है, थर्ड मैन पे खिलाड़ी पीछे हैं तैनात। एक सिंगल मिल जाएगा Sam Curran को, स्कोर बढ़ के हो जाएगा अट्ठाईस बिना किसी नुकसान के दो दशमलव दो ओवर की समाप्ति के बाद। Prabhsimran Singh वापस स्ट्राइक पे आते हुए और उन्होंने किया ग्यारह गेंदों पे चौबीस रन। एक बार हम पॉइंट्स टेबल देख लें कि क्या हुआ है।
हम्म पॉइंट्स टेबल ये वाला तो काम कर नहीं रहा, ये देखिए आप।
जी।
तो बैंगलोर की टीम आठ में से सात मुकाबले हार चुकी है। उधर कोलकाता की टीम ने अपने सातवें मुकाबले में जीत दर्ज की है, पांचवी।
और उन्होंने दूसरे स्थान पे से हटा दिया है अब हैदराबाद को। कल हैदराबाद आ गई थी टॉप पे, कल हैदराबाद सॉरी टॉप पे नहीं आई थी, सेकंड पोजीशन पे आ गई थी, लेकिन अब हैदराबाद तीसरे स्थान पे है।
हाँ जी हाँ।
चंदन पांडे जी जुड़ रहे हैं, गुड इवनिंग, क्या हाल चाल है आपके? श्रेयांश का कहना है स्टार्क स्टार्क स्टार्क, बिल्कुल भाई लास्ट ओवर में पिटाई हुई लेकिन उन्होंने इनफ रन नहीं बनने दिए, जीतने के लिए जो रन चाहिए थे एक रन कम ही रह गया।
बिल्कुल।
28 बगैर नुकसान पंजाब का स्कोर है 2.3 ओवरों के बाद। आप लोगों को क्या लगता है जो आज कोहली को आउट दिया गया जिस गेंद पर, उस गेंद पे आप लोगों की राय मैं जानना चाहूँगा, वो नो बॉल आपके हिसाब से थी या नहीं थी, हमें ज़रूर बताइएगा। अभी फ़िलहाल स्कोर है पंजाब का 28 बगैर नुकसान, 2.3 ओवरों का खेल हो चुका है। चंदन पांडे जी आ, पहले भी हमें सुना करते थे, कैसे हैं आप? सुपर सिंह जी भी हम हमारे साथ जुड़े हुए हैं और अनस्किल्ड क्रिकेट शॉट्स जुड़े हुए हैं, वो कह रहे हैं स्टार्क जैसी बॉलिंग, ओ बड़ा शॉट इधर, गेंद को स्क्वायर लेग की ओर खेल दिया गया है, छः रन मिल जाएंगे। स्क्वायर लेग सीमा रेखा के बाहर गेंद चली गई, चौंतीस बगैर नुकसान पंजाब का स्कोर हो गया है 2.4 ओवरों के बाद। स्टार्क जैसी बॉलिंग करा रहा है उसको केकेआर से क्या ऑस्ट्रेलिया से ना ड्रॉप कर दें? हाँ बिल्कुल, बहुत घटिया बॉलिंग कर रहे हैं। हालांकि वो लकी रहे लास्ट ओवर में कि कर्ण शर्मा ने जब वापस गेंद खेली तो उनके पास आ गई और उस गेंद पे कोई रन नहीं आया और विकेट मिल गया, वो अलग।
विकेट भी आ गया।
लास्ट बॉल पे दो रन चाहिए थे मैच टाई करवाने के लिए, और अगर वो मैच टाई हो जाता राज तो हम उस मैच पे चले जाते।
जी। हाँ जी, मतलब एक सुपर ओवर तो करना बनता ही था।
बिल्कुल बिल्कुल, तो फिर स्कोर कार्ड भी हम वही लगा देते हैं, लेकिन क्योंकि वो हुआ नहीं तो चलो कोई बात नहीं।
हाँ जी हाँ जी।
बट यार सुपर ओवर हर सीज़न एक ना एक तो राज होता ही है।
पिछले सीजन हमने शायद नहीं देखा था।
अच्छा, तो पिछला सीज़न जो था वो अपवाद था, एक्सेप्शन था।
हम्म।
नॉर्मली हर सीज़न, कई सीज़न में एक से ज़्यादा आपको सुपर ओवर्स देखने को मिलते हैं। इस साल अभी तक एक भी सुपर ओवर देखने को नहीं मिला है, तो I am hoping कि जल्दी से यार आधा टूर्नामेंट हो चुका है, एक सुपर ओवर देखने को मिला है। मुझे और देर तक रुकना पड़ेगा आप लोगों के साथ, कोई दिक्कत नहीं है, I love it.
ये मैच तो काफ़ी क्लोज आ गया था जो केकेआर और आरसीबी के बीच में हुआ था, तो उसमें हो सकता था, लेकिन एक रन कम पड़ गया, मतलब रन आउट हो गए लोकी फर्ग्यूसन।
हाँ, एक रन कम पड़ गया। चलो मैं आपको स्कोर कार्ड दिखा देता हूँ उस मैच की,
ओवर की अगली गेंद दाएं हाथ से ओवर द विकेट, स्टंप्स की लाइन में गेंद खेल दिया है उसको बैकवर्ड पॉइंट के पास, रन का कोई मौका नहीं, स्कोर अभी भी चौंतीस बिना किसी नुकसान के तीन ओवर की समाप्ति के बाद। पंद्रह पे सत्ताईस किए Prabhsimran Singh ने और Sam Curran ने किए हैं चार गेंदों पे दो रन, माफ कीजिएगा छः रन किए हैं। तो एक बार स्कोर कार्ड की तरफ चलते हैं जो केकेआर और आरसीबी के मैच के बीच में हुआ था कि किस प्रकार केकेआर की टीम ने आरसीबी को आज हराया, मतलब उनकी सातवीं हार मिली आज उनको, तो बहुत ही बुरी स्थिति में चल रही है इस वक्त आरसीबी की टीम और ना जाने उनको अपनी अगली जीत के लिए कितना और इंतज़ार करना पड़ेगा।
किसी को नहीं पता है।
दोस्तों आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद।
ये भाई बैंगलोर की पारी, virat kohli ने सात गेंदों पे 18 बनाए, एक चौका लगाया, दो छक्के लगाए। वो बढ़िया बैटिंग कर रहे थे, अगर उनका विकेट नहीं गिरा होता तो भाई दिक्कत हो जाती आ, कोलकाता को, लेकिन वैसा हो ना पाया। आ, Will Jacks ने पचपन बनाए बत्तीस पे, रजत पाटीदार ने तेईस बनाए बावन गेंदों पे। और जो ये साझेदारी हुई थी आप देख भी पाएंगे। दूसरा विकेट गिरा था राज पैंतीस पे, फाफ डुप्लेसी आउट हुए थे सौ से ज़्यादा रनों की, एक सौ दो रनों की साझेदारी Will Jacks और रजत पाटीदार के बीच हुई थी अड़तालीस गेंदों पे।
हम्म।
इस साझेदारी ने इस मुकाबले में न सिर्फ वापस ला दिया बल्कि फ्रंट फुट पे ला खड़ा किया बैंगलोर को, लेकिन उसके बाद लगातार विकेटें गिरती रहीं और एंड में आप देख सकते हैं कि एक रन पीछे रह गई।
इधर बल्ले का बाहरी किनारा और गेंद सीधे थर्ड मैन पे चौके के लिए। स्कोर बढ़ के हो जाएगा अड़तीस बगैर नुकसान।
Manisha is here, good evening. Amit कह रहे हैं काफ़ी अच्छा खेल हुआ, बिल्कुल अच्छा खेल हुआ। वेस्ट को कौन डिसाइड करता है वो कहाँ है? थर्ड अंपायर करता है, और थर्ड अंपायर भी नहीं करता, टेक्नोलॉजी डिसाइड करती है। जैसे आप हॉकाई पहले से देखते आए हैं, वो सेम टेक्नोलॉजी है, वो बस ट्रेजेक्टरी प्रिडिक्ट कर रहा है।
जी
तो एलबीडब्ल्यू में भले ही आपको मंजूर हो या ना मंजूर हो, डिसीजन मानना पड़ता है। सेम यहाँ भी है, अगर आपको मंजूर नहीं आया तो भी आप कुछ नहीं कर सकते,
हाँ हाँ बिल्कुल, क्योंकि अब टेक्नोलॉजी वो दिखा रहा है कि बॉल स्टंप्स पे लगती है नहीं लगती है, तो बेस हाइट्स का भी वैसा ही सीन है।
क्योंकि वही वही हाँ बिल्कुल वही। तो रिव्यू से जब बल्लेबाजों को परेशानी होती है तो वो खफा हो सकते हैं, वो निराश हो सकते हैं, वो फ्रस्ट्रेट हो सकते हैं, बट डिसीजन जायज़ है या नहीं, बिल्कुल जायज़ है, मानना पड़ेगा आपको। अड़तीस बगैर नुकसान पंजाब तीन दशमलव दो ओवरों के बाद। आपने दो तस्वीरें देखी होंगी, एक में सामने से लग रहा है कि कोहली के लिए बहुत ऊपर है वो गेंद, बैट पे शोल्डर पे आके टकरा रही है और डेफिनेटली कमर से ऊपर है। लेकिन जब आप हॉकाई देखते हैं और स्क्वायर ऑफ द विकेट से एंगल देखते हैं तो आपको समझ में आता है कि कोहली क्रीज के बाहर खड़े हैं, और अगर अपनी क्रीज में खड़े होते तो नो बॉल नहीं होती, और क्रीज में खड़ा होना शर्त है, बॉल नो बॉल हो उसके लिए क्रीज में आपका खड़े होना शर्त है। इस ओवर की तीसरी गेंद दाएं हाथ से ओवर द विकेट, गेंद को कट करने का प्रयास, इनसाइड एज लगा और गेंद चली जाएगी वाइडिश मिड ऑन की ओर साई सुदर्शन के पास, और नो रन्स there. अड़तीस बगैर नुकसान पंजाब का स्कोर है तीन दशमलव तीन ओवरों के बाद। Aman Singh ji good evening. Aman Singh ji ये बताइए कि कल आप क्यों नहीं आए थे, और कल वो रिंच वाला अमन नाम का जो एक व्यक्ति कमेंट कर रहा था, क्या वो आप थे या वो कोई और था? अब आज ये आज ये जानकारी चाहिए मुझे, क्योंकि कल एक कल एक अकाउंट था रिंच वाला अमन, उस नाम से कमेंट आ रहा था, तो I would like to know कि वो आप थे या कोई और था।
हम्म ये भी बताइए, गुत्थी सुलझाइए आप।
Kiran is here, good evening, how are you?
चलिए भाई, इस ओवर की तीसरी गेंद वाइड हो गई थी, उस सॉरी चौथी गेंद, उस गेंद को लेकर दोबारा तैयार हैं मोहित शर्मा दाएं हाथ से over the wicket short ball, और एक्चुअली ये वाइड बॉल ही थी, <laughs> ये वाइड बॉल ही थी, अभी वो डली नहीं है, वाइड के बाद गेंद उन्होंने दोबारा डाली नहीं है। राज, मैं देखना चाहता हूँ कि मोहित शर्मा के आंकड़े किस प्रकार के हैं इस सीज़न, ठीक है?
जी। इस सीज़न,
हम्म
पिछले सीज़न में तो कमाल का था, लेकिन इस सीज़न अब देखते हैं।
नहीं, इस सीज़न भी बहुत अच्छा है, इस सीज़न भी मोहित शर्मा के आंकड़े तो फिनोमिनल हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है। बस मैं देखना चाहता हूँ कि भैया चल क्या रहा है। आप देख पाएंगे मोहित शर्मा के आंकड़े हैं। आ, राज, इस साल इकॉनमी थोड़ी ज़्यादा है, 9.39 की है, एवरेज इज़ 27, लेकिन जो पिछला साल था वो तो कमाल का था।
जी
चौदह मैचों में सत्ताईस विकेटें ली थीं, तेरह दशमलव तीन सात की औसत और आठ दशमलव एक सात की इकॉनमी। दाएं हाथ से राउंड द विकेट, थोड़ी सी शॉर्ट ऑफ लेंथ गेंद थी जिसको पंच किया गया मिड ऑन की ओर, एक सिंगल मिल जाएगा और इस सिंगल के साथ पंजाब हो जाएगा चालीस बगैर नुकसान तीन दशमलव चार ओवरों के बाद। तो भले ही इकॉनमी उनकी नौ दशमलव तीन नौ है, लेकिन आजकल जो गेंदबाजों की इकॉनमी रहती है उसको देखते हुए कहीं से बुरा नहीं है, डिसेंट है, बिल्कुल डिसेंट है।
जी हाँ, आप इसे कहेंगे डिसेंट है,
राहुल भाई आ गए हैं, कैसे हैं आप? अंशुमन राजपूत जी सर, कैसे हैं आप? हम लोग बहुत बढ़िया हैं।
बढ़िया।
दिन वाला मैच भी थोड़ा बहुत देखा, काम वाम करते हुए, एडिटिंग वेडिटिंग चलती रहती है क्योंकि आपने शॉर्ट देखा होगा हमने डाला है, तो we were working on that, now it's up. बहरहाल लास्ट बॉल इस ओवर की रहती है और सात रन अभी तक इस ओवर में आए हैं। ओवर की पांचवी गेंद पे एक सिंगल आ गया था। मोहम्मद इस्लाम जी हमारे साथ हैं, गुड इवनिंग सत्यम भाई, राज भाई, आप लोग कैसे हैं? हम बहुत बढ़िया हैं, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप?
गुड इवनिंग, हम बढ़िया हैं।
आ, अमन सिंह जी कह रहे कल मैं एस आर एच की सुनामी में फंस गया था, लेकिन आप लोगों को भी सुनना था तो मैं अपने दूसरे <laughs> अकाउंट, ऑल राइट अमन भाई थे, कूल है, अब समझ गए, अब आप आएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी भाई।
ओके, आप ही अरेंज वाला मन।
अंशुमन भाई कह रहे हैं भाई हैदराबाद और राजस्थान का मैच कब है, देखना चाहता हूँ, बहुत मज़ा आएगा जब इन दोनों का मैच होगा। मैं अभी चेक करके आपको बताता हूँ, राज आप चेक कीजिए एक बार प्लीज़।
जी।
केपी राणा जी गुड इवनिंग भाई।
हैदराबाद और राजस्थान
केपी राणा जी बहुत ही पुराने लिसनर हैं हमारे। सत्यम भाई आप मिल नहीं रहे थे बहुत दिनों बाद, अरे भाई मैं भी सोच रहा था कि आप कहाँ हैं। KP Rana ji good evening sir, आप क्या बात है, मतलब कैसे हैं आप? मुझे बहुत अच्छा लगा आप आए। ऑफ स्टंप के सामने की गेंद थी, अंदरूनी किनारा लेकर गेंद जा रही है स्क्वायर लेके और, और एक सिंगल मिल गया है। पंजाब का स्कोर हो जाएगा बयालीस बगैर नुकसान, चार ओवरों का खेल हो चुका है पूरा। रवि इंदर जी भी बहुत पुराने हमारे लिसनर हैं,
कितने, कौन से मैच वाले मैच की बात कर रहे हैं आप?
वो बता रहे हैं हैदराबाद और राजस्थान का मैच कब है?
दो मई को।
दो मई को है, तो there is a bit of time, ठीक है <laughs> थोड़ा बहुत वक्त है अभी। केपी राणा जी कह रहे हैं कान तरस गए थे, पता नहीं कहाँ खो गए थे। सर प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को दबा लीजिए और नोटिफिकेशन पाइए हर मुकाबले में आप ख़ास तौर पे, because I don't want you to you know not be able to listen to this because you are not able to find it. कल ही मैंने उसका नाम बदला ताकि लोगों को पढ़ के गुदगुदी हो। हाँ, गुदगुदी तो हुई, लेकिन एक संशय भी था मन में कि ये आप ही हैं या नहीं। अब एक्चुअली ज़्यादा फनी है now that we know कि आप ही थे। बयालीस बगैर नुकसान पंजाब का स्कोर है। चार ओवरों का खेल हो चुका है पूरा, एक रन आया लास्ट बॉल पे और ये साझेदारी हो चुकी है राज पच्चीस गेंदों पे फोर्टी टू, बयालीस रनों की।
जी।
और राशिद खान को, जी जनाब, पच्चीस गेंदों पे देखें ना आप, अब सिंगल लिया गया है नए ओवर की पहली गेंद पे।
पच्चीस गेंदों पे? अच्छा अब हुआ ना एक गेंद।
राशिद खान आ गए गेंदबाजी करने के लिए। पहले चार ओवरों में जब कोई विकेट नहीं मिला तो अब कप्तान ने राशिद खान को पावर प्ले के अंदर ही लेकर आने का फैसला कर लिया है और उनकी पहली गेंद को मिड विकेट की ओर खेलकर एक सिंगल लिया गया। की is here, K triple I, good evening की, how you, how you now?
hello,
भाई Ashutosh Sharma जो पंजाब के लिए कर रहे हैं, यदि वो भारत के लिए करेंगे तो कितना मज़ा आएगा। रिंकू, सूर्या और आशुतोष जब भारत के लिए खेलेंगे, अंशुमन भाई बहुत मज़ा आएगा।
मज़ा तो आएगा अगर वैसे खेलेंगे तो।
बिल्कुल कट किया था दूसरी गेंद को, लेकिन सीधे पॉइंट पे रन कोई नहीं। तैंतालीस बगैर नुकसान पंजाब का स्कोर है चार दशमलव दो ओवरों के बाद।
ओवर की तीसरी गेंद लेके चलेंगे राशिद खान, सामने होंगे दाएं हाथ के बल्लेबाज Prabhsimran Singh जो सत्रह गेंदों पे अट्ठाईस रन बना करके खेल रहे हैं। ओवर की अगली गेंद दाएं हाथ से ओवर द विकेट, स्टंप्स की लाइन में गेंद थी, उसको खेल दिया बैकवर्ड पॉइंट के पास हल्के हाथों से और तेजी से एक सिंगल पूरा कर लिया बल्लेबाज Prabhsimran Singh ने। स्कोर बढ़ जाएगा चौवालीस बिना किसी नुकसान के चार दशमलव तीन ओवर की समाप्ति के बाद।
हम्म
ओवर की जी
अमन सिंह जी का कहना है भाई आईपीएल को तुरंत रोको और केकेआर एसआरएच की सीरीज कराओ, मुझे स्टार्क के चार ओवरों में सौ देखने हैं <laughs> और फिर आपको तीन सौ का स्कोर भी देखने को मिलेगा। लेग स्टंप की ओर हटे, गेंद को कट किया, गेंद रोक ली गई कवर पे, कप्तान वहाँ, रन कोई नहीं। चौवालीस बगैर नुकसान पंजाब चार ओवरों के बाद। शुभमन गिल के पास गेंद गई थी। आयुष भाई हैं, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप? केकेआर एक रन से जीता है दो सौ तेईस बनाकर। जी सर, बहुत बड़े बड़े स्कोर्स बन रहे हैं रूपम भट्टाचार्य जी, और टीमें पहुंच रही उसके आसपास पहुंच जाती हैं, हालांकि जीत नहीं पाती हैं, ये प्रॉब्लम है। कल दिल्ली ने भी पहले आठ ओवरों में एक सौ कितने बना लिए थे, बहुत रन बना लिए थे, सौ से ज़्यादा।
बहुत बनाए थे जी हाँ।
अगर कोई भी टीम होती तो शायद उतने रनों के अंतर से वो नहीं हारते जितने रनों के अंतर से वो कल हारे, तो कोई और टीम उतने रनों से नहीं हारती, कम रनों से हारती। दिल्ली के इंटेंट में थोड़ी प्रॉब्लम लगी मेरे को बाद में, तो कल वो मैच भी फंस सकता था, लेकिन दिल्ली ने आठ ओवरों के बाद खुद को जिस स्थिति में पाया उसके बावजूद डिफेंसिव बैटिंग मुझे समझ नहीं आई ये बात। The cracker good evening, he is also here. क्या बात। मोहम्मद इस्लाम जी प्लीज़ प्लीज़ दीजिए सजेशन, क्या आप बोलना चाहते हैं? जितेंद्र भाई कह रहे हैं जीटी विल विन। ठीक है, हमारा ऑड ऑड मीटर कह रहा है कि पंजाब के उनसठ प्रतिशत चांसेस हैं इस शुरुआत के बावजूद, और जी टी फोर्टी वन
जी ठीक जी हाँ, तो शुरुआत के बावजूद, मतलब शुरुआत के बाद ही बता रहे हैं, क्योंकि शुरुआत, हाँ शुरुआत ठीक हुई है ना पंजाब की।
<laughs> नहीं तो और कम बताता।
पाँच ओवर में पैंतालीस रन, कोई विकेट नहीं, तो आज तो बढ़िया शुरुआत है।
अमन सिंह जी, अमन सिंह जी पूछ रहे हैं कितने लोग हमें अभी सुन रहे हैं? अगर कम लोग सुन रहे होंगे तो ज़रूर मैं आपको स्टोरी बताऊंगा, और ज़्यादा लोग सुन रहे होंगे तब भी बताऊंगा। लगभग सौ लोग सुन रहे हैं। चलिए आपको मैं संक्षेप में बताता हूँ। अमन सिंह जी वो पूछते हैं हाँ तो कैसा रहा आप लोगों का आना जाना और सौरभ दा की शादी की कुछ झलकियाँ हमें बताइए तो।
हम्म, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन।
जी बिल्कुल बिल्कुल, किसी ने पूछा ही नहीं यार, कल मैं वेट करता रहा कि कोई तो पूछेगा, लेकिन नहीं, people don't love us enough. <laughs> हमारी ज़िंदगी में क्या चल रहा है कोई फिक्र ही नहीं है। नहीं मैं मजाक कर रहा हूँ। इस ओवर की
पहली गेंद पे सिंगल आ जाएगा। ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी जिसको पुल किया था और गेंद गई थी मिड ऑन पे, खिलाड़ी वहां तैनात थे, लेकिन उसके बावजूद सिंगल लेने में कामयाब हो जाएंगे Sam Curran. स्कोर बढ़ के हो जाएगा छियालीस बिना किसी नुकसान के। जी
तो यहाँ से गए थे चार लोग। मैं गया था, राज, परितोष, क्योंकि परितोष सौरभ दा को बहुत पहले से जानता है। परितोष यहाँ भी इसलिए आए क्योंकि सौरभ दा ने रेकमेंड किया कि परितोष है, इससे आप आ, आ, वो कर सकते हैं, इनकी सेवाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं, इनके साथ बैठ के Commentary कर सकते हैं। तो फिर हमारी जान पहचान हुई थी लास्ट ईयर, बट सौरभ दा को बहुत सालों से जानते हैं। तो परितोष, मैं, राज और आशीष भाई जो एक दो बार आ चुके हैं Commentary करने, अक्सर बाहर बैठे रहते हैं जब हम अंदर होते हैं।
जी।
ये चार लोग गए थे। दाएं हाथ से over the wicket short ball थी, अपर कट कर दिया भाई, बहुत ज़बरदस्त छक्का मिलेगा, गेंद फाइन थर्ड मैन सीमा रेखा के बाहर, चार रनों के लिए।
ओहो भाई।
बावन बगैर नुकसान पंजाब का स्कोर पाँच दशमलव दो ओवरों के बाद। तो हम निकल गए थे सुबह साढ़े सात बजे, महिपालपुर से परितोष को पिक किया, उसके बाद पहुँचे हम अलवर।
<laughs>
अलवर में जिस होटल में रुके थे वहाँ लंच किया, बहुत खाना खाया, वेकेशन जैसा था मेरे लिए। तो क्योंकि आजकल मैं कम खाता हूँ, तो जब वेकेशन पे जाता हूँ तो all bets are off. I had a lot of food and I don't regret <laughs> any of it sadly. Raj बताएंगे कि राज को कैसा लगा, और
हाँ मतलब मज़ा आया, जो आपने लंच खा वो बहुत बढ़िया था उस दिन।
मैंने ज़बरदस्ती राज को भेजा कि भाई खाओ, देखो जाके।
जी कि क्या क्या है।
ओए किनारा और गेंद इस बार लपक ली जाएगी रिद्धिमान साहा के द्वारा। सीमा रेखा टपाना चाहते थे लेकिन सीधे विकेट कीपर के हाथ में दे बैठे। बावन पे एक हो गया पंजाब का स्कोर। Prabhsimran Singh आउट हो गए इक्कीस गेंदों पे पैंतीस रन बनाकर, और पहला नुकसान हो गया है पंजाब को पावर प्ले के अंदर ही।
मिठाइयाँ बताओ भाई, जो मिठाई वाले थे उनसे मैंने पूछा, एक तो चमचम वो बता पाए और एक और मिठाई थी जो बहुत ही ज़बरदस्त थी।
मैंने तो यार हम्म
चमचम वो नारियल का बना होता है, उनके हिसाब से जो वो नारियल का था वो चमचम था, कूल। बट जो सबसे मेरे को पसंद आया वो था जैसे रसगुल्ला होता है उसमें क्रीम भरा होगा, राइट?
हम्म हाँ हाँ ऐसा ही कुछ था।
ऐसा ही कुछ रहा होगा, ऐसे कुछ था, नाम मुझे भी नहीं पता, बट लंबे रसगुल्ले और बीच में पेट चीर के उसमें आप डाल दो भर के क्रीम,
नाम तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन ऐसा ही कुछ था। पेट चीर के ये बात।
तो वो था बेस्ट। जलेबी ये वो नॉर्मल वो तो सब होता है, लेकिन
बस सत्यम भाई दिक्कत क्या रह गई ना, चिकन कच्चा रह गया यार।
राज को चिकन नहीं मिला और राज भाई डाइटिंग को बहुत सीरियसली लेते हैं, तो he has a gripe with Saurabh Das. So when Saurabh Das is here next you can talk to him.
अरे नहीं चिकन कच्चे थे यार, मिला था चिकन कच्चे थे।
Shri Ray, what is he saying? भाई लोग क्या आपको नहीं लगता कि ऋषभ पंत ने कल घटिया बैटिंग की है? Match was well within DC's grip. Yes I agree, but यार हर मैच में हर कोई नहीं चलता है और मैं इसलिए बहुत ज़्यादा ऋषभ पंत को कुछ नहीं बोलना चाहता क्योंकि आपको आईपीएल की हिस्ट्री का सबसे बड़ा स्कोर बनाना था दूसरी पारी में उस मुकाबले को जीतने के लिए, तो ऐसे मैच में किसी खिलाड़ी का प्रदर्शन जज करना, और गेंदबाजी भी अच्छी हुई, गेंदबाजी भी कटर्स का बहुत अच्छा इस्तेमाल हुआ, तो मुझे नहीं लगता कि पंत को बहुत ज़्यादा सुनाया जाना चाहिए क्योंकि वो लॉस्ट बैटल था भाई पहले से, लूजिंग कॉज में, रियलिस्टिक था ही नहीं कभी, इसलिए मैं पंत को नहीं बोलूँगा कि उनकी वजह से हार गई टीम। हाँ वो इंटेंट दिखाते तो मुझे मज़ा आता, बट उन्होंने वो इंटेंट ना दिखाकर ज़रूर गलत किया, लेकिन उनकी वजह से नहीं हारी टीम क्योंकि वो कोई जिता नहीं सकता था, कोई मिरेकल जिता सकता था।
सुस्त हुई थी।
स्लैश कर दिया था गेंद को, इस बार चौका मिल जाएगा, गेंद पॉइंट सीमा रेखा के बाहर चली गई है और पंजाब का स्कोर हो गया छप्पन एक विकेट के नुकसान पे। फाइव पॉइंट फोर, पाँच दशमलव चार ओवरों के बाद। If somebody is spamming unique content you can give them a time out for a couple of minutes. So this allows them to come back, take a break and comment again, and also spares us all from spamming. Unique content, you have the you have the authority, ठीक है?
ओवर की अब पांचवी गेंद लेके चलेंगे मोहित शर्मा, सामने बल्लेबाज होंगे Rilee Rossouw, जो पहली बॉल पे चौका लगा चुके हैं और इस ओवर की पांचवी गेंद का आप करेंगे सामना। और एक छक्का भी आया था लेकिन उसके बाद Prabhsimran Singh आउट हो गए थे। फिर विकेट गिरने के बाद चौका लगाया Rilee Rossouw ने।
अच्छा, ओह मिठाइयाँ बताओ नहीं बांटो। अरे यार कैसे कंप्यूटर के ज़रिए तो भेजना बड़ा मुश्किल है, नहीं तो हम पक्का आपको खिलाते मिठाई फॉर श्योर।
अच्छा। ऐसा कह रहे हो।
हाँ जी,
दाएं हाथ से ओवर द विकेट बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए और छोटी गेंद थी, उसको जाने दिया, रन का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी भी छप्पन एक विकेट के नुकसान पे पाँच दशमलव चार ओवर की समाप्ति के बाद। मोहित शर्मा का ये दूसरा ओवर है, अब तक उन्नीस रन दिए हैं और एक विकेट उनको मिल चुका है। वो विकेट था Prabhsimran Singh का। बड़ा शॉट खेलने गए थे छक्का मारने के बाद भी और बल्ले का बाहरी किनारा लगा था और गेंद सीधे गई थी विकेट कीपर ग्लव के ग्लव्स में। रिद्धिमान साहा ने विकेट कीपिंग में कोई गलती नहीं की। ओवर की अब अंतिम गेंद लेके चलेंगे मोहित शर्मा, सामने होंगे बाएं हाथ के बल्लेबाज और अंतिम गेंद पे कोई रन नहीं। स्कोर अभी भी छप्पन एक विकेट के नुकसान पे छह ओवर की समाप्ति के बाद।
शादी की पिक्स तो दिखाइए, इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए मुश्किल है दिखा पाना, क्योंकि for the photos to be seen it has to be on some website, तभी दिखा पाएंगे। क्योंकि हम जो भी आपको दिखाते हैं ना वो सब किसी ना किसी वेबसाइट से दिखाते हैं।
हम्म
तो जो हमारा अभी सिस्टम है उसमें फ़ोटोज़ दिखा पाएँ उसके लिए हम तैयार नहीं हैं अभी सैडली।
अभी अपलोड करेंगे ना सौरभ दा तो दिखाएंगे
हाँ, अगर वो इंस्टाग्राम पे डाल देते हैं तो दिखा देंगे आपको, बट मैंने तो नहीं डाला है कुछ भी, ना राज ने डाला है। मैं तो बहुत देखो पर्सनल, मतलब क्या बोलते हैं उसको, प्राइवेट आदमी।
जी।
मैं बहुत प्राइवेट आदमी हूँ, मैं इंटरनेट पे कुछ भी नहीं डालता, बस ये वीडियोस डालता हूँ और इन वीडियोस में जो मेरी सारी प्राइवेसी है वो भंग हो जाती है, क्योंकि मैं अपने दिमाग के सारे गहरे राज आपको बता देता हूँ।
<laughs> बता देते हैं।
तो देखो, घर में गेट लगाने से क्या होगा अगर दिमाग में गेट नहीं है? मेरे दिमाग में कोई गेट नहीं है। ओके, यूनिक कंटेंट, कूल। छप्पन पे एक हो गया पंजाब का स्कोर, छः ओवरों का खेल हो चुका है समाप्त और रन गति इस समय नौ दशमलव तीन तीन की। Rilee Rossouw चार पे तीन गेंदों का सामना किया, जबकि Sam Curran ने तेरह गेंदों पे पंद्रह रन बनाए हैं और विकेट फाइनली एक हासिल होता हुआ मोहित शर्मा को। पंजाब का स्कोर होगा दो सौ तैंतीस, बलविंदर सिंह भाटिया जी का कहना है। ओके, चलिए ये भी देख लेते हैं। B S X two point O is here. Good evening C B R K K R versus R C B, what a match guys. Yes, क्या ये क्लोजेस्ट मैच था इस सीजन में अभी तक?
बढ़िया मैच था वो
एक रन से हारी है।
यार। लास्ट ओवर जब शुरुआत हुई थी ना तो उसमें कर्ण शर्मा थे सामने और लास्ट ओवर में कितने बीस इक्कीस रन चाहिए थे। तो जब आप कोई भी मैच देखता हो जिसको क्रिकेट की नॉलेज होगी, जिसने बहुत टाइम से क्रिकेट देखा होगा, तो वो क्या सोचेगा कि यार मिचेल स्टार्क तो कर्ण शर्मा से निकाल ही देगा, चाहे कुछ भी हो जाए, नहीं पिटेगा।
हम्म, नहीं पिटेगा। हम्म,
लेकिन उसमें ये हुआ कि कर्ण शर्मा ने तीन छक्के लगा दिए मिचेल स्टार्क को, जो मतलब कोई भी उम्मीद नहीं कर सकता था उस चीज़ की।
सही बात।
और अंत में ऐसा लग रहा था कि आरसीबी की टीम जीत जाएगी, लेकिन एक रिटर्न कैच थमा दिया वहां पे कर्ण शर्मा ने मिचेल स्टार्क को, तो वहां से थोड़ा काम खराब हो गया आरसीबी के लिए, वरना तो मैच में आ गए थे उस तीन छक्के के बाद।
और लास्ट बॉल पे तीन रन चाहिए थे, जिस पे लोकी फर्ग्यूसन ने शॉट लगा करके एक रन ले लिया था और दूसरे के लिए भी तेज़ी से पलटे थे, लेकिन थ्रो आया, विकेट कीपर ने कोई गलती नहीं की, उन्होंने कर दिया उनको रन आउट। तो ऐसे मैच खत्म हुआ आरसीबी का और एक रन से हारी थी आज के दिन आरसीबी की टीम।
साहिल कपूर आ गए हैं, कह रहे हैं मुझे तो बिल्कुल उम्मीद नहीं थी भाई कर्ण शर्मा से, आ, भले ही खून का सवाल हो। हाँ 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 हाँ,
हम्म,
साहिल कपूर,
खून का सवाल है।
अरे तो उनकी रिश्तेदारी में आते हैं कर्ण शर्मा।
अच्छा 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 है,
आदमी अपने परिवार के बुराइयां इंटरनेट पे आके कर रहा है, बताओ।
बताओ।
ये सब मत सीखिए आप साहिल से। साहिल से आप और चीज़ें सीख सकते हैं। ज़ीरो फिगर मेंटेन करना उनमें से एक है।
<laughs> जी सर।
नहीं, मैं मजाक कर रहा हूँ। Sahil can't put on weight because Sahil has diabetes and that is the reason why he looks the way he does. गेंद को खेला गया डीप पॉइंट की, और but we are allowed to joke about it. Between Sahil and me we have a deal that we can joke about it for your entertainment, only for that reason. So like the video now, thank you. सत्तावन पे एक पंजाब का स्कोर है छः दशमलव एक ओवरों के बाद। Rilee Rossouw चार में तीन गेंदें खेली, जबकि Sam Curran सोलह गेंद सोलह रन चौदह गेंदों पे चौदह गेंदों पे सोलह रन बनाकर बैटिंग कर रहे हैं। दो चौके लगाए हैं Sam Curran ने, जबकि Rilee Rossouw ने चार रन बनाए हैं, तीन गेंदों का उन्होंने सामना किया है। नेशनल फिगर है ये, जीरो फिगर नहीं है। अच्छा साहिल, इस ओवर की दूसरी गेंद आ रही है बाएं हाथ से over the wicket, off stump के बाहर नूर अहमद की गेंद थी जिसको धकेला गया पॉइंट की ओर एक सिंगल, और इस सिंगल के साथ पंजाब का स्कोर हो गया अट्ठावन पे एक, छः दशमलव दो ओवरों के बाद। नूर अहमद का पहला ही ओवर है ये, और एक साझेदारी की ज़रूरत है पंजाब की टीम को। हालांकि आजकल टी ट्वेंटी क्रिकेट में अप्रोच टीमों का बदल गया है पहले के मुकाबले। पहले साझेदारियों को जितनी प्राथमिकता दी जाती थी, अब टीमें थोड़ा अलग देखने लगी हैं। बीस ओवरों की क्रिकेट को टीमों का ये प्रयास रहता है कि गेंद बर्बाद ना हो। उनको लगता है कि रिसोर्स की तरह है ये गेंद और जो विकेट हैं आपके, जितना जितना ज़्यादा इस्तेमाल आप कर सके उतना अच्छा है। इसलिए वो आप देखते हैं कि अब बैटिंग काफ़ी बदल गई है। ओ सत्यम भाई, क्या लगता है खाना खाने से ही आदमी मोटा होता है? कैलोरी इन कैलोरी आउट। इस ओवर की अगली गेंद कट करने का प्रयास, लेकिन गेंद बल्ले पे नहीं आई और गेंद रोक ली जाएगी स्लिप के खिलाड़ी के द्वारा। और स्कोर अभी भी है पंजाब का उनसठ, एक विकेट के नुकसान पे छः दशमलव चार ओवरों के बाद।
सत्यम सर, सजेशन मैं ये देना चाहता हूँ कि आप साउंड सिस्टम की व्यवस्था करिए। साउंड सिस्टम की व्यवस्था मतलब मैं समझा नहीं, मुझे समझ नहीं आया।
कौन से वाले की भाई, डीजे।
क्या आप क्राउड साउंड चाहते हैं? क्या आप
और यहाँ पे रिवर्स स्वीप करके लगा दिया है चौका Rilee Rossouw ने। स्कोर बढ़ के हो जाएगा उनसठ एक विकेट के नुकसान पे, माफ कीजिए तिरसठ हो जाएगा इस चौके की मदद से।
Punjab and RCB are kind of in the same boat, कुछ कर लें जीत ही नहीं पाएंगे। आज भी ऐसा ही होगा, 200 बना के भी हारेगी पंजाब। अगर गुजरात 200 दूसरी पारी में चेज कर देता है तो भैया तारीफ करनी पड़ेगी आपको
हम्म। हाँ, कोई भी टीम अगर 200 से ऊपर का टारगेट चेस करती है तो उसका तारीफ होना चाहिए उनकी, मतलब 200 रन चेस किए भाई, अभी भी छोटी बात नहीं है, 200 रन बनाना बड़ी बात है।
ना। ये आउट है राज, ये आउट है, ये दिया नहीं है बट ये रिव्यू लिया जाना चाहिए मुझे लग रहा है।
पैड पे लगी थी गेंद, स्ट्राइक पे थे Rilee Rossouw.
नहीं लेंगे रिव्यू, नहीं लेंगे रिव्यू। ओ ले लिया, ओए ले लिया रिव्यू।
अब देखते हैं कि क्या रिव्यू के लिए जाते हैं। जी हाँ, ले लिया भाई साहब।
ये आउट है राज, मुझे लग रहा है आउट है। अगर बैट नहीं लगा है तो ये मुझे लग रहा है आउट।
हम्म,
और साहिल आपको बताएंगे कि नॉर्मली एलबीडब्ल्यू के मामलों में जब मुझे आउट लगता है तो अमूमन आउट होता है, कोई गारंटी तब भी नहीं है।
इन्होंने रिवर्स स्वीप किया था ना? नहीं नहीं, स्वीप किया था खाली।
नहीं नहीं, स्वीप किया था, बैट नहीं लगा है मुझे जहां तक लग रहा है, बैट नहीं इन्वॉल्व। और ये राज आप बताओ भाई, पहले आप जल्दी से एक मुझे बताइए, डिसीजन क्विक दीजिए, है ना?
ये स्टंप्स पे लगेगा। हम्म,
मुझे भी लग रहा है। आप में से अगर कोई देख रहा है तो इससे पहले कि डिसीजन आए, you guys also want to chime in, please do so.
क्योंकि मिडिल स्टंप और लेग स्टंप दिखाई दे रहा है, इसका मतलब लग सकता है स्टंप्स पे।
और ये इम्पैक्ट भी इनलाइन लग रहा है मुझे, मुझे लग रहा है कि इम्पैक्ट भी इनलाइन है और ये आउट ही दिए जाएंगे, प्लम्ब होंगे। और क्या चौंसठ पे दो हो जाएगा पंजाब का स्कोर, ये देखना होगा,
तो अल्ट्रा एज चेक किया जा रहा है और अल्ट्रा एज में अभी तक तो कोई स्पाइक नहीं आया है और आएगा भी नहीं।
नहीं आएगा। मोहम्मद इस्लाम जी, क्राउड साउंड इसलिए नहीं लगाया है क्योंकि कॉपीराइट आ रहा है और हम इसीलिए बहुत ज़्यादा बॉल बाय बॉल भी नहीं करते हैं और क्राउड साउंड भी नहीं लगाते हैं कि जितना कम से कम इसको लाइव Commentary जैसा महसूस कराया जा सके कराया जाए। तो वो व्यवस्था है। आपने सुना होगा इकबाल को कॉपीराइट आ गया था, तो ये भी एक कारण हो सकता है।
आउट भाई, हिटिंग।
आउट हो गया भाई। What did I tell you, did I not tell you? Out. और राज, मैंने एक बहुत पहले मांग कर दी थी कि रिव्यू ले लो।
जी, आपकी बात ही सुनी थी गिल ने।
किसी एक, अगर ये आईपीएल टीमें सोशल मीडिया पे नज़र रखती हैं तो किसी एक आईपीएल टीम को मुझे हायर कर लेना चाहिए और मुझे साइड स्क्रीन के ऊपर बिठा देना चाहिए।
हम्म,
मैं हर बॉल के बाद अगर ऐसी स्थिति आती है तो उनको ये बताऊंगा कि लेना है रिव्यू और नहीं। मेरा जो एक्सपीरियंस है अभी तक, ये किसी आईपीएल टीम के काम आ सकता है। बस ये टीमें शायद उनका रिसर्च अभी इस लेवल पे नहीं पहुंचा है कि टैलेंट उठा के लाएं।
सत्यम भाई उतनी दूर से देखना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि साइड स्क्रीन के पास बैट्समैन आपको इतना छोटा दिखाई देगा, तो उतना तो मतलब वो हो जाएगा ना रिप्ले में, तो फिर क्या पता चलेगा आपको।
नहीं तो मैं भाई मैं गोदी में टीवी लेके भी तो बैठूंगा, साइड स्क्रीन के ऊपर गोदी में टीवी लेके। नहीं, आपको पता है ना कि मैच जहाँ चल रहा होता है वहाँ पे जैसे एच डी एम आई आपका कैमरा आपको कैसे तुरंत दिखा रहा है, वैसे ही वहाँ पे जो मैच चल रहा है वो आप तुरंत देख पाएंगे रियल टाइम।
हम्म, हाँ मैं समझ गया आपकी बात। हाँ जी, तो आप कह रहे हैं कि बैट्समैन आपको देखे उधर, जैसे स्टीव स्मिथ क्या करते थे।
बिल्कुल भाई, वो लीगल हो जाएगा ना, जैसे इम्पैक्ट प्लेयर आता है तो फिर इम्पैक्ट प्लेयर की तरह ही एक बाहर से आदमी होगा जो डीआरएस असिस्ट करेगा आपको, डीआरएस असिस्ट के लिए होगा वो।
<laughs> जी अच्छा,
ये बहुत अच्छा आइडिया है, किसी को तो पैसा देना चाहिए मुझे, किसी को तो मुझे पैसा देना चाहिए।
मतलब एक बार याद होगा ना कि स्टीव स्टीव स्मिथ क्या करते थे, डग आउट की तरफ देखते थे।
हाँ जी बिल्कुल, मुझे याद है, ब्रेन फेड था वो।
हाँ, तो वैसा ही सीन यहाँ पे भी कुछ हो जाएगा, फिर लोगों को कहना पड़ेगा सत्यम जी नीचे आइए।
साहिल कपूर ने बोला है it will be named S R S, Satyam review system. I don't, I don't मतलब I don't think it's a bad name, it will do.
हमने डीआरएस सुना था, अब एसआरएस भी सुन लिया, धोनी रिव्यू सिस्टम। <laughs>
Hmm. B S six two point ओ कह रहे हैं कि रुसो, अ, क्या बोल रहे हैं, स्टंप्स की लाइन में गेंद थी, उसको खेला गया था लॉन्ग ऑन की और एक सिंगल के लिए, और पंजाब का स्कोर हो गया चौंसठ, दो विकेट के नुकसान पे सात दशमलव दो ओवरों के बाद।
टक्कर दे सकते हैं उसको।
अच्छा, रूसो साउथ अफ्रीका के लिए बहुत अच्छा खेलता है लेकिन आईपीएल में कुछ नहीं कर पाता। ऐसे बहुत से प्लेयर्स हैं जो इंटरनेशनल क्रिकेट में बहुत अच्छा खेलते हैं लेकिन आईपीएल में उनका प्रदर्शन उस तरीके का नहीं होता है। रोहित शर्मा ने इस सीज़न अच्छा प्रदर्शन किया है, नहीं तो रोहित शर्मा के आप लगातार, अ, आईपीएल सीजन्स उठा के देख लें, इंटरनेशनल क्रिकेट से कंपेयर करेंगे किसी भी साल इंटरनेशनल क्रिकेट से बेटर उनका प्रदर्शन आईपीएल में आप नहीं पाएंगे। तो क्या आप क्वेश्चन करते हैं रोहित शर्मा के इंटेंट को, उनके इंटेंशन को? नहीं। वैसे ही Rilee Rossouw का भी इंटेंशन या किसी का भी मेरे ख्याल में क्वेश्चन नहीं किया जाना चाहिए, because nobody wants to fail, इतना मुझे पता है।
और, और क्यों फेल होना चाहेंगे, मतलब फेल होकर उनका फायदा क्या है?
एग्जैक्टली, उनका फ़ायदा क्या है फेल होके?
<laughs> वो यहाँ पे अगर अच्छे रन बनाएंगे तो उनको और पैसा ही मिलेगा ना।
हाँ, वो उतना नहीं चलते हैं, उतना अच्छा नहीं खेलते हैं, ये फैक्ट है, ये मैं मैं मान लूँगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म, बहुत से खिलाड़ी ऐसे हुए हैं।
हाँ, बट अगर आप ये इंसिनुएट कर रहे हैं जो मुझे लगा आप कर रहे हैं, but maybe I am wrong, I don't know, कि वो जानबूझ के ऐसा करते हैं या ऐसे, क्योंकि सोशल मीडिया पे लहर से देखता हूँ मैं कि अब क्योंकि ग्लेन मैक्सवेल भी छोड़ के चले गए हैं, लोग कह रहे हैं कि भैया ये सब वर्ल्ड कप के पहले देखो कैसे छोड़ के जा रहा है, और स्टार्क देखो कितनी पिटाई हो रही है अभी वर्ल्ड कप में देखना, which is true.
डार्सी शॉट, हम्म,
World cup में विकेट्स नहीं होंगे। स्टंप्स की लाइन में गेंद थी, पुश किया गया था उसको कवर की ओर, दूसरे के लिए पलटे दोनों बल्लेबाज, और इन दो रनों के साथ पंजाब का स्कोर सड़सठ सड़सठ सड़सठ, दो विकेट के नुकसान पे सात दशमलव चार ओवरों के बाद।
सड़सठ सड़सठ।
वर्ल्ड कप में इंडिया की टीम क्या होगी? चलो मैं अपनी टीम आपको बताता हूँ। virat kohli, रोहित शर्मा ओपनर्स, नंबर तीन मेरा अभी पता नहीं, मतलब मैं अभी फॉर now Shubman Gill रख रहा हूँ। नंबर चार रख रहा हूँ मैं सूर्य कुमार यादव, नंबर पाँच पंत या के एल राहुल जो भी विकेट कीपर होगा। और फिर से पैड पे गेंद टकराई है, लेकिन इस बार पिचिंग आउटसाइड लेग हो जाएगा, उसकी वजह से रिव्यू नहीं लिया जा सकता।
आउटसाइड लेकर जाएगा।
मुझे नहीं लगता इस बार रिव्यू लेना चाहिए। आ, मैक्सवेल कहीं गया नहीं, वो डग आउट में ही था, मैंने देखा। हाँ मैंने समझ लिया था कि वो कहीं जा नहीं रहे हैं, बट उन्होंने मना कर दिया कि फॉर नाउ वो नहीं खेलने वाले हैं। तो एक तरह से उनका जाना ही हो गया। वो ऑस्ट्रेलिया वापस नहीं गए हैं, वो अभी भी इंडिया में ही हैं, बट वो खेलेंगे नहीं। उन्होंने खेलने से मना कर दिया है कि मैं ब्रेक पे जा रहा हूँ। तो उस लिहाज से मैंने कहा कि वो नहीं है। नंबर सिक्स धोनी, रूपम जी का कहना है। <laughs>
अरे भाई साहब, वापस लाओगे उनको? रिटायरमेंट ले चुके हैं वो।
नहीं तो I have Pant at number five, number six I will have somebody like uh, Hardik.
Hardik
Ideally Hardik if he can bowl that's perfect. और अगर हार्दिक पांड्या बॉलिंग नहीं कर पा रहे हैं तो फिर सीरियस प्रॉब्लम है, क्योंकि आगे आपको बॉलर्स बहुत ध्यान से चुनने पड़ेंगे, क्योंकि उनमें से किसी का भी ऑफ डे हो जाएगा तो फिर टीम की रेल लग जाएगी। Pitching in line,
in line, wicket hitting, एक और विकेट आ जाएगा पंजाब की टीम का डीआरएस से।
hitting, डीआरएस से, डीआरएस का इस्तेमाल करके पंजाब को एक और झटका दे दिया है गुजरात की टीम ने।
हड़प्पा कर दिया इनका।
भाई साहब सड़सठ का स्कोर ये अच्छा साबित नहीं हुआ पंजाब के लिए। सड़सठ पे तीन हो गया पंजाब का स्कोर सात दशमलव पाँच ओवरों के बाद। Sam Curran आउट हो जाएंगे बीस रन बनाकर उन्नीस गेंदों पे, और साझेदारी भी टूट जाएगी। Jitesh Sharma अभी हैं हालांकि बीच मैदान पे। तो हार्दिक पांड्या, अगर हार्दिक पांड्या फिट हैं, बॉलिंग कर रहे हैं और फॉर्म में हैं, तो फिर उसके बाद जडेजा, फिर हाँ जी आ, नंबर सात पे जडेजा हो जाएंगे।
हम्म जी सातवां।
नंबर आठ पे आप डिपेंड करता है कि आप कितने स्पिनर्स को खिलाते हो और किस कितने पेस बॉलर्स को खिलाते हो।
जी आप पिच के हिसाब से खिलाते हो ना स्पिनर और पेसर्स को, तो पिच भी डिस, मतलब पिच के हिसाब से आप डिसाइड डिसाइड करोगे कि आपके टीम में एक से ज़्यादा स्पिनर होंगे या एक ही स्पिनर होगा जो होगा जडेजा।
जी बिल्कुल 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 हाँ। तो देखो अभी कुलदीप यादव और बुमराह को छोड़ के इंडिया की तरफ से कौन से पेसर्स मैं रख पाऊंगा कौन से नहीं रख पाऊंगा मुझे भी नहीं पता है। कल मैंने टी नटराजन की जो बॉलिंग देखी, अर्शदीप ने मुझे याद नहीं कि वैसी बॉलिंग इस सी, पूरे सीज़न में एक भी बार की है। टी नटराजन चोट से वापस आ रहे हैं और वो भी बाएं हाथ के गेंदबाज हैं।
जी
अर्शदीप से तो बेटर लगे मुझे कल, वो करंट फॉर्म के हिसाब से इंडिया के लिए खेल भी चुके हैं, तो ऐसा नहीं है कि अचानक से इंटरनेशनल क्रिकेट का एक्सपोजर उनको मिल रहा है सीधे वर्ल्ड कप में, जो एक बहुत बड़ा मुद्दा लगता है मुझे।
दाएं हाथ से ओवर द विकेट फॉरवर्ड आकर गूगली गेंद, लिविंगस्टन ने उसको बैट पैड साथ रखते हुए धकेला वापस गेंदबाज की ओर, कोई रन नहीं। सड़सठ पे तीन पंजाब का स्कोर है आठ ओवरों के बाद। So number eight is Ravindra Jadeja, number nine is, अगर आप दो स्पिनर्स खिला रहे हैं
तो कुलदीप होंगे,
तो फिर कुलदीप होंगे फॉर श्योर, और फिर उसके आते हैं, उसके बाद आते हैं आपके पेस बॉलर्स बुमराह, बुमराह, शमी तो फिक्स है, हाँ।
बुमराह मतलब और शमी, ये दो फिक्स है, दो गे, तेज गेंदबाज तो फिक्स है,
और अगर तीसरा एक गेंदबाज मुझे खिलाना पड़ता है तो उसके लिए फिर डिसाइड करना पड़ेगा। और तीसरा गेंदबाज अभी सिराज भी हो सकते हैं, अर्शदीप भी हो सकते हैं, टी नटराजन भी हो सकते हैं, अभी हैं।
अर्शदीप भी हो सकता है, नटराजन भी हो सकते हैं, बहुत है। मतलब तीसरे स्लॉट के लिए तो रेस है भाई साहब।
और भाई लगभग दस वस दिनों में आने वाली है टीम की घोषणा होने वाली है। इंडिया के पेसर्स बताइए संतोष कुमार जी, अभी सिर्फ बुमराह और शमी, अगर शमी फिट हो जाते हैं तो ये दो लोग ही कंफर्म्ड मैं बता सकता हूँ।
और शमी,
उसके अलावा तो देखना पड़ेगा कि कौन है जो सेलेक्टर्स की नज़र में उस योग्य है, क्योंकि आउट एंड आउट किसी का परफॉर्मेंस ऐसा नहीं है पेस बॉलर का, इंडियन पेस बॉलर का, जो कंटेंशन में भी है वर्ल्ड कप के लिए, कि आप बोले ये तो खेलेगा ही खेलेगा। आठ ओवरों का। यार एक और चीज़ है कि बहुत पिटाई हो रही है बॉलर्स की, चाहे स्पिनर हैं आप चाहे पेसर हैं आप, पिचेज ऐसी हैं और बल्लेबाजों का माइंडसेट, इम्पैक्ट, सब रूल, ये सब कुछ चीज़ें हैं जिनकी वजह से बहुत पिटाई हो रही है गेंदबाजों की।
हम्म,
तो मैं भारतीय गेंदबाजों का फॉर्म यहाँ प्रदर्शन के हिसाब से जज नहीं करना चाहता, जैसे मैं भारतीय बल्लेबाजों का प्रदर्शन भी यहाँ नहीं देख रहा उतना सीरियसली। करण हमारे साथ हैं, हेलो, क्या हाल है?
हेलो
Lakhvir Singh ji, good evening, good morning, he is in the US. Will you be going to watch some of the matches, Lakhvir Singh ji? Have you tried for the tickets? India के पेसर्स, आप लोग बताइए मुझे इंडिया के पेसर्स प्लीज़, आप अपनी पिक्स बताइए मुझे कि आपके पेसर्स कौन से हैं। पूरी टीम बताना चाहते हैं तो आप पूरी टीम भी बता सकते हैं, प्लीज़ वेट मत कीजिए और बताइए।
जी।
अड़सठ पे तीन है पंजाब का स्कोर आठ दशमलव एक ओवरों के बाद। और लिविंगस्टन को बहुत जल्दी आना पड़ा है बैटिंग के लिए, कायदे से अगर देखा जाए तो it's too early for Livingstone.
एक ना इनको सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी ले लेना चाहिए था बैट्समैन के तौर पे, क्योंकि ऐसा तो होगा नहीं कि विकेट और नहीं आएंगे। लिविंगस्टन का अच्छा इस्तेमाल कर सकते थे आप बारह तेरह ओवर की समाप्ति के बाद या उससे भी बाद में, लेकिन लिविंगस्टन बहुत जल्दी आ गए हैं और उन्होंने दूसरी गेंद पे ले लिया सिंगल। स्कोर बढ़ जाएगा उनहत्तर, तीन विकेट के नुकसान पे आठ दशमलव दो ओवर की समाप्ति के बाद। Jitesh Sharma दो गेंदों पर दो रन बना करके बल्लेबाजी कर रहे हैं और ओवर की तीसरी गेंद का वो करेंगे सामना। बाएं हाथ से ओवर द विकेट आएंगे नूर अहमद।
सामने बल्लेबाज होंगे दाएं हाथ के Jitesh Sharma. इस गेंद पे सिंगल आ जाएगा, सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के होता हुआ सत्तर, तीन विकेट के नुकसान पे। बैकवर्ड पॉइंट के पास खेल करके दोनों ही बल्लेबाज तेजी से भाग गए थे रन के लिए। और इस समय मैं बताऊं तो आपको पंजाब की स्थिति अच्छी है, मतलब विकेट ज़्यादा आ गए, दिक्कत ये है। रन गति को तो ठीक ठाक मेंटेन किया हुआ था, लेकिन विकेट जो तीन आए ना ये बहुत जल्दी आए हैं। तो यहाँ से अब एक पार्टनरशिप की आवश्यकता होगी पंजाब की टीम को, चाहे वो Jitesh Sharma के बीच में हो या लिविंगस्टन के साथ हो या आने वाले किसी बल्लेबाज के साथ, लेकिन अभी आपको कुछ एक पार्टनरशिप की आवश्यकता है तो सही। चौथी गेंद बाएं हाथ से ओवर the wicket pad पे लगी है, अपील की जाएगी लेकिन not out दिया जाएगा अंपायर जी।
नहीं, ये आउट नहीं है, ये आउट नहीं है, इस बार रिव्यू नहीं लिया जाएगा।
पिचिंग आउटसाइड लेग था, रन का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी भी सत्तर, तीन विकेट के नुकसान पे आठ दशमलव तीन ओवर की समाप्ति के बाद। ओवर की अब अगली गेंद लेके चलेंगे नूर अहमद, सामने होंगे बल्लेबाज दाएं हाथ के Liam Livingstone, जो चार गेंदों पे एक रन बना करके बल्लेबाजी कर रहे हैं। ओवर की पांचवी गेंद पे भी कोई रन नहीं, स्कोर अभी भी सत्तर, तीन विकेट के नुकसान पे।
ओए टेस्ट मैच स्लिप लगाया गया है और सिली पॉइंट पे एक खिलाड़ी खड़ा किया गया है Liam Livingstone के लिए।
सिली पॉइंट भी है
तो टेस्ट मैच न खेलते हुए भी टेस्ट मैच का एक्सपीरियंस उनको मिल रहा है। इंडिया में अमूमन आप टेस्ट मैच खेलेंगे तो इसी तरीके की फील्ड आपको मिलेगी, स्पिनर बॉलिंग कर रहा होगा और इसी तरीके का प्रेशर आप महसूस करेंगे। लेकिन टी ट्वेंटी क्रिकेट में आपकी फ़िलासफ़ी अलग होगी, आप खड़े नहीं रहना चाहेंगे। सिर्फ प्रॉब्लम ये है टेस्ट मैचेस में आप सोचते हैं अभी टाइम कठिन है, सर्वाइव कर लेते हैं, स्लिप तो हट जाएगी थोड़ी देर बाद, स्लिप यहाँ भी थोड़ी देर बाद हट जाएगी, लेकिन तब तक हो सकता है कि मैच भी आपके हाथ से चला जाए। तो प्रेशर वो बना रहे हैं लेकिन आपको बैट चलाना ही पड़ेगा। चलो भाई, टीमें क्या आ रही हैं एक बार देखते हैं।
जी।
लखवीर सिंह जी बता रहे हैं, yes bro, my Bangladeshi friend got tickets for me, it was four hundred each, me and him going. All right, so which one is this, कौन सा मैच है ये ज़रूर बताइए। क्या न्यूयॉर्क में देखने जाएंगे आप? नौ ओवरों का खेल हो सकता है, नौ ओवरों का खेल हो चुका है पूरा, सत्तर पे तीन पंजाब का स्कोर है।
पाकिस्तान, इंडिया पाकिस्तान
और अगर लखवीर सिंह जी जाते हैं जो भी मैच देखने के लिए, तो क्या वो हमारे उस दिन के ऑन ग्राउंड रिपोर्टर बनना चाहेंगे?
जी।
<laughs> प्लीज़ बताइए। स्टंप्स की लाइन में गेंद थी, फॉरवर्ड आकर गेंद को पुश किया है, गेंद जा रही है वाइडिश मिड ऑफ की ओर और रोक ली जाएगी। सत्तर पे तीन है पंजाब का स्कोर, नौ दशमलव एक ओवरों के बाद सात दशमलव सात एक की रन गति। अभी दूसरे के लिए पलटे इस बॉल पे, दूसरी गेंद पे ओवर की, और स्कोर हो गया है बहत्तर पे तीन पंजाब की टीम का नौ दशमलव दो ओवरों के बाद। I am coming to the teams, all right. Karan ने बताया कि जसप्रीत, शमी, अर्शदीप, मयंक यादव फास्ट बॉलर्स हैं, उनके चार फास्ट बॉलर्स वो टीम में रखेंगे, ये मतलब स्क्वाड में।
बी सिक्स टू पॉइंट ने कहा रोहित, जायसवाल, कोहली, सूर्या, दुबे, हार्दिक, जड्डू, कुलदीप, जसप्रीत, शमी, भुवनेश्वर कुमार। ओके, इस ओवर की अगली गेंद स्टम्प्स की लाइन में थी, खेला गया लॉन्ग ऑफ की और एक सिंगल मिल जाएगा और स्कोर हो जाएगा तिहत्तर पे तीन, नौ दशमलव तीन ओवरों के बाद। संतोष कुमार जी ने कहा है virat kohli, रोहित शर्मा, सूर्या, पंत, रिंकू, पूरी स्क्वाड बता दी क्या इन्होंने? एक दो तीन चार पाँच छः नहीं सात आठ नौ, हाँ वही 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 समझ गया।
उन्होंने स्लैश करके रखा है ना इसकी जगह पे, इन दोनों में से कोई एक।
वो नटराजन और अर्शदीप में से एक को खिलाएंगे, हर्षल को भी खिलाने की बात करें वो भी शमी की जगह।
गलत
I don't take this seriously.
गलत।
इस ओवर की चौथी गेंद दाएं हाथ से ओवर द विकेट और बैट पे टकराई है।
पैट पे लगी है,
अगर बैट नहीं है तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, लेकिन बैट है ऐसा लग रहा है। रिव्यू नहीं लिया जाएगा, लेकिन भाई बॉलिंग राज, ये जो पिच है असिस्ट कर रही है गेंदबाजों को, असिस्ट कर रही है, स्पिन गेंदबाजों को तो फॉर श्योर असिस्ट कर रही है।
तगड़ी हो रही है इस समय
जिस तरीके की गेंदबाजी हम अभी देख पा रहे हैं वो बिना असिस्टेंस के संभव नहीं है। स्टंप्स की लाइन में गेंद फुल लेंथ की, ज़्यादा फुल लेंथ की डाल दी और लॉन्ग ऑन की ओर गेंद को खेल दिया गया एक सिंगल के लिए। चौहत्तर पे तीन पंजाब हो गया नौ दशमलव पाँच ओवरों के बाद। क्या हम पिच की बात करें?
जी। करते हैं एक बार।
सत्तर मीटर, तिरसठ मीटर स्क्वायर बाउंड्रीज हैं, बहत्तर metre down the ground. Bowlers expect the bowlers to be defending towards that bigger side. अच्छा, All four matches this season have gone all the way here at this venue, ending in the final over. We have had some thrillers. Heavy bias for the fast bowlers, 47 wickets, just 9 to the spinners. लेकिन यहाँ spinners अच्छा काम कर रहे हैं, यहाँ पे spinners अच्छा काम कर रहे हैं।
<laughs> जी मैं वही सोच रहा था कि कहा गया कि पेसर्स अच्छा करेंगे लेकिन स्पिनर्स गेम में इस वक्त तो।
The big The big reason is the pace and bounce in this wicket. We have seen good carry. We have also seen a little bit of extra swing here at this venue. That's played a part, particularly with the new ball. Teams haven't quite, quite known how to attack uh, the first 10 overs. Last game here, Mumbai laid the foundation with the with the experience of Sharma and Surya in the first 10, reaped the rewards in the back 10. They were able to get to 192, which I think is about par on this wicket. 192 par बताया जा रहा है इस मुकाबले के लिए। सैमुअल बद्री और साइमन कैटिच ने ये पिच रिपोर्ट की है। The average first innings total here is 174, okay, but I think it's better than that. चौहत्तर पे तीन अभी स्कोर है और कहा जा रहा है कि 190 से ज़्यादा पार होगा यहाँ, बन भी सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। <clears throat> इस बार गैप में गेंद निकाल दी है फाइन लेग की ओर और गेंद सीमा रेखा के बाहर। क्या था ये, स्कूप जैसा
जी इन्होंने स्वीप और स्कूप के बीच का शॉट खेला था, स्क्वीप कह सकते हैं आप।
स्क्वीप शॉट खेला था इन्होंने।
जी हाँ
आ, शमी इंजर्ड रहा तो हर्षल को खिलाएंगे संतोष कुमार जी। मैं एक्चुअली हर्षल से पहले अर्शदीप को खिला लूँगा। मैं अर्शदीप और टी नटराजन को साथ में खिलाऊंगा, लेकिन हर्षल के बारे में तो मैं सोचूंगा भी नहीं सर एट दिस स्टेज. करण का कहना है उनकी टीम है विराट, रोहित, सूर्य कुमार यादव, हार्दिक पांड्या।
चलिए यहाँ पे सत्यम भाई विकेट आ जाएगा एक और,
ले भाई क्या बात है। और I have seen this combination in play before. Slip में राहुल तेवतिया को पहली बार मैंने कैच करते हुए नहीं देखा है इस सीजन के दौरान। मोटा बाहर किनारा दे बैठे, लिविंगस्टन छटपटा रहे थे। और ये होती है क्वालिटी गेंदबाजी, और अगर little bit of assistance pitch में हो तो उसका मैजिक। नूर अहमद, ये क्या है, अफगानिस्तान की मिट्टी में कुछ है कि वो इस तरीके के स्पिनर्स पैदा करते हैं।
फंसा लिया भाई यहाँ पे, क्योंकि उनके हाथ बड़े बड़े होते हैं ना सत्यम भाई, पठानियों के, तो हाथ में बॉल अच्छा ग्रिप होता है।
हैं
राशिद खान, राशिद खान के आप कभी हाथ देखोगे ना तो ऐसा लगता है कि क्या है वो।
भाई, मेरा भी हाथ बहुत बड़ा हो गया है वैसे, मेरा हाथ बड़ा हो गया है स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस करके, क्योंकि जब आप गिटार बजाते हैं तो आपको उंगलियों को स्ट्रेच करना पड़ता है, क्योंकि जो आप कॉर्ड्स बजाते हैं, राज को ही पता है because he has tried and failed
मैंने खाली ट्राई किया था, फिर तो हुआ ही नहीं, अभी भी ट्राई कर ही रहा हूँ। <laughs>
कि हाथ बड़े हो जाते हैं आपके। एक बात बता सकते हैं मुझे कि कैसे कॉपीराइट स्ट्राइक आता है, बाकी लोग भी तो करते हैं, उनको क्यों नहीं आता? पता नहीं क्रैकर भाई, नो आइडिया। हाँ तो करण भाई की जो टीम थी वो थी हार्दिक पांड्या, पंत, राहुल में से कोई एक, रिंकू, कुलदीप, चहल, जसप्रीत, शमी और मयंक। मयंक यादव को भी टीम में शामिल कर रहे हैं लोग, but honestly I will be a little bit surprised if I if I see Mayank Agarwal, Mayank Yadav in the side. Dot ball है ये, सीधा बैट का प्रयोग किया है Shashank Singh ने। लगातार शशांक का प्रदर्शन ज़बरदस्त ही रहा है। सौदा की शादी के दिन जो मैच था उसमें भी इन्होंने खतरनाक बैटिंग की थी। बाद में आशुतोष ने मुंबई के खिलाफ बहुत ज़बरदस्त बैटिंग की थी, वो भी क्लोज हो गया था।
आशुतोष ने भी किया था। और दो ही खिलाड़ी इस टीम को लेके चल रहे हैं, अनकैप्ड इंडियन प्लेयर, उसके अलावा कोई नहीं।
हाँ जी सही बात है। गौरव महाजन जी, गौरव महाजन जी कह रहे हैं I am very happy my team KKR won the match. Sir congratulations, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। अनस्किल्ड क्रिकेट शॉट्स का कहना है RCB wants Kohli to get that extra week for the World Cup. Oh I see. MI versus PBKS के मैच के टाइम टिम डेविड और पोलार्ड ने सूर्या को रिव्यू लेने को कहा, इसके लिए उन्हें फ़ाइन लगा। आपको क्या लगता है, बैन नहीं लगना चाहिए था एक दो मैच के लिए? स्टंप्स की लाइन में गेंद थी, खेला गया लॉन्ग ऑन की ओर, एक सिंगल और इस सिंगल के साथ पंजाब 80 पे चार, दस दशमलव पाँच ओवरों के बाद। इसके लिए नियम क्या है? जो भी नियम है वैसा दंड होना चाहिए, जो सबके लिए समान होना चाहिए। अगर सबके लिए ऐसा करने पे फ़ाइन है सज़ा तो ठीक है,
तो सज़ा मतलब फ़ाइन मिलना होना चाहिए।
हाँ तो उनको जैसे फ़ाइन मिला क्या बाकी लोगों को वैसे ही फ़ाइन देंगे या बाद में?
बट सत्यम भाई वो रिव्यू क्या सक्सेसफुल हुआ था क्या?
पता नहीं, नहीं मालूम मुझे।
अगर ऐसा हुआ था तो ये तो विकेट गिर गया ना एक उनके कहने पे। तो मैं कहता हूँ उनको आपको मैच के लिए बैन करना चाहिए।
हाँ मतलब आप बाहर से गेम को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते हैं।
हाँ, आपको मैच से बैन करना चाहिए था उनको।
ये ऑफेंस थोड़ा बड़ा है सिर्फ फाइन दे के बच जाने के लिए, बट बीसीसीआई को भी टीमों के साथ बना के रखना है, क्योंकि ये बीसीसीआई और आईपीएल के जो ओनर्स हैं, आईपीएल टीमों के जो ओनर्स हैं, उनका सामूहिक उपक्रम है, तो वो दोनों एक दूसरे का नुकसान नहीं करवाना चाहते, तो इसलिए एक आंख ना बंद कर देता है आदमी अगर मौका आया।
हाँ, फिर तो ऐसा होना फिर नॉर्मल हो जाएगा ना।
नहीं, नहीं होगा, क्योंकि बीसीसीआई भले ही सामने से आपको थप्पड़ नहीं मारता है, लेकिन कोने में ले जाके हाँ
बोलेगा आपको। लेकिन अगर फाइन देने वाली बात होगी तो कोई टीमें कर लेगी।
फाइन देना बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, और अक्सर प्लेयर्स फाइन देते भी नहीं है, टीमें फाइन देती हैं।
हाँ, दे वही।
इसीलिए आप देखते हैं कि अब आपको स्लो ओवर रेट की वजह से फाइन नहीं लगता है। क्या होता है, आपको बोलते हैं फील्डर अंदर ला, चल जल्दी फील्डर अंदर लेके आ, और टीमें हारती हैं उसकी वजह से।
जी।
इंडियन फैंस तो अभिषेक शर्मा Shashank Singh को भी ले जाना चाहेंगे।
टू अर्ली।
वही, and too late for Shashank because he is thirty something, almost mid thirties में पहुंचने वाले हैं वो। नए ओवर की पहली गेंद पे Jitesh Sharma के हालांकि बैट पे गेंद आ गई और साई किशोर को उन्होंने जड़ दिया छक्का। बहुत ही इंप्रेसिव कदमों का इस्तेमाल किया और बॉलर के सर के ऊपर से गेंद उठा दी छह रनों के लिए। जितेश का जितना नाम है और जितना एक्सपेक्टेड था उस तरीके का प्रदर्शन इस सीजन अभी तक नहीं रहा है।
जी।
People around him have been doing great, Shashank and Abhishek, but he is due still. Maybe tonight's the night, who knows. क्या आप और राज भाई एक साथ ही रहते हैं? आपके पास कौन से अम, अमन सिंह जी? नहीं, हम साथ नहीं रहते हैं। Raj lives near by, but हम साथ नहीं रहते हैं।
hmm.
I don't have a car and I don't have a plan either. Yes, songs I will release. I will continue to release songs. That's the plan. And Aman Singh ji, I will make you listen to all of them. तो रेडी रहिए आप। इस ओवर की दूसरी गेंद स्टम्प्स की लाइन में पुश किया उसको वापस गेंदबाज की ओर और रन कोई नहीं। Car I don't have because I don't need one. Wherever I go, you can take the metro, or if it's too late, take the cab. Normally in Delhi, you don't have a problem getting cabs. So car was really a liability because I don't travel, like I don't have an office to go to every day. It doesn't make much sense. मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ कि आजकल सारी टिकट्स के प्राइसेस इतने ज़्यादा क्यों हैं? ये गेम से उन लोगों को दूर कर रहे हैं जो लाइफ में अनफॉर्चुनेट हैं।
ओ, यहाँ पे बोल्ड हो गए हैं Jitesh Sharma और मजे लेते हुए यहाँ पे किशोर, साई किशोर।
बहुत लंबे हैं भाई, बहुत लंबे हैं Sai Kishore.
जी।
He is too tall.
वर्ल्ड कप में भी Commentary करोगे ना, संतोष कुमार जी कह रहे हैं।
जी हाँ,
एब्सोल्युटली वर्ल्ड कप में भी करेंगे, बस आप लोग फिंगर्स क्रॉस्ड, कॉपीराइट नहीं आना चाहिए, दुआ कीजिएगा। डेली जब सुबह उठ के नहा के पूजा करते हैं तो एक बार हमारे लिए भी दुआ कर दीजिएगा कि प्लीज़ भगवान कॉपीराइट ना आए, हमें ना आए, किसी को ना आए, हमें ना आए बस।
कॉपीराइट ना आए।
आप दोनों दिल्ली से हो, मोहम्मद अंसारी जी का सवाल है। जी जनाब, हम दिल्ली में रहते हैं, साउथ दिल्ली में साकेत नाम की जगह है वहाँ।
जी
अभी ग्यारह दशमलव चार ओवरों के बाद छियासी पे पाँच हो गया पंजाब का स्कोर। आप में से किसी ने भी देखा जो रील्स हम डाल रहे हैं, उन रील्स को किसी ने देखा है?
तो एक बार चेकआउट कीजिए अगर नहीं देखा है तो, क्योंकि भैया बहुत अच्छी चीज़ है वो, अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको उस पर।
नहीं देखा है तो देखिए, थोड़ा हेल्प अस आउट बॉयज़। वैसे भाई यहीं से उठा के डालते हैं, मैच में से ही कुछ निकालते हैं, वो आप लोगों का है योगदान उसमें ऑलरेडी, बट आप लोग देखेंगे तो आपका योगदान बढ़ जाएगा।
<laughs> जी। बट उसमें एक मसाला तड़का लग के आपको मिलता है अलग फ्लेवर के साथ।
हाँ, अलग फ्लेवर के साथ, that I can agree with.
तो यहाँ पे Jitesh Sharma को कर दिया आउट। साई किशोर ने ओवर की, अब पांचवी गेंद को लेके चलेंगे बाएं हाथ से राउंड द विकेट, स्टंप्स की लाइन में गेंद खेल दिया वापस गेंदबाज के पास Ashutosh Sharma ने। स्कोर अभी भी होगा छियासी, पांच विकेट के नुकसान पे। ओवर की अब अंतिम गेंद को लेके चलेंगे साई किशोर, सामने होंगे नए बल्लेबाज Ashutosh Sharma और दूसरी गेंद पर भी कोई रन नहीं, वापस खेल दिया था इस बार बैकवर्ड पॉइंट के पास और खिलाड़ी तैनात थे तो रन का कोई मौका था नहीं वहाँ पर। स्कोर अभी भी छियासी, पाँच विकेट के नुकसान पे बारह ओवर की समाप्ति के बाद। तीन गेंदों पे एक रन किया Shashank Singh ने और Ashutosh Sharma ने दो गेंदों का सामना कर लिया है और अभी तक अपना खाता वो नहीं खोल पाए हैं।
हाँ, अमित डांगी जी कह रहे हैं मैंने यूट्यूब शॉर्ट्स देखे, एक तो मिलियन भी जाने वाला है। यस सर, थैंक यू, आपने आई होप लाइक भी किया हो।
ओए मिलियन मिलियन
पचपन हज़ार लोग लगभग उस शॉर्ट को लाइक कर चुके हैं, तो ये बहुत बड़ा थम्स अप है जनता की तरफ से हमारे लिए, क्योंकि देखो रीअश्योरेंस हर किसी को चाहिए होता है। अगर आप लाइव आएंगे लेकिन आपको पचास लोग भी नहीं सुनते हैं, आपको पता है आप में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कुछ समय बाद हो सकता है आपके दिमाग में भी आए वाकई लोग सुनना चाहते भी हैं या नहीं। लेकिन अगर कोई वीडियो पचास हज़ार से ज़्यादा लोग लाइक कर दें तो फिर ये सवाल नहीं होना चाहिए मन में कि लोग देखना भी चाहते हैं नहीं। फिर एल्गोरिदम पे बात आ जाती है कि जैसे शॉर्ट्स को पुश कर रहा है यूट्यूब, लाइव को कब करेगा। तो ये रीअश्योरेंस बहुत ज़रूरी था आई थिंक। हाँ, साउथ दिल्ली में तो अमीर लोग रहते हैं, कनेक्टिंग द डॉट्स नहीं, जहाँ अमीर लोग रहते हैं साइड में जगहें होती हैं जहाँ उनकी सेवा करने वाले गरीब लोग रहते हैं, तो हम वो वाले लोग हैं।
हाँ, स्लम्स।
<laughs> आप आ, मत जाइए किसी भी चीज़ पे।
जमुना पार है ना, वैसे मेट्रो पार है।
<laughs> मेट्रो पार,
<laughs> जी
हम मेट्रो पार रहते हैं, समझे।
आ, ये आमिर वर्ल्ड कप खेलने आ रहा है क्या? यस, उनको सेलेक्ट कर लिया गया है, उनको और इमाद वसीम दोनों को सेलेक्ट कर लिया गया।
यस,
हालांकि दोनों रिटायर हो चुके थे, लेकिन उसके बावजूद उनको टीम में ले लिया गया।
पाकिस्तान में ये सब होना नॉर्मल है।
हाँ, पाकिस्तान में पैनिक कर जाते हैं वर्ल्ड कप से ठीक पहले, पुराने प्लेयर्स को ले आते हैं, कुछ ऐसे प्लेयर्स ले लेंगे जो कभी खेले ही नहीं हैं। गलती से किसी एक रैंडम सी टीम न्यूजीलैंड की आएगी, उसके अगेंस्ट वो पचास रन मारेंगे तो उनको वर्ल्ड कप खिला देंगे।
इंडिया में ऐसा हुआ है सत्यम भाई? इंडिया में ऐसा हुआ है कि कोई रिटायर्ड प्लेयर आ गया हो?
2003 में ऐसा हुआ था जब जवगल श्रीनाथ चाहते नहीं थे खेलना, हालांकि ऑफिशियली अनाउंस उन्होंने नहीं किया था कि वो रिटायर हो रहे हैं।
जबगल श्रीनाथ।
He did not want to play but Sourav Ganguly said no you have to, तो वो खेले ज़रूर थे। बट अब ऐसा टाइम नहीं है। अब अगर कोई बोलेगा कि मुझे नहीं खेलना है, मे बी बुमराह बोलते हैं तो कप्तान बोलेगा कि भाई प्लीज़।
हम्म
इस बार स्टम्प्स की लाइन में खेला गया लॉन्ग ऑफ की ओर एक सिंगल, और सिंगल के साथ नवासी पे पाँच पंजाब का स्कोर हो गया बारह दशमलव पाँच ओवरों के बाद। केएल राहुल को हर पोजीशन पे खेलने का फ़ायदा तो मिलता ही है भाई। हाँ, वो बहुत वर्सेटाइल क्रिकेटर हो गए, इसमें कोई शक नहीं है। यूनिक कंटेंट कह रहे हैं कल वाली रील पे 300 के होने वाले हैं। यस सर, इंस्टाग्राम पे भी एक फंस गया है एल्गोरिदम में, और आप समझ नहीं पाएंगे कि क्या कंटेंट कहाँ चलेगा, क्योंकि सेम रील हमने सारी सेम रील्स ही डाली हैं यूट्यूब पे और इंस्टा पे।
जी,
इंस्टा पे कुछ और ही चल रहा है, यूट्यूब पे कोई और ही रील्स चल रही हैं, शॉर्ट्स।
कुछ और चल रहा है, लेकिन अच्छी बात है कि सब चल रहे हैं।
हाँ कि कहीं तो कुछ चल रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
<laughs>
नब्बे पे पाँच पंजाब तेरह ओवरों के बाद। अभिषेक शर्मा पाँच पे दो और Shashank Singh छः गेंदों पे तीन रन बनाकर बल्लेबाजी कर रहे हैं। एक सवाल पूछना था कि शर्मा दो हैं क्या, आशुतोष और अभिषेक? यस सर, दो शर्मा हैं,
जी हाँ, दो शर्मा है, कर्ण शर्मा भी हैं,
वो तो पहले मैच में थे। ईशांत शर्मा भी हैं,
बहुत सारे शर्मा है।
रोहित शर्मा भी हैं, एक आध और होगा पक्का, याद करो।
पक्का होगा, आराम से होगा।
कौन है भाई एक और शर्मा बताओ?
Jitesh Sharma.
Jitesh Sharma, ले भाई अब चुल खत्म हो गई मेरी।
<laughs>
<laughs> नब्बे पे पाँच पंजाब का स्कोर है, तेरह ओवरों का खेल हो चुका है पूरा, रन गति है छः दशमलव नौ दो की। और आज रील डाली है मैंने, कल आप लोगों ने जो बात बताई थी उसी पे आधारित है। एक घंटा पहले आप लोगों ने बताया था कि ड्रॉप इन पिचेस का इस्तेमाल, ड्रॉप इन पिच का इस्तेमाल किया जाएगा इंडिया पाकिस्तान इनकाउंटर के लिए न्यूयॉर्क में। फिर किसी ने सवाल पूछा कि पाकिस्तान की टीम में तो शाहीन है, आमिर आ गए हैं, तो बहुत दिक्कत हो जाएगी।
आमिर आ गए हैं।
तो मुझे 2015 का वर्ल्ड कप याद था जो मैंने कवर किया था, और उस वर्ल्ड कप में यही रोना था कि ये तो बहुत पाटा है, यहाँ तो बॉल कुछ करता ही नहीं, ऑस्ट्रेलिया का तो होम एडवांटेज ही ख़त्म हो गया।
हम्म
तो मैंने भी अपने दिमाग में डॉट्स कनेक्ट किए और मैंने कहा अगर वही स्वभाव रहा पिचेस का तो ऑस्ट्रेलिया में जो ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स का हाल था वही न्यूयॉर्क में पाकिस्तान के बॉलर्स का हाल होना चाहिए।
एंड आई थिंक अभी तक इस एंगल पे कोई पहुंचा नहीं, क्योंकि 2015 वर्ल्ड कप बहुत पुरानी बात है, लोग भूल गए कि ड्रॉप इन पिचेस कैसी थी और उस पर कितनी पिटाई होती थी लोगों की। अब लोगों को याद आएगा धीरे धीरे और फिर इस बारे में और लोग भी बात करेंगे, but I think we we are the first to get to this. Satyam भाई, इंस्टाग्राम आईडी क्या है? इंस्टाग्राम आईडी है Cric Blast Radio, C R I C Cric B L S T Blast R A D I O radio.
आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा उसका लिंक, आप सीधा क्लिक करके भी वहाँ जा सकते हैं अगर कोई जाना चाहे तो।
हाँ, अनस्किल्ड क्रिकेट शॉट्स कह रहे हैं इंस्टा पे प्लेयर्स की अंधभक्ति और कोल्ड एडिट्स डालोगे तो चल जाएगा। एंड I know आप ऐसा कभी नहीं करोगे, नहीं ऐसा तो नहीं करेंगे। और देखो आई थिंक हर प्लेटफॉर्म पे सेम लोग होंगे, जैसे मैं भी तो हूँ, यूट्यूब कंज्यूमर हूँ, मैं पार्ट कंज्यूमर हूँ, मैं भी हूँ इंस्टाग्राम पे, आप भी हैं, तो हम जैसे और लोग भी हैं।
हम्म,
तो जब उन तक पहुँचेंगे वीडियोस तो I am sure उनको मज़ा आएगा। बट ये जिसके लिए नहीं है उसके लिए चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए भक्ति वक्ति तो पॉसिबल नहीं है। सॉरी अबाउट दैट।
रहने देते हैं,
अरे यार नहीं देख पाया मनोज तिवारी वाली वीडियो। चलो भाई भेजना एक बार, अभी आज देखते हैं, अभी ऑन एयर रहते हुए देख लेंगे यार।
अब देखते रुक जाओ, पक-, मैं भी देखना चाहता हूँ।
नाजिर हुसैन साहब, good evening, how are you sir, क्या चल रहा है? कह रहे हैं सत्यम भाई दोपहर का मैच देखने के बाद आप ये मैच, <laughs> अब ये मैच अच्छा नहीं लग रहा,
ओ यहाँ पे पैड पे लगी है गेंद, ये काफी क्लोज हो सकता है। क्या खतरे के घेरे में है Ashutosh Sharma. रिव्यू के लिए चले गए हैं शुभमन गिल।
ले लिया गया है।
तो भैया काफी क्लोज था, आप देख के बताइएगा।
मैंने देखा नहीं, मैं देखूंगा अभी।
अगर बल्ले पे बॉल नहीं लगी है तो मेरे ख्याल से चटक जाएंगे Ashutosh Sharma.
ये तो साई किशोर ने भी यहाँ पे जकड़ रखा है।
धागे खोल रखे, एकदम सही बात। देखिए ओके, बॉल लग सकती है क्या स्टंप्स पे?
आउट लग रहा है मुझे,
आउट।
अंपायर्स कॉल होगा मे बी।
अंपायर्स कॉल पे तो नॉट आउट आ चुके हैं। हिटिंग होगा तभी जाएंगे, नहीं तो बने रहेंगे Ashutosh Sharma. और ये भी खिलाड़ी काफ़ी अच्छा है, मतलब पिछले मैच में भी बहुत अच्छी कोशिश की थी जब मुंबई से था पंजाब का मुकाबला, तो उसमें सत्ताईस गेंद पे शायद साठ से अधिक रन बनाए थे।
हाँ जी, आशुतोष ने जी तगड़ी करते हैं।
तो तगड़ी बल्लेबाजी करते हैं। जी हाँ, Ashutosh Sharma.
आई होप वो आउट ना हो क्योंकि मुझे कुछ अच्छा देखना है। ये राज अंपायर्स कॉल हो जाएगा, मिसिंग भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है।
मिसिंग भी हो सकता है, सही कह रहे हैं, मिसिंग।
हाँ मिसिंग ही है। Unskilled cricket shots, enjoy your age, be your age, have fun, okay.
यूनिक कंटेंट बोल रहे हैं, सेम लोग होते हैं लेकिन यूट्यूब पे अलग होते हैं और इंस्टा पे जाने के बाद अलग हो जाते हैं। देखो यूट्यूब पे भी मिलते हैं मुझे तो डेली दस कमेंट्स आते हैं, तू है कौन, एग्जैक्टली तू है कौन।
जी तो है कौन।
इस ओवर की दूसरी गेंद स्टंप्स की लाइन में थी, खेला गया लॉन्ग ऑन की ओर, एक सिंगल मिल जाएगा और इस सिंगल के साथ पंजाब का स्कोर हो जाएगा इक्यानवे पे पाँच, तेरह दशमलव दो ओवरों के बाद। बट भाई देखो, मैं हो चुका हूँ प्रो जब बात आती है ऐसे लोगों से डील करने की, क्योंकि मैं यूट्यूब यूट्यूब पे ही काम कर रहा हूँ पाँच सालों से। तो जो भी आदमी आके कमेंट कर रहा है कि तू है कौन, वो पहला ऐसा पैदा नहीं हुआ जिसने ऐसा कुछ किया। और फिर मूड के ऊपर बात आ जाती, कभी कभी हंस के छोड़ देता हूँ, कभी कभी मैं भी थोड़े मज़े ले लेता हूँ। आपको नहीं लगता कि अलाउड होना चाहिए थोड़े मज़े लेना अगर कोई आके बोल रहा है तो है कौन? सो आई डू दैट. अगर आप लोग मना करोगे तो मैं नहीं करूँगा, मैं बंद कर दूंगा मज़े लेना।
हवा में गेंद है इधर और क्या खिलाड़ी नीचे नीचे आ पाएंगे? जी नहीं। मिड ऑन मिड ऑफ पे टप्पा खाएगी, लॉन्ग ऑफ पे खिलाड़ी तैनात थे, वो तेजी से भाग करके आए थे लेकिन गेंद के नीचे वो नहीं पहुंच पाए थे। तो स्कोर हो जाएगा बानवे पाँच विकेट के नुकसान पे तेरह दशमलव चार ओवर की समाप्ति के बाद। और Shashank Singh और Ashutosh Sharma ये दो खिलाड़ी इस वक्त क्रीज में मौजूद है और अभी तक पंजाब जितना भी अच्छा खेला है इन दोनों खिलाड़ियों की बदौलत ही खेला है, इसके अलावा तो कुछ नहीं है। हवा में गेंद है, इस बार फिर से खिलाड़ी नीचे आ जाएगा क्या? जी हाँ, और कैच को भी पूरा कर लेगा मोहित शर्मा।
हम्म
एक और खिलाड़ी आउट हो जाएंगे और वो थे Ashutosh Sharma. छठा विकेट गिरता हुआ यहाँ पे पंजाब की टीम का बानवे पे तेरह दशमलव चार ओवर की समाप्ति के बाद। आठ गेंदों पे तीन रन बना करके आउट हो चुके हैं Ashutosh Sharma.
तो भले ही एलबीडब्ल्यू की अपील जब हुई थी तो वो बच गए थे, लेकिन यहाँ तो क्लियर अब उनको वापस ही जाना पड़ेगा, बचने का कोई सीन ही नहीं है, चांस ही नहीं है।
जी
मोहित शर्मा ने कैच लब का बाउंड्री लाइन पर एक हाथ से खेला गया शॉट था और बयानवे पे छः हो गया है पंजाब का स्कोर तेरह दशमलव पाँच ओवरों के बाद। रॉबिन उथप्पा पॉडकास्ट में बोला कि रोहित खराब कैप्टन था और वो परफॉर्म नहीं कर पाता था एमआई में। मे बी जिस सीज़न वो थे उस सीज़न नहीं कर पाए, लेकिन उसके बाद तो प्रूव कर दिया उन्होंने अपने आप को।
रॉबिन उथप्पा कभी थे मुंबई में?
यस, जब शुरू ही हुआ था आईपीएल तो वो खेले थे मुंबई की टीम में, शुरुआती कुछ सालों के दौरान ही खेल लिए थे,
ओके, तो रोहित शर्मा की कैप्टनसी में भी खेले हैं वो।
खेले होंगे तभी उन्होंने बोला ये ये होगा थर्ड सीज़न का वाकया। थर्ड सीज़न में हो गए थे वो कप्तान रोहित।
सचिन कब तक थे चेक करना पड़ेगा। फिर उसके बाद एक बार तो पॉन्टिंग ही बदले थे, उसमें रोहित शर्मा आए थे, तो पॉन्टिंग को कब कप्तान बनाया गया था ये एक बार चेक करना पड़ेगा।
हम्म
अभी हम चेक करके बताते हैं आपको।
और कोई भी आदमी जब नया होता है, ऑब्वियसली रोहित भी कप्तान नए ही बने रहे होंगे, तो डे वन से तो सबको सब चीज़ें आती नहीं है, कप्तानी भी सीखते हैं लोग। और अगर वो उस टाइम पे अच्छे कप्तान नहीं थे तो नया होता है आदमी, सीखने में टाइम लगता है, क्या बड़ी बात है इसमें। बट आप टाइम के साथ बेटर होते जाते हैं या नहीं, ये बात है। तो वो टाइम के साथ डेफिनेटली बेटर हो गए हैं, क्योंकि अब तो दुनिया मानती है उनको एज अ कैप्टन भी, बहुत बड़ी चीज़। Harpreet Bhatia चौरासी पारियों में टी ट्वेंटी में 2446 रन, 123 का स्ट्राइक रेट है और इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे इनको शामिल किया गया है। साई किशोर बाएं हाथ से over the wicket, off stump के बाहर की गेंद फॉरवर्ड आकर पुश कर दिया गेंद को, गेंद रोक ली जाएगी, कवर पॉइंट पे एक रन मिल जाएगा। ओवर थ्रो का मे भी एक रन मिल सकता था लेकिन नहीं लिया गया। तिरानवे पे छः पंजाब चौदह ओवरों के बाद।
दो 2013 में रोहित शर्मा कप्तान बने थे और मुंबई जीती भी थी 2013 में पहली बार।
हम्म
तो ये तब की बात है, तब तक मेरे ख्याल से रोहित उथप्पा नहीं थे होंगे टीम में 2013 के उसमें।
मैं चेक करता हूँ, या मे बी वो फ्रॉम the out, but वो खेले हैं मुंबई के लिए, मुझे इतना पता है।
हाँ खेले होंगे, लेकिन रोहित शर्मा की कप्तानी में खेले हैं, ये एक बार क्वेश्चन है मेरे दिमाग में, क्योंकि अगर वो कप्तानी ऐसे बोल रहे हैं कि कप्तानी भी उनको करनी नहीं आती है तो उसके अंडर खेले होने चाहिए रॉबिन उथप्पा, तभी ये कह सकते हैं। कप्तान तो मतलब बहुत अच्छे हैं रोहित शर्मा, ये तो कहने वाली वाली बात नहीं है। और हालांकि मुंबई की टीम जीती है आईपीएल, तो एक योगदान मैं इसका भी कहूँगा कि खिलाड़ी उनके पास हमेशा से ही बेहतरीन रहे हैं। उनकी टीम आप कभी भी उठा के देखिए, हर सीज़न में उनकी टीम बढ़िया होती थी। तो थोड़ा इसका भी क्रेडिट जाता है कि रोहित शर्मा के कप्तानी के दम पे ही नहीं जीते हैं, टीम भी उनके पास बहुत बेहतरीन थी आईपीएल की। ओवर की अब पहली गेंद लेके चलेंगे, सामने होंगे भाटिया, इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे लाया गया इनको। ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद, उसको पंच करना चाहते थे भाटिया, लेकिन बल्ले पे बॉल नहीं आई। स्कोर अभी भी तिरानवे, छः विकेट के नुकसान पे चौदह दशमलव एक ओवर की समाप्ति के बाद। ओवर की अब अगली गेंद राशिद खान, सामने होंगे भाटिया, दाएं हाथ से ओवर द विकेट, स्टंप्स की लाइन में गेंद, उसको डिफेंड किया, रन का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी भी तिरानवे, छः विकेट के नुकसान पे चौदह दशमलव दो ओवर की समाप्ति के बाद। तो ये नए बल्लेबाज का पूरा नाम क्या है एक बार आपको बताते हैं, ये कौन से भाटिया हैं। एक तो थे रजत भाटिया जो के के आर के लिए भी खेले थे, लेकिन वो ये वो नहीं है, ये Harpreet Singh Bhatia हैं।
ये Harpreet Singh Bhatia हैं।
दाएं हाथ से ओवर द विकेट, ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद, बल्ले का मोटा बारी किनारा और गेंद जाएगी शॉर्ट थर्ड मैन पे और एक सिंगल मिल जाएगा बल्लेबाजों को। स्कोर बढ़ के हो जाएगा चौरानवे, छह विकेट के नुकसान पे चौदह दशमलव तीन ओवर की समाप्ति के बाद।
Shashank Singh बचे हुए एक बल्लेबाज और एक बल्लेबाज है Harpreet Bhatia, इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे लाया गया। लेकिन मैंने पहले भी कहा था और मुझे अभी भी लगता है कि मैं सही कह रहा था, क्योंकि जब लिविंगस्टन को भेजा गया था तो उस वक्त क्या वो छठे सातवें ओवर में ही आ गए थे जी।
हम्म। हाँ, वो जल्दी आ गए थे।
तो अगर उनको इम्पैक्ट प्लेयर लेना ही था, जो कि आपको पता था कि आवश्यकता आपको पड़ सकती है, तो आपको वहीं लेना चाहिए था, लिविंगस्टन को बचा के रखना चाहिए था।
हाँ, अग्रीड अग्रीड, मैं ये बात मानता हूँ।
लेकिन उन्होंने किया कि लिविंगस्टन को भेज दिया और वो उन्होंने भी क्या किया, आउट होके चले गए। तो थोड़ी सी दिक्कत यहाँ पे।
मुंबई की तरफ से 2008 में खेले थे रॉबिन उथप्पा, लेकिन रोहित ने 2013 में खेलना स्टार्ट किया था।
हम्म जी, कप्तानी करनी शुरू की थी रोहित ने।
हाँ, 2011 में वो आ गए थे, 2011 में टीम में आ गए थे,
दाएं हाथ से राउंड द विकेट गेंद को खेल दिया बैकवर्ड पॉइंट पे जी। तो उथप्पा तो खेले ही नहीं रोहित शर्मा के साथ कभी,
2011 में टीम में आ गए। हाँ, बट फ्रॉम द आउटसाइड भी लोग ओपिनियन तो रखते हैं ना एक दूसरे के ऊपर, तो
दे देते जैसे रायडू ने रखा था आरसीबी की टीम पे,
हाँ ऐसे कर सकते हैं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और क्या वो कहते हैं कि अभी भी वो ख़राब कप्तान है, या उन्होंने कहा कि तब थे?
आप में से कईयों को पता भी होगा। गेंद को खेल दिया बैकवर्ड पॉइंट पे, खिलाड़ी पीछे आ जाएंगे और एक सिंगल मिल जाएगा बल्लेबाज को। स्कोर बढ़ के होता हुआ संतानवे छह विकेट के नुकसान पे पंद्रह ओवर की समाप्ति के बाद।
आ, बिल्कुल मज़े लेना ज़रूरी है, लेकिन मज़े के साथ एक मजबूत संदेश भी पहुंचाया है, आ, पहुंचाना चाहिए, वो अधिक मायने रखता है, मेरा मानना है। तो वो संदेश किस तरीके का होना चाहिए ये भी ज़रा बताएं अमन सिंह जी। आ, अच्छा, रॉबिन ने अभी हार्दिक वाले इशू के लिए बोला है,
अच्छा, रोहित शर्मा के लिए नहीं कहा उसने?
मुझे देखना पड़ेगा पूरा मामला है क्या।
हाँ, ऐसे नहीं खिचड़ी पकाते हैं।
दिवांशु कह रहे हैं I want to listen to Sahil and Ankush. Sahil, I have an announcement to make. Everybody gather here together, I have an announcement to make. इस ओवर के बाद चलो स्पिनर आ गया है, स्टंप्स की लाइन में गेंद थी, खेल दिया गया गेंद को मिड विकेट की ओर, एक रन मिलेगा, दूसरे के लिए भागे और दूसरा रन भी पूरा हो जाएगा। इन दो रनों के साथ स्कोर हो जाएगा पंजाब का निन्यानवे छः विकेट के नुकसान पे। उन्होंने रीसेंट स्टैट्स को देखते हुए ये बोला था। एयू स्टैट्स क्या होता है?
A U stat, Ahmedabad university <laughs> भाई पता नहीं ए यू स्टैट्स क्या होता है।
ऐसा बिल्कुल नहीं बोला रॉबिन, फॉल्स इन्फो है ये।
हाँ तो वही ना।
ओके,
ओवर की अगली गेंद बाएं हाथ से राउंड द विकेट, आगे बढ़ के वापस रिटर्न कैच का मौका, उसको पूरा भी कर लिया साई किशोर ने।
आउट नहीं, आउट।
तो एक और विकेट आता हुआ पंजाब की टीम का, निन्यानवे पे सात हो जाएंगे।
हम्म,
कितने रन देखते हैं सत्यम भाई आप यहाँ से? अब तो गेंदबाजों ने ही आना है।
एक सौ बीस, एक सौ बीस रन
120 रन।
जी, एक सौ बीस रन।
Shashank Singh कभी भी है।
साथ में और लोग नहीं है, लेकिन कौन आउट हुआ है?
एक ये आउट है आपके अनुप भाटिया जो भी है।
कौन आउट हुआ है? सही बता।
सही बता राज।
Shashank Singh आउट हो गए ये।
<laughs> तुझे दिख नहीं रहा।
अरे उस पे बल्ला दिखा था, मेरे को लगा स्कोर कार्ड में वही है यार।
नहीं तो जो स्ट्राइक पे होता है राज, उस पे बैट दिखाता है।
हाँ हाँ समझ गया समझ गया, मेरे को लगा हट जाएगा, लेकिन ये तो और ख़राब न्यूज़ है कि Shashank Singh आउट हो गए हैं।
नहीं। हाँ। एक अब आप बताओ, अब आप बताइए कितने रन? आई थिंक 120।
एक सौ तीस चालीस।
ये टीम ऑल आउट होगी मुझे लग रहा है, क्योंकि जो बॉलिंग हो रही है ना, किसी भी स्पिनर को डील करने की जैसे कुव्वत ही ना हो, वैसा लग रहा है देख के। और जबकि ये साई किशोर तो भैया नहीं है ना, राशिद और नूर जैसे, उसको भी हैंडल नहीं किया जा सकता।
किसी किसी का दिन अच्छा होता है, किसी किसी के लायक पिच मिल जाती है उस दिन, जहाँ पे वो टप्पा मारता होगा वहीं पे दरारें होंगी। <laughs> तो ये चीज़ भी कभी कभी हो जाती है।
ए यू स्टैट्स मुझे बताइए, the cracker A U stats spelling गलत हो गई, क्या हो गया?
ओवर की अब तीसरी गेंद।
हाँ तो अनाउंसमेंट ये है कि चलो सिंगल एक आ जाएगा और सिंगल के साथ पंजाब के 100 रन हो जाएंगे पूरे।
और लिखना चाहते थे क्या?
100 पे 7 है पंजाब का स्कोर 15.3 ओवरों के बाद। आज जो बैटिंग का क्रम था वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। सुनील नरेन क्योंकि कोलकाता के लिए ओपन करते हैं तो ज़रूरी नहीं कि आपकी टीम में भी जो एक वैसा बैट्समैन जिसको आप उतना ज़्यादा उपयोगी डाउन द ऑर्डर नहीं मानते, लेकिन मानते कि थोड़ी बहुत बैटिंग का जिसके पास है प्रोवेस, उसको आप ओपन करवाने के लिए भेज दें। ज़रूरी नहीं सबके लिए काम करे।
लेकिन सत्यम भाई,
वो Sam Curran को भेजने का जो मूव था वो फेल हो गया। और बाद में जो राज भी बोल रहा था कि अगर आपको लिविंगस्टन को भेजना था और बाद में आपको लेना था सब्सटीट्यूट इम्पैक्ट प्लेयर, तो आपने उसको पहले क्यों नहीं ले लिया और आप लिविंगस्टन को बचा के रखते?
हाँ
तो ये दो गलतियां तो मेरी नज़रों के सामने हुई हैं।
बट सत्यम भाई Sam Curran ने और एक और बल्लेबाज थे वो सिंह, अन क्या नाम था उनका, Prabhsimran Singh, उन्होंने अच्छी शुरुआत दिलाई थी।
Prabhsimran Singh.
अब एक आध विकेट तो आ ही जाता पावर प्ले के।
Sam Curran ने कुछ नहीं किया था राज, Sam Curran ने कुछ भी नहीं किया था।
एक बार देखते हैं स्कोर कार्ड।
आप देखिए।
ठीक ठाक शुरू, मतलब पावर प्ले में दोनों बल्लेबाजों ने ठीक ठाक शुरुआत कर दी थी, भले ही रन ज़्यादा हो दूसरे बल्लेबाज के, लेकिन खड़े रहे थे वो भी साथ में। लेकिन उसके बाद तो लगातार विकेट आए थे ना। एक बार देख लेते हैं स्कोर कार्ड आज के दिन का हम।
हम्म,
उन्नीस गेंदों में बीस रन, सुस्त है तो नहीं, हमने कब बोला कि वो नरेंद्र जैसी बल्लेबाजी करने के लिए आए हैं।
तो कहाँ से कहाँ से सुनील नरेन जैसी बैटिंग है?
वो तो Sam Curran हम जानते हैं, वो समझदारी से खेलते, सूझबूझ से लगाते शॉट। नरेंद्र जैसे थोड़ी मतलब अंधा चला दिया।
हम्म, चलो भाई 103 पे 7 हो गया पंजाब 15.5 ओवरों के बाद। ओके, रीसेंट परफॉर्मेंस को देखते हुए बोला गया, ठीक है। <laughs> अनाउंसमेंट बता बता दो, मुझे एंजाइटी हो रही है।
<laughs>
लास्ट बॉल रहती है और चौका पड़ जाएगा। बाएं हाथ से राउंड द विकेट गेंद थी, स्वीप कर दिया गया था उसको Harpreet Brar के द्वारा। गेंद चली गई थी मिड विकेट सीमा रेखा के बाहर और पंजाब का स्कोर हो गया 107, 7 विकेट के नुकसान पे 16 ओवरों के बाद।
आज आपको एंटरटेन करेंगे Harpreet Brar, आज आपको दिखाएंगे कि वो भी बल्लेबाजी कर सकते हैं। आपने इनको देखा नहीं बल्लेबाजी करते हुए ज़्यादा?
हाँ देखा है, अभी पहले पिछले मैच में ही देखा था आई थिंक, सही बैटिंग कर लेते हैं।
जी हाँ, तो अच्छी बल्लेबाजी करते हैं ये।
हम्म, लेकिन ये पिच ऐसी है ना कि यहाँ कोई भी नहीं कर पा रहा है।
हाँ, ये हरभजन सिंह का बैटिंग वर्जन है।
अच्छा, वैसे हरभजन भी बैटिंग कर लेते थे
हाँ, अच्छी बल्ले तोड़ू बल्लेबाजी करते थे वो।
वही,
एक बार मुझे याद है ऑस्ट्रेलिया को पेल रहे थे वो। मैं कहा भाई क्या हो गया इस आदमी को।
हाँ बिल्कुल, सेंचुरी लगा दी थी एक, आई थिंक न्यूजीलैंड के अगेंस्ट। आदित्य भाई भी जुड़ रहे जुड़ रहे हैं, क्या हाल है? हाँ भाई, तो अनाउंसमेंट ये है कि साहिल कपूर आईपीएल फाइनल के दिन हमारे साथ स्टूडियो में जुड़ेंगे।
सही में नहीं, मेरे को नहीं पता था ये।
राज को भी ये पता नहीं था और कल मैंने साहिल से दो बार कंफर्म किया कि साहिल मैं ये अनाउंसमेंट करूं या ना करूं, तो बोला नहीं नहीं फाइनल के लिए कर दो। तो साहिल आपको फाइनल के दिन नज़र आएंगे।
26 मई फाइनल है।
यस, शाहरुख खान आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे पहली दफ़ा इस मुकाबले में। और आप देखो राज, उनको जब दिख गया है कि स्पिनर बेटर काम कर रहे हैं तो पेसर को लाने की जगह जो उनके पास और पार्ट टाइम स्पिनर से कह रहे हैं आप डाल लीजिए ना, बेटर है।
हम्म,
इससे पहले कि जो हमारे फ्रंट लाइन पेस बॉलर्स हैं
क्यों थका है उनको, आप डालिए।
वही उनसे बेटर शायद आप इफेक्टिव होंगे, क्योंकि हमने साई किशोर को देखा उन्होंने क्या आ, किया और यस इफेक्टिव हैं, पहली बॉल पे विकेट ले लेंगे। दाएं हाथ से राउंड द विकेट, पैड पे गेंद जाकर टकराई थी और अपील उठ गई अंपायर की। शाहरुख खान ने एक विकेट हासिल कर लिया है दोस्तों।
उंगली उठ गई
हालांकि रिव्यू लिया जा रहा है, बट आई थिंक
भाई, अंपायर्स कॉल पे तो आउट हो ही जाओगे।
इस रिव्यू का कोई फायदा नहीं होने वाला है।
जी हाँ, चोक कर गई भाई आज पंजाब की टीम। जो दो खिलाड़ी Shashank Singh और आशुतोष हमेशा इस टीम से अच्छा खेलते थे, आज वो भी ना चल सके। और कभी तो मतलब ऐसा दिन आएगा कि वो भी जल्दी आउट होंगे। हर मैच में थोड़ी कोई खिलाड़ी चल पाता है, कभी तो आपको टीम को भी अच्छा करना पड़ेगा।
सही बात। और मेरे पास एक सूचना है, सूचना ये है कि आज तक शाहरुख खान ने आईपीएल में कोई गेंदबाजी नहीं की थी और पहली गेंद पे, आईपीएल करियर की पहली गेंद पे ऐसा लगता है कि उनको विकेट मिल जाएगा।
मैं भी ये कहने वाला था सत्यम भाई, मैं ये कहने वाला था कि मैं शाहरुख खान को पहली बार गेंदबाजी करते हुए देख रहा हूँ।
भाई इसीलिए तो मैंने स्टैट चेक किया ना, हर किसी का स्टैट हम थोड़ी चेक करते हैं
हाँ, और शाहरुख खान ने पहली बॉल पे ही विकेट ले लिया है।
अपने करियर की पहले गेंद पे।
भुवनेश्वर कुमार हो चुके हैं ये। लेकिन एक बार चेक किया जाएगा, रिव्यू लिया है बैटिंग टीम ने, तो एक बार चेक किया जाएगा।
अगर ये बैट पे नहीं है, जो नहीं है, तो गेंद स्टंप्स को पूरी तरीके से मिस कर जाएगी, वो बड़ा मुश्किल लग रहा है।
हाँ वैसे तो लग ही जाएगी, एक भी स्टंप्स हालांकि दिख नहीं रहा जब पैड उनके सामने है तो, लेकिन अंपायर्स कॉल पे तो चलता हो ही जाएंगे, चलते हो ही जाएंगे वो। देखिए अब हॉकाई पे आया है, pitching in line, ball missing. <laughs> ओ भाई साहब <laughs> ये क्या था।
मिसिंग
शाहरुख खान का पहली बॉल पे विकेट होते होते रह गया सत्यम भाई।
होते होते रह गया। हाँ, आ, अमन सिंह जी बता रहे थे मैसेज देना ज़रूरी है, वो मैसेज क्या होना चाहिए, मैं अभी भी इंतज़ार कर रहा हूँ।
Harpreet Brar fastest 50 loading today, Gaurav Mahajan ji कह रहे हैं। फन का कहना है 118 पे ऑल आउट। ब्रिलियंट माइंड कह रहे हैं आई एम बैक, नमस्कार ब्रिलियंट माइंड, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप, वेलकम बैक। लगता है जीटी बदला लेने आई है आज। दाएं हाथ से राउंड द विकेट कदमों का इस्तेमाल किया, बैट पे ढंग से गेंद नहीं आई, लॉन्ग ऑन की ओर गई एक सिंगल। 108 पे 7 पंजाब का स्कोर हो गया 16.2 ओवरों के बाद। द क्रैकर कह रहे हैं मतलब उनका कहना था 3 साल से उनका परफॉर्मेंस और टीम भी नहीं जीती, तब भी उनको ये नहीं दिखा कि उतने कमज़ोर बॉलिंग लाइनअप के साथ एलिमिनेटर तक ले गए 2023 में। रोहित शर्मा के बारे में रॉबिन उथप्पा ने ये कहा। नाजिर हुसैन जी कह रहे हैं कि अब राज भाई को सुन के उनको मज़ा आता है, बहुत बढ़िया।
Thank you Nazir Hussain ji.
No man's land में गेंद गिरेगी काउ कॉर्नर की ओर, लॉन्ग ऑन से खिलाड़ी पहुंचेंगे विजय शंकर, गेंद को उठाएंगे, थ्रो करेंगे, तब तक 2 रन और पंजाब का स्कोर हो जाएगा 110 7 विकेट के नुकसान पे।
शाहरुख खान ओवर की चौथी गेंद को लेकर चलेंगे अब।
भाई न्यूज़ पे कोई रिएक्शन ही नहीं आया।
कौन सा न्यूज़?
साहिल के बारे में बताया मैंने लोगों को कि भाई आ रहा है साहिल फाइनल के दिन, लेकिन लोग बिल्कुल उत्साहित नहीं है, सिर्फ फ़ोन पे ही बात करना चाहते हैं लोग साहिल से।
हम्म, हम्म, हम्म। ओवर की अगली गेंद दाएं हाथ से राउंड द विकेट, स्टंप्स की लाइन में गेंद उसको खेल दिया है लॉन्ग ऑफ पे, खिलाड़ी पीछे तैनात होंगे, एक सिंगल मिल जाएगा। सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के होता हुआ 111 7 विकेट के नुकसान पे। तो दोस्तों आप लोग खुश नहीं है साहिल भाई आ रहे हैं? थोड़ी सी खुशी दिखा दीजिए, उनको अच्छा लगेगा, नहीं तो बुरा मान जाएंगे वो। ओवर की अब पांचवी गेंद लेके चलेंगे, दाएं हाथ से राउंड द विकेट, बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए आगे बढ़ के गेंद को पुश कर दिया ऑन साइड में, वापस गेंदबाज जा करके गेंद को उठाएंगे लेकिन नहीं पकड़ पाए, डाइव लगाया था लेकिन पीछे खिलाड़ी जो थे शाही किशोर, उन्होंने आकर के गेंद को पकड़ा। तब तक बल्लेबाजों के पास मौका था 2 रन पूरा करने का और उन्होंने पूरा कर भी लिया। स्कोर बढ़ के हो जाएगा 113 7 विकेट के नुकसान पे 16.5 ओवर की समाप्ति के बाद। शाहरुख खान की अब ये अंतिम गेंद, स्ट्राइक पे होंगे, इनका नाम मैं बार बार भूल जा रहा हूँ, Harpreet Singh Bhatia, माफ़ कीजिए, Harpreet Singh Bhatia के लिए अगली गेंद, अंतिम गेंद खेल दिया उनको वाइडिश लॉन्ग ऑफ पे, खिलाड़ी पीछे तैनात, एक सिंगल आ जाएगा। सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के होता हुआ 114 7 विकेट के नुकसान पे।
Yes, now the comments are rolling in. 114 पे 7 हो गया पंजाब का स्कोर, 17 ओवरों का खेल हो चुका है पूरा। And I love these comments. Aman Singh ji कह रहे हैं वेलकम घोंचू, और we want to see him back earlier than later, Devanshu ने बोला है वी ऑल डू. फाइनल में समय है ना इसलिए उत्साहित नहीं है, द क्रैकर कह रहे हैं, ठीक है। अनस्किल क्रिकेट शॉट्स कह रहे हैं धोनी से भी लेट आते हैं साहिल भाई तो। और अमन सिंह जी ने कहा है कि ये अनाउंसमेंट सुनते ही मैं ग्लास ढूंढने लग गया, इतना खुश हूँ मैं।
<laughs>
मैं भी बहुत खुश हूँ। सत्रह ओवरों का खेल हो चुका है पूरा, तीन ओवरों का खेल रहता है बाकी, और राज 120 तो बन ही जाएंगे। फाइनल बताइए कि कितना बनेगा,
बताया था मैंने एक सौ तीस चालीस,
थोड़ा छोटा कीजिए उसको। जब आप 230-40 कहते हैं तो मान लिया जा सकता है, लेकिन 130 पे 40 बोलना अलाउड नहीं होना चाहिए।
एक सौ पच्चीस तीस, नहीं फिर से मैं करूँगा मैं, एक सौ सत्ताईस से एक सौ तैंतीस।
ठीक है ठीक है,
<laughs> चलिए ओवर की पहली गेंद दाएं हाथ से ओवर द विकेट, बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए छोटी गेंद थी लेकिन बल्ले पे गेंद नहीं आई, लेकिन उसके बावजूद एक लेग बाय का सिंगल मिल जाएगा।
लगी।
सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के होता है होता है एक सौ पंद्रह सात विकेट के नुकसान पे सत्रह दशमलव एक ओवर की समाप्ति के बाद। चंदन कुमार जी हमारे साथ जुड़ गए, कह रहे हेलो सर जी। तो हेलो सर, आप कैसे हैं चंदन जी?
गुड इवनिंग
ओवर की अब दूसरी गेंद लेके चलेंगे मोहित शर्मा, सामने होंगे Harpreet Brar जो चार गेंदों पे आठ रन बना करके बल्लेबाजी कर रहे हैं। और आज का दिन तो बहुत अच्छा गया साई किशोर का, तीन ओवर में उन्नीस रन दे करके तीन विकेट, क्या बात है, अच्छी गेंदबाजी। ओ जी
चंदन कुमार जी के क्या हाल चाल है? How are you?
बताइए चंदन जी।
यूनिक कंटेंट बता रहे हैं 125 टू 130 बनने वाला है। चलो ठीक है, फिजियो को आना पड़ा है, जांच पड़ताल की जा रही है।
मैं कोख में मार दी बॉल उनके
ब्राड को गेंद लगी है। मोहित शर्मा जो अच्छी बात है कि बहुत तेज़ गति के गेंदबाज नहीं है, तो उनकी गेंद शायद उतना दर्द आपको ना दे, लेकिन दर्द तो तब भी हुआ होगा।
पट से
115 पे 7 है पंजाब का स्कोर 17.1 ओवरों के बाद। बहुत जल्दी सही हो जाएंगे, आजकल प्लेयर्स को लगती है गेंद और मैजिक स्प्रे तुरंत उनको सही कर देता है।
जी।
सत्यम भाई फ़िलहाल इस पोजीशन में तो आमिर खान भी ले लेगा विकेट। भाई आमिर खान तो छोड़ दो, वो जो चक्कर था उस मूवी में वो आ गया तो फिर तो ये चार ओवर नहीं खेल पाएंगे।
कौन चक्कर?
अरे जो आड़े टेढ़े हाथ से डालता था, हाँ कचरा,
अच्छा लगान वाला, कचरा, कचरा भी खेलेगा।
कचरा भी खेलेगा। <laughs> ये कचरा के लिए टेलर मेड पिच है भाई। <laughs> यहाँ कचरा ही चाहिए।
भाई कचरा तो यार नारायण से भी अच्छे हैं, राशिद खान से भी अच्छे हैं, कचरा तो कचरा है।
सही, ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम समझे, ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम।
<laughs> सही में
अच्छा आपको पता है मैंने लगान मूवी कब देखी?
जी।
तकरीबन डेढ़ दो साल पहले।
अच्छा
ये वाला स्प्रे दिला दो भैया, आदित्य बोल रहे हैं।
आपने मतलब बहुत लेट कर दिया था सत्य भाई। छोटी गेंद उसे पुल किया, गेंद सीधे डीप स्क्वायर लेग पे चौके के लिए, स्कोर बढ़ के हो जाएगा एक सौ उन्नीस सात विकेट के नुकसान पे।
वाह,
तो आपने बहुत लेट देखा, मैं कहूँगा पता क्या, एक टाइम पे ऐसा होता था ना कि जो बच्चे होते थे उनको लगता था कि इंडिया को सच में आज़ादी मिली है उस मैच की वजह से, कसम से, मजाक नहीं कह रहा मैं आपको।
हम्म। नहीं, मैं वो बच्चा तो कभी नहीं रहा हूँ, मैं वो बच्चा कभी नहीं रहा हूँ।
आप उस समय देख लेते तो आप भी मानते ही।
नहीं, मैं मूवीज़ देख के मानता नहीं था कभी भी कि ये सच होता है।
<laughs> अरे मतलब जब बहुत छोटे थे
<laughs> बट मैं समझ गया, मैं समझ गया। एक सौ उन्नीस पे सात पंजाब का स्कोर है, सत्रह दशमलव दो ओवरों के बाद।
बायोपिक लगती थी। <laughs>
एनीवे, मुझे पहले यूट्यूब पे रिकमेंड हुआ उस मूवी का मेकिंग ऑफ लगान, वो भी ढाई बाई तीन घंटे का है।
हम्म।
मेकिंग ऑफ लगान है, लगान कैसे बनी उस बारे में पहले मैंने वो देखा।
यहाँ इसी बीच एक और चौका लगा दिया है Harpreet Brar ने। गेंद जाएगी डीप मिड विकेट पे चौके के लिए, स्कोर बढ़ के हो जाएगा 123, सात विकेट के नुकसान पे। जी
तो पहले मैंने वो देखा मेकिंग ऑफ लगान, फिर मुझे लगा कि भाई ये तो बहुत ज़बरदस्त है, ये तो देखनी पड़ेगी। तो मैंने उसके बाद वो मूवी देखी दो दिन में, ब्रेक ले लेके, और बहुत अच्छी मूवी है।
जी,
आप में से किसी ने लगान नहीं देखी वैसा है क्या?
दुगना लगान वसूलेगा
आपको पता है लगान और गदर दोनों एक साथ रिलीज़ हुए थे, दोनों सुपर हिट।
और दोनों सुपर हिट है।
लेकिन मैंने गदर तो कई बार देखी, लगान नहीं देखी थी आज तक, अभी तक, मतलब अप अनटिल वेरी रिसेंटली।
हम्म
124 पे सात पंजाब का स्कोर, एक सिंगल आ गया, पुल किया गया था गेंद को डीप में, मिड विकेट पे खिलाड़ी हैं और इस सिंगल के साथ पंजाब 124 पे सात, सत्रह दशमलव चार ओवरों के बाद। मिस्टर सिंह सेवनटीन द क्रैकर अपना नाम चेंज करके आ गए, मुबारक हो आपको बहुत बहुत, सर्टिफिकेट भी बनवाइए। <laughs> It's not IPL final match, it's Sahil finally match, fun का कहना है। यस राज ब्रो, मैंने बहुत पहले देखी थी बट मेरा मानना आप जैसा बिल्कुल भी नहीं था।
होपफुली। अरे भाई मैंने नहीं कहा कि मैंने, मेरा मानना था ये।
ठीक है यार, प्लीज़ राज को ऐसे मत करो यार, तंग मत करो आप लोग, मैं अकेले बहुत नहीं हूँ, आप लोग भी तंग करने लगे हैं।
<laughs> मैं बता रहा हूँ आपको कि ऐसे बहुत से लोग मिलते थे मुझे।
<laughs> दाएं हाथ से ओवर द विकेट गेंद को पंच किया गया है, गेंद जारी है एक्स्ट्रा कवर पे खिलाड़ी के पास और रन कोई नहीं। 124 पे सात है पंजाब का स्कोर 17.5 ओवरों के बाद। क्या ऑल आउट होगी पंजाब की टीम? भाई ऑल आउट हो जाइए, कुछ कीजिए, रन तो इनफ नहीं बना पाए आप। मैंने गदर नहीं देखी पर लगान देखी। ओ भाई गदर देखो यार, अनस्किल क्रिकेट शॉट्स।
मैंने भी गदर ना कभी भी कंटिन्यू नहीं देखी है, कुछ पार्ट्स कभी देखे, कुछ पार्ट्स कभी देखे, ऐसे देखा मैंने, लेकिन मुझे स्टोरी पता है।
पहले जब जब मैं बड़ा हो रहा था तो बिहार में शादियों में वीडियो कोच का चलन था कि शादी में आप एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं बारात में, तो वीडियो कोच कोच में जाते थे और मूवीज़ देखते हुए जाते थे।
जी
वो उस टाइम पे बड़ी चीज़ हुआ करती थी बिहार में। तो मेरे मामा जी की शादी थी, तो उसमें मैं वो गदर देखते हुए गया था।
क्या बात है। आज बारात में सबकी खैर नहीं। <laughs> आज शकीना लेके आएंगे।
125 पे सात, एक सौ पच्चीस पे सात पंजाब का स्कोर है, अट्ठारह ओवरों का खेल हो चुका है पूरा और मोहित शर्मा ने तीन ओवरों की गेंदबाजी कर ली है, उनतीस रन दिए और एक विकेट उन्होंने हासिल किया है।
एक कमेंट आया था थोड़ी देर पहले जो मैं लेना चाहता था, वो मैं ले नहीं पाया था। बहुत आगे वो चला गया है लेकिन मैंने ढूंढ निकाला। संदीप सिंह जी का कमेंट था जो मैंने देख लिया था, थैंक यू सो मच। वो बस कह रहे थे कि he loves it, thank you.
Thank you Sandeep ji.
कह रहे थे बढ़िया लगता है, थैंक यू। कह रहे हो कॉम्बिनेशन ज़बरदस्त है जो हम ऑफ़र करते हैं, उसकी बात कर रहे थे, धन्यवाद। आ, वो कह रहे हैं कि हाँ उनके गांव में अब भी दस बारह साल के लड़के टीवी पे देखते हैं तो यही सोचते हैं कि वो सच में हुआ होगा, उनको लगता है कि डॉक्यूमेंट्री है ये।
देखिए
इस ओवर की पहली गेंद पे एक सिंगल आएगा और इस सिंगल के साथ स्कोर हो जाएगा एक सौ छब्बीस, सात विकेट के नुकसान पे अठारह दशमलव एक ओवरों के बाद।
मानते नहीं यार,
और स्ट्राइक पे आ जाएंगे Harpreet Brar इस सिंगल के साथ, भाटिया बारह पे और ब्राड सात पे सत्रह रन बनाकर बल्लेबाजी कर रहे हैं। सोलह गेंदों पे छब्बीस रनों की साझेदारी, एक अच्छी साझेदारी हुई है ये आठवें विकेट के लिए। भाई बिहार के और किस्से बताओ, अच्छा लगता है। अरे बहुत किस्से हैं, मैं आपको बताता रहूँगा, डेली डेली एक बताऊंगा आपको, ठीक है।
किस्से ही किस्से वहां पे।
आज के लिए ये था, कल के लिए मैं रेडी रखता हूँ कुछ। इस ओवर की दूसरी गेंद आ, बहुत ज़्यादा बाहर है, वाइड बॉल दे दी जाएगी और इस अतिरिक्त रन के साथ पंजाब का स्कोर हो जाएगा एक सौ सत्ताईस, सात विकेट के नुकसान पे अठारह दशमलव एक ओवरों के बाद।
वाइड बॉल,
आ, अच्छा, और बाद में पर्दे पे भी चलती थी बारात में। अरे तब तक तो मैं सो जाता था, तब तक तो बहुत देर हो जाती थी मेरे लिए। ऑफ स्टंप पे बाहर की गेंद खेल दिया गया है, लॉन्ग ऑफ की ओर कैच ड्रॉप कर दिया।
क्या छूट गया यार।
खिलाड़ी थे लॉन्ग ऑफ बाउंड्री पे कैच, लेकिन उन्होंने ड्रॉप कर दिया।
और छोड़ा किसने? डेविड मिलर ने छोड़ा क्या ये?
देखना पड़ेगा। एक सौ उनतीस पे सात हो गया स्कोर पंजाब का अठारह दशमलव दो ओवरों के बाद।
जी हाँ, इतने अच्छे खिलाड़ी फील्डर हैं ये डेविड मिलर, लेकिन ऐसा क्या कैसे छोड़ सकते हैं वो? चलिए कोई नहीं, वो तो अच्छी बात है कि गुजरात की टीम अभी बहुत ही ज़्यादा अच्छे सिचुएशन में है। हाथ में ले करके छोड़ दिया था कैच को डेविड मिलर ने। और पंजाब के कुछ फैंस तो ऐसे खुश हो गए जैसे कि ये मैच विनिंग शॉट था, उन्होंने छोड़ दिया। <laughs>
मिस्टर सिंह कह रहे हैं कि बिहार में लगभग हर शादी में लोग जाते इसीलिए थे कि बारात में मूवी देखने को मिलेगी।
फेक फैंस।
नहीं, मैं खाने जाता था जब मैं छोटा था, तो मुझे मूवी से ज़्यादा खाने में मज़ा आता था। फुल लेंथ की गेंद थी, बहुत ज़्यादा बाहर ऑफ स्टंप के, वापस गेंदबाज की ओर खेल दिया गया और स्कोर पंजाब का एक सौ उनतीस, सात विकेट के नुकसान पे।
और अभी तो हम गए भी थे शादी में, हम खाने के लिए गए थे, खा के भी आए थे।
हम्म
सौरदा का फ़ोन भी आया था, अरे भाई कहाँ हो तुम लोग, कितना खाओगे, जल्दी आओ फोटो खिंचवाओ। बताओ, सौरदा की शादी है यार और वो हमको देख रहे हैं।
स्टेज से सौरदा फोन करे, सौरदा हमें स्टेज से फ़ोन करे कि फ़ोटो खिंचवाने आ जाओ, तो हम अपनी प्लेट रख के गए, फ़ोटो खिंचवा के आए, दोबारा प्लेट के साथ चालू हो गए।
<laughs> तैयार हो गए हम।
स्वीप किया गया गेंद को, गैप में गेंद मिड विकेट पे एक टप्पा, गेंद सीमा रेखा के बाहर चार रनों के लिए और स्कोर एक सौ तैंतीस पे सात, अठारह दशमलव चार ओवरों के बाद। वैसे I am from UP and Varanasi. Goal mister Singh, नो वरीज, आपको हम बिहार की नागरिकता कभी भी दिलवा देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यूपी वालों के लिए डायरेक्ट एंट्री है।
बिहार की नागरिकता।
<laughs> श्रेयांश का कहना है 145 यहाँ से बनने वाले हैं।
बॉर्डर पे ध्यान रखना, चेकिंग होती है, लेकिन बैग में कुछ होना नहीं चाहिए।
बाएं हाथ से राउंड द विकेट, कदमों का इस्तेमाल, बढ़िया शॉट ये भी है, लॉन्ग ऑन कुछ नहीं कर सकता। छः रन, एक सौ उनतालीस पे सात पंजाब, अठारह दशमलव पाँच ओवरों के बाद। Harpreet Brar is a star batter, yes we can see that, we can see that.
देखा boy batting देखो उनकी।
Last match में भी देखा था हमने, यहाँ भी देख रहे हैं। बट यार लिविंगस्टन तो नहीं कर सकते ना, वो लिविंगस्टन जैसी बैटिंग नहीं कर सकते, तो इसलिए मैं कहता हूँ कि जो आपका उस ऑर्डर का बैट्समैन है ना, उसको बाद में भेजो यार, क्यों जल्दी भेजना है? कोई हमारे घर आया है? इज दिस मिस्टर परितोष? मैं जांघों से क्या सही अंदाज़ा लगा पा रहा हूँ?
हाँ जी, Harpreet Brar की बल्लेबाजी देखने आए हैं।
एकदम मैंने पहचान पहचान लिया भाई, परितोष बाबू आ गए और थर्ड माइक भी रेडी है हमारा, तो कोई बकर नहीं है भाई, कोई बकर नहीं है।
<laughs> बराड़ साहब ने देखो क्या हाल कर दिया।
बाकी सब बढ़िया, वेरी गुड।
आप बताएं, कल बच गई थी आपकी, कल बच गई थी।
ओवर की अगली गेंद और कैच आउट हो जाएंगे Harpreet Brar. लॉन्ग ऑन पे कैच दे करके वो वापस लौट जाएंगे अब।
ज़्यादा तारीफ हो गई, ज़्यादा तारीफ कर दी गई। अनस्किल क्रिकेट शॉट, खाने में मज़ा आता था नहीं, बल्क पे था। Yes, good work, good work. आप बिहार के किस्से ऐसा एक सेगमेंट बना दीजिए। हाँ ये कर सकते हैं, ये इस चैनल के लिए उपयुक्त नहीं है क्योंकि ये क्रिकेट सेंट्रिक है ना, तो इसलिए इस चैनल के लिए सही कंटेंट नहीं है।
जी
बट हाँ कंटेंट के लिए तो भाई ये तगड़ा कंटेंट है। मैं बचपन में जितना पिटा हूँ ना, हर पिटने की एक एक कहानी साल भर आप सुनते रहेंगे भाई। डेली एक सुनाऊंगा, साल भर सुनेंगे, और हर कहानी पिछली वाली से ज़्यादा बेहतर, पिटाई भी उससे तगड़ी।
संटी,
नारियल का डंडा, सॉरी नारियल नहीं, पपीते का डंडा, झाड़ू, लाठी, लकड़ी, बर्तन,
वाह, झाड़ू लाठी छोलनी <laughs>
<laughs>
बेलन।
बेलन, यस बेलन, वन ऑफ माय फेवरेट्स.
बेलन सब।
भाई S R H I P L final जीते या ना जीते, मगर S R H as a team is entertaining. Yes, best entertainment इस सीज़न हमें देखने को मिला है हैदराबाद की तरफ से।
पंजाब भी।
इनका वॉल्यूम बढ़ाइए पहले, उसको 90 डिग्री पे कर दीजिए।
हाँ मेरे को याद है।
हाँ, ध्यान से, बढ़िया है
हेलो हेलो, क्या हाल है?
तगड़ा
ये क्या हुआ?
कैसे हुआ, क्यों हुआ, अभी हुआ।
ये।
हरिराम कृष्ण जगन्नाथ <laughs>
<laughs>
प्रेमानंदी <laughs> गमछा भी खुल गया।
ये ये क्या हुआ?
<laughs>
इनका तो खुल ही गया है, खैर
मुझे लगता है गमछा खुलने से मतलब रोक लिया गमछे को, इंटैक्ट रख लिया, क्योंकि एंड में डेढ़ सौ बन जाएंगे यहाँ।
बच गई।
एकदम से हाथ पकड़ लिया, अरे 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 अरे।
हम्म
एक सौ बीस पे भी ऑल आउट हो सकते थे जो एक समय स्थिति थी, लेकिन उसके बाद वन फिफ्टी तक वो पहुंच जाएंगे अगर इस ओवर में ठीक ठाक बैटिंग वो कर लेते हैं।
हम्म साई सुदर्शन
पिछले जो कुछ ओवर्स रहे उनको देख के मुझे लग रहा है कि दस रन तो बनने ही चाहिए, ग्यारह रन इस ओवर के दौरान, because जो पारी का सत्रहवां ओवर था उसमें ग्यारह रन आए थे, पारी के अठारहवें ओवर में विकेट गिरा उसके बावजूद चौदह रन आए। तो परितोष, क्या ये ज़्यादा एक्सपेक्ट करना है कि मैं कह रहा हूँ ग्यारह बनाओ इस ओवर में ताकि डेढ़ सौ बन जाए?
नहीं, बिल्कुल ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह के खिलाड़ी इस समय हैं उनसे एक्सपेक्टेशन रखना थोड़ा डिफिकल्ट है। भाटिया से हालांकि रख सकते हैं, पर Harshal Patel से I expect him to just stand <laughs> कि टाइम पे स्ट्राइक दे जाए। अभी सिंगल ले लिया है हर्षल पे स्ट्राइक है, एक सौ चालीस तो पहुंच गया है टोटल इस सिंगल के साथ, तो I am expecting them to score around one fifty कि अपने आप को एक फाइटिंग चांस दें कि पावर प्ले में आप विकेट्स ले लें, क्योंकि ट्रबल तो है जीटी इस समय, स्टेबल तो नहीं लग रही है एज ए टीम, तो Punjab always have a chance in the game.
जी।
Sai Sudharsan को ले आए हैं इम्पैक्ट प्लेयर की तरह जीटी, और उनको एक ओवर का समय दिया गया वार्म अप करने के लिए, थोड़ा भाग लें फील्ड पर, वार्म अप कर लें।
अगली गेंद दाएं हाथ से ओवर द विकेट, हवा में गेंद है, क्या लॉन्ग ऑन का खिलाड़ी नीचे आएगा? जी हाँ, कैच आउट हो चुके हैं Harshal Patel. जैसा कहा गया था इनको कि खड़े रहना है, लेकिन वो ऐसा चाहते नहीं थे परितोष भाई, वो वापस जाना चाहते थे।
ईगो पे ले लेता है ना कि मैं भी तो मार सकता हूँ,
हाँ, ऐसे
राहुल कुमार ने बोल दिया,
कोई
कैसे कह दिया आपने मेरे को?
राहुल कुमार ने बोल दिया ये होता है इम्पैक्ट प्लेयर। सोलह पे तेरह।
<laughs>
अरे हाँ, इनको भी इम्पैक्ट के तौर पे लाया गया था यार।
ऐसा इम्पैक्ट किया है, डिरेल कर दिया सारा इम्पैक्ट।
भाई उन्होंने, उनका इम्पैक्ट मैं बताऊं उनका कंट्रीब्यूशन क्या है। उनका कंट्रीब्यूशन है कि टीम ऑल आउट नहीं हुई है अभी तक, अभी भी हो सकती है, लेकिन अगर आप इम्पैक्ट बल्लेबाज लेके भी ऑल आउट हो रहे हो तो फिर दिक्कत कहाँ आ रही है?
हम्म ही
दिक्कत बल्लेबाजी में है।
नहीं, वो उनका रोल अभी तक भाटिया साहब का ये था कि ब्रार जी का साथ दें आप,
<laughs>
हाँ खड़े रहे वहाँ पे।
हाँ तो उन्होंने वही किया।
ये ऑलराउंडर है क्या? हाँ, ये बल्लेबाज भाटिया।
यार पिछले मैच में रबाडा ने भी मारे थे एक आध शॉट्स तो।
नहीं रबाडा मार देता है यार, रबाडा मारता है,
एक बार हम इनके स्टैट्स देखते हैं ना सत्यम भाई, इस बल्लेबाज के, भाटिया के एक बार स्टैट्स देखते हैं कि क्या कॉल कैपेबिलिटी है इनकी, बल्लेबाजी कितनी करते हैं, गेंदबाजी कितनी करते हैं।
क्या भाटिया जी allrounder, यस,
और पंजाब की टीम मतलब एक बैट्समैन नहीं रख पाई अपने इम्पैक्ट प्लेयर पे।
बैटर है, he is a batter, he is never bowled,
batsman है भाई, प्योर बैट्समैन ऐसी
प्योर बैट्समैन।
pure
बल्लेबाजी करो भी पंजाब की टीम में। मतलब आईपीएल का स्तर तो कभी-कभी लगता है कि कितना <laughs> प्योर
pure batsman नहीं है, प्योर वेज है।
<laughs>
वेज है।
सॉरी।
आप ये प्रोटीन वाली रील की बात कर रहे हैं? खैर
दाएं हाथ से ओवर द विकेट कट किया गेंद को अंदरूनी किनारा लेकर विकेट कीपर के पास गेंद गई, सिंगल मिल जाएगा और इस सिंगल के साथ स्कोर हो जाएगा एक सौ इकतालीस, नौ विकेट के नुकसान पे उन्नीस दशमलव तीन ओवरों के बाद।
अरे अरे अरे
कमेंट्स आ रहे हैं, मैं ज़रा ले लूँ थोड़े बहुत।
यस,
I am supporting Harpreet Brar today. All right.
इतना डालता है मुझे।
हाँ वैसे भी वाराणसी नज़दीक है
वेरिएशन है ना इसके पास।
सौ किलोमीटर थोड़ा है ही नहीं pace.
भाई। S R H I P L final, okay. Krunal Pandya and Harpreet Brar are my favourite players, Gaurav Mahajan ji कह रहे हैं।
Krunal Pandya, Harpreet Brar,
Harpreet Brar has been playing the IPL for a while now. I remember Sahil taught me how to say his name right, Brar.
Brar.
Paritosh भाई अब आ गए हो तो फुटबॉल से जुड़ी दिल दहला देने वाली शॉर्ट स्टोरी सुना दो यार।
दिल दहला देना
फुटबॉल का ही फट गया ऐसा कभी हुआ है परितोष भाई?
दिल दहला देने वाले। इस ओवर की चौथी गेंद दाएं हाथ से over the wicket, low full toss, गेंद को उठाया गया है पॉइंट सीमा रेखा की ओर, खिलाड़ी हैं, एक रन मिलेगा और इस सिंगल के साथ स्कोर हो जाएगा 141 9 विकेट के नुकसान पे। तो
क्वेश्चन अच्छा है सत्यम भाई श्रेयांश का, कह रहे कि अर्शदीप कहाँ है?
संदीप वॉरियर को भी बाहर कर दिया गया है। हाँ तो अर्शदीप टीम में है, उनको भेजा नहीं गया। मैं वही दिखाने वाला था, मैं टीम ही दिखा रहा था कि अर्शदीप हैं,
अब
हम्म
but Rabada batter better है ना, इसलिए उनको पहले भेजा गया।
but Rabada is a better, hmm, तो इसलिए उनको नहीं भेजा गया। इम्पैक्ट प्लेयर ले चुके हैं आप, खेल तो दस ही सकते हैं, विकेट तो दस ही यूज करेंगे, आपने इम्पैक्ट कर लिया तो क्या हो गया।
अच्छा हाँ हाँ यस, विकेट तो दस ही गिरेंगे
हम्म
दिल दहला देने वाली आपको दो बॉल के बाद दे दूंगा मैं फुटबॉल के बारे में कोई ट्रिविया। एक है वैसे मेरे पास इंडियन फुटबॉल से रिलेटेड। यहाँ पर भाटिया जी जिन पर लगातार प्रेशर बन रहे हैं <laughs> Commentary बॉक्स से, उनको अब बल्ला चलाने पे फोर्स किया गया है, लेकिन उन्होंने एक मिड विकेट की दिशा में खेला डाउन द ग्राउंड शॉट, उस पर एक रन भी नहीं आया, सिंगल भी नहीं लिया उन्होंने। लास्ट बॉल भी खेलेंगे वो खुद ही, 18 गेंद पे 13 बना के खेल रहे हैं इस समय। और ये ओवर बहुत अच्छा जा रहा है मोहित शर्मा के लिए, पेस दे ही नहीं रहे हैं बिल्कुल, डेक हिट कर रहे हैं। और मोहित शर्मा की यही खास बात थी जब वो राइज भी कर रहे थे जिस टाइम पे, और जब उनका कमबैक हुआ है, जो बिल्कुल डिसीविंग स्लोअर वन है, आ, उनका जो रिलीज़ है वो कम्प्लीटली यूनिक है, हर कोई नहीं कर पा रहा है उसको ट्रेस, उसके चलते ही वो इतने सक्सेसफुल रहे हैं। यहाँ पर एक बार फिर स्लोअर वन, कोई भी पेस नहीं दिया इस बार, square of the wicket leg side पर खेला गया और दो रन के लिए भागे हैं, लेकिन क्या रन आउट हो गए। रिद्धिमान साहा ने विकेट्स हिट कर दिए हैं, थ्रो उन, उन तक पहुंचा था और ओवर भी खत्म हो गया है।
एनीवे ओवर भी खत्म हो गया है, बीसवां ओवर।
तो या तो एक रन मिलेगा, रन आउट होएगा, या दो रन मिलेंगे, यही होगा यहाँ
या तो दो मिलेगा।
मैं आपको दिखाना चाहता था कि Prabhsimran Singh इम्पैक्ट प्लेयर जब आया हरप्रीत भाटिया तो बाहर किए गए हैं।
पर। Okay, wicket keeper Jitesh Sharma है, नहीं वो भी विकेट कीपर है ना।
wicket keeper Jitesh Sharma भी तो है।
हम्म
हाँ Jitesh Sharma है आपका विकेट कीपर। और रन आउट हुए हैं क्या?
बेल्स ऑफ हो गई हैं, हल्का नहीं, हल्का इन है ना,
आउट लग रहा है, आउट लग रहा है।
नहीं इन हो गए,
इन नहीं है, लाइन पे। It's on the line, it's on the line.
एक एंगल से तो हल्का सा इन लग रहा है।
एक एंगल से अंदर लग रहा है, दूसरे एंगल से बाहर है
हाँ, एक एंगल से हल्का सा इन लग रहा है,
मुझे दोनों एंगल्स, आप इधर वाले को कह रहे हैं कि इन लग रहा है?
जी।
नहीं, मुझे
तो आउट होगा फिर,
अरे दे दो आउट, क्या ही होगा, दे
दोनों पे आउट लग रहा है।
आउट।
दिया।
आउट है। Thank you, good night.
तो 142 ऑल out, all out.
एक सौ बयालीस, one forty two, yes.
Last ball पर आखिरी विकेट का पतन और ऑल आउट हो चुका है यहाँ पर।
Kings eleven Punjab.
तो हम आपको लेके चलते हैं बल्लेबाजों की तरफ कि आज के दिन किस बल्लेबाज ने कितने रन बनाए। तो <clears throat> ओपनिंग करने के लिए आए थे Sam Curran और Prabhsimran Singh. 19 गेंदों में 20 रन किए Sam Curran ने, दो चौके कोई छक्का नहीं, 105 का स्ट्राइक रेट था उनका।
जी 105 का स्ट्राइक रेट और कुछ खास इम्पैक्ट नहीं कर पाए।
जी।
उसके बाद Prabhsimran Singh, उन्होंने इन्होंने अच्छा खेला, इक्कीस गेंद पर पैंतीस बनाए, तीन छक्के तीन चौके, गुड इनिंग्स।
इन्होंने अच्छा खेला आज। जी।
और सबसे हाईएस्ट स्ट्राइक रेट नहीं, Harpreet Brar का ज़्यादा है। सेकंड हाईएस्ट स्ट्राइक रेट रहा पूरी इनिंग्स में इनका एक सौ छियासठ दशमलव छः सात।
छः सड़सठ सड़सठ सड़सठ।
सड़सठ नहीं बोल सकते क्योंकि पॉइंट के बाद आया है <laughs> लेकिन हम बोल लेंगे, कोई बात नहीं।
अरे चला लो यार काम इतने में।
Rilee Rossouw, इनसे Rilee Rossouw से बहुत उम्मीदें हैं, लेकिन कुछ कर नहीं पाया आज भी। एलबीडब्ल्यू हो गए नूर अहमद की गेंदबाजी पर, सात बॉल पे नौ रन बनाए इन्होंने, दो चौकों की मदद से। एक सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच सात का स्ट्राइक रेट रहा इनका। Jitesh Sharma बोल्ड हुए, साई किशोर ने इन्हें बोल्ड किया, तेरह रन बनाए बारह गेंदों पे। आ, किस किस का अब वर्णन किया जाए। Liam Livingstone इतनी बड़ी पेडिग्री के साथ आते हैं, इतने बड़े नाम के साथ आईपीएल में पिछले साल कुछ इनिंग्स अच्छी भी खेली थी, लेकिन इस बार अभी तक कुछ किया नहीं है। इस बार फिर छः रन बनाए सिर्फ नौ गेंदों पर, गेंदें भी वेस्ट करी।
जी।
उसके अलावा Shashank Singh आज ये ये खिलाड़ी भी कुछ नहीं कर पाया, लेकिन गलती इनकी नहीं है क्योंकि हर बार हर मैच में दो अनकैप्ड प्लेयर नहीं खेल सकते आपके लिए।
हर मैच में कैसे चलेगा आदमी यार, कैसे हर मैच में रन बनाएगा?
आपके जो बड़े बड़े खिलाड़ी हैं जिनको आपने भारी पैसे में खरीदा है,
Sam Curran को आपने 18 करोड़ में खरीदा है तो उनसे आप उम्मीद कीजिए ना कि ये रन बनाए।
Liam लिविंगस्टन, Rilee Rossouw, ये लोग हैं प्लेयर, ये लोग क्या कर रहे हैं?
हाँ, जिनको आपने 20-20 30-30 लाख में खरीदा है उनसे आप उम्मीद करते हैं कि मैच जिताए।
हर, हर बार शशांक और आशुतोष थोड़ी खेलेंगे, हर बार नहीं हो सकता है ये।
जी।
और आज वही दिन था कि नहीं चल पाए दोनों, उनका काम है भी नहीं हर मैच में चलना।
हाँ हाँ।
तो आज शशांक भी आठ रन बनाकर वापस गए, साई किशोर से कॉटन बोल्ड हुए वो बारह गेंदों पे। उनका भी strike rate similar to Liam Livingstone रहा। Ashutosh Sharma ये भी साई किशोर के शिकार बने, मोहित शर्मा ने इनका कैच पकड़ा, तीन रन बना पाए सिर्फ आठ गेंदों पे, बहुत कम स्ट्राइक रेट। रन आउट हुए Harpreet Bhatia काफ़ी लेट ऑन, और Harpreet Brar, इन्होंने जो एक्सेलरेशन दिया ना बारह गेंदों पे उनतीस, उसके चलते ही ये 140 तक पहुंच पाया है जो अभी तक की पारी है पंजाब की। एक रन का टारगेट मिलेगा क्योंकि एक सौ बयालीस बन बन गए थे by the end of twenty overs.
जी।
और Harshal Patel वो एक बॉल खेली उन्होंने, उसी पे आउट हो गए। बड़ा बड़ा शॉट खेलने की फिराक में थे लेकिन कोई भी रन नहीं मिला उनको।
हाँ, तेज निकल रहे थे।
हाँ, तो Kagiso Rabada उन्होंने एक गेंद खेली, एक सिंगल लिया। उन्होंने कोशिश की हरप्रीत को आ, गेम में लाने की कि आप मारिए, आपको लाया गया है as an impact player mister Bhatia, तो आप खटिया खड़ी करें थोड़ी दूसरी टीम की, लेकिन लेकिन <laughs> उनसे कुछ हो नहीं पाया खास।
हाँ, खुद खटिए पे लेट गए वो।
और ये था बैटिंग का लेखा जोखा। आपको एक बार बॉलिंग दिखा देते हैं।
अजमतुल्ला उमरजाई, इन्होंने दो ओवर कराए, तेरह रन तेरह रन पड़े इन पर, छः दशमलव पाँच का इकोनॉमी रहा इनका।
शून्य।
संदीप वैरियर ने एक ओवर कराए, इक्कीस रन पड़े उनको, उसके बाद गेंदबाजी दी ही नहीं गई कि आप रहने दीजिए। मोहित शर्मा चार ओवर बत्तीस रन सिर्फ, दो विकेट लिए इन्होंने, शानदार गेंदबाजी और फाइनल ओवर तो क्या ही कमाल डाला, कोई रन नहीं दिया है।
जी, रन ही नहीं नहीं दिए भाई साहब।
और राशिद खान ये भी शानदार, चार ओवर पंद्रह रन सिर्फ, पूरा बांध दिया इनिंग्स को। ये एक खिलाड़ी जो इम्पैक्ट होता है ना कि एक खिलाड़ी के चार ओवर इसने आपके ऑलमोस्ट एलिमिनेट कर दिया ऑपोजिशन को, फोर्स कर दिया दूसरे प्लेयर्स पर चांस लेने के लिए, जिसके चलते विकेट्स लगातार गिरते रहे।
जी।
आप बात करें उसके बाद नूर अहमद की, राशिद खान के हम वतन, उन्होंने भी बहुत बढ़िया गेंदबाजी करी जी।
मेरा भाई <laughs> मेरा भाई मेरा भाई नूर अहमद मेरे जैसा बॉलिंग करता है मेरा भाई, तुमने देखा?
मेरा बाय हाँ, और फिगर्स भी सिमिलर, विकेट एक ज़्यादा ही मिला उनको, पाँच की इकोनॉमी, बीस रन खाए अपने चार ओवर में, शानदार परफॉर्मेंस।
हाँ जी।
साई किशोर, इन्होंने करा आज बैटिंग लाइनअप को पंजाब के तहस नहस, चार ओवर में चार विकेट, तैंतीस रन दिए इन्होंने, आठ दशमलव दो पाँच का इकोनॉमी। शाहरुख खान एक करवाया इन्होंने ओवर, उसमें सात रन पड़े और कोई विकेट इनको नहीं मिला। तो ये था लेखा जोखा अभी तक फर्स्ट इनिंग्स का। राज, क्या एक्सपेक्टेशंस है आपकी?
जी
और पहले तो ये बताया आप सपोर्ट किसको कर रहे थे आज?
यार आज ये बात हुई नहीं कि सपोर्ट कौन किसको कर रहा है।
अच्छा, ये आज चर्चा नहीं हुई है इस बारे में।
नहीं, क्योंकि हम दूसरे मैच में बिजी थे जो दिन वाला मैच था, तो उस चक्कर में इस मैच पे हमने स्टार्टिंग में थोड़ा कम ध्यान दिया।
ओ, तो क्या दोनों मैच स्ट्रीम किए गए हैं आज?
जी नहीं, एक मैच स्ट्रीम किया गया है, लेकिन उस मैच भी वो मैच चल ही रहा था जिस टाइम हम लाइव आए थे, क्लैश कर गए थे आपस में दोनों की टाइमिंग।
तो लेकिन चर्चा चर्चा चलती रहे। हाँ, क्योंकि हाँ, यस यस यस, हाँ हाँ हाँ, ओवरलैप कर गया।
तो और आपने देखा हुआ क्या, एक एक रन से हारी तो ठीक है, लेकिन जब बॉलिंग करने आए थे मिच, मिचेल स्टार्क, बल्लेबाजी पे थे कर्ण शर्मा, एक ओवर में बीस से ऊपर रन चाहिए था।
हाँ, एक रन से लास्ट में। हाँ हाँ जी, हाँ हाँ
आप अगर मैं कहूँ कि मिचेल स्टार्क सामने गेंदबाजी पे है और कर्ण शर्मा बल्लेबाजी पे, आप क्या कहेंगे? अरे जीत गई के क्या यार, कोई मतलब मैच ही नहीं है ये।
हाँ हाँ,
लेकिन भाई साहब ने तीन छक्के लगा दिए मिचेल स्टार्क को।
शानदार था, मैच बना दिया एक,
अरे मैच जीत सकती थी अगर वो कॉटन बोल्ट नहीं होते तो।
मतलब एटलीस्ट सुपर ओवर तक तो जा ही सकता था, एक सिंगल और चाहिए था बस, और उसी के चलते यहाँ पर जो जीत मिली।
यस,
लेकिन अपना पसीना पोंछ लिया होगा गौतम गंभीर ने कि यहाँ पर आए
बच गए, बच गए, इस टीम से नहीं हारना भैया।
नहीं, फैंस आग लगा देते उनके तो पक्के लाइवर है।
अरे और गौतम गंभीर खुद तोड़ते, खास तौर मिचेल स्टार्क को ले जाते, बेटा तू चलिए एक बार, हाँ कोने में आ, तू हारा भी किस टीम से?
हाँ, वो इतना पैसा जो लेके आए हैं ना, जरा कोने में आ जाइए, <laughs> बच गए।
आरसीबी से। <laughs>
लेकिन मैचेस इंटरेस्टिंग हुए हैं, पर इसका खामियाजा कितना ज़्यादा भुगतना पड़ा है अभी आ, आ, इनको, क्या कहते हैं, आरसीबी को। क्लोज जाके भी जीत नहीं रहे हैं, उसके चलते इनका अगर हम पॉइंट्स टेबल में पोजीशन देखें तो अभी लास्ट पे लैंग्वेज कर रहे हैं, आठ मैचेस हो चुके हैं इनके। आठ मैचेस के बाद आप सिर्फ दो पॉइंट के साथ हैं, एक जीत और सात हार, आपका सीजन तो यहीं ख़त्म हो गया है। छः मैच है, छः के छः आप जीतते हैं, बारह चौदह पॉइंट बना सकते हैं आप अभी भी, लेकिन क्या सारे जीत पाएंगे, बात यह है।
सारे जीतना तो मतलब किसी भी टीम के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है।
और ऐसा किया भी नहीं है ना आरसीबी ने कभी कि मतलब अपने ऊपर बिलीफ भी नहीं होगा इस तरह का कि ऐसा कुछ कर देंगे।
हम्म। भाई जैसा जैसी वो टीम है ना, यहाँ से ना आने वाले एक दो मैच और जीत जाना वही काफ़ी होगा। <laughs> हर मैच जीतने जाओगे तो को, कोई भी नहीं जीतेगा। और यहाँ पे चलिए बात करते हैं इस मुकाबले की परितोष भाई।
यार जो ये आ, virat kohli का विकेट था जिसके ऊपर काफ़ी क्वेश्चन मार्क्स हो रहा है।
जी यार अनफॉर्चुनेटली मैंने अभी तक वो देखा नहीं, मैंने मिस कर गया वो।
अच्छा, virat kohli काफ़ी गुस्से में थे।
हाँ अनफॉर्चुनेटली मैंने देखा नहीं यार, वो देखूंगा मैं, लेकिन हाइलाइट्स में एक बार मैं देखूंगा कि क्या हुआ था।
हम्म फिर उसके बाद बात करते हैं।
जी।
और क्योंकि I think हुआ क्या है ना कि वो शायद बीमर फेंकी गई थी, फुल टॉस थी, तो virat kohli ने इस तरह से खेला कुछ, उन्होंने बोला वेस्ट लाइन के ऊपर खेला है मैंने, और कॉट एंड बोल्ड हुए थे वो, नीतीश राणा थे, नहीं हर्षित, हर्षित नाम है शायद उनका, हाँ।
हाँ। हम्म। हर्षित राणा नाम है।
तो उन्होंने रिव्यू भी लिया और रिव्यू के बाद भी आउट दिया गया। फाफ डुप्लेसी और virat kohli दोनों ही बहुत चक्के थे। ये देखिए आ, हमें अभी स्क्रीन पे दिख रहा है और डिप कर रहा है और स्टेप आउट भी कर गए थे ना, बात यह है
नहीं यार नो बॉल नहीं है, सॉरी ये नो बॉल नहीं था। हाँ ये नो बॉल नहीं है, virat kohli गुस्सा है लेकिन ठीक है, लेकिन ये नो बॉल नहीं थे।
क्योंकि वो आगे बढ़कर खेला था, उन्हें लग रहा
हाँ नो बॉल नहीं था, ये साफ दिख रहा नो बॉल नहीं है भाई।
उन उन्होंने जिस तरह से खेला उन्हें लगा कि नो बॉल है, लेकिन आपने ये नहीं देखा कि आप आगे, हाँ।
हाँ गुस्से में थे, आगे थे, आपने बल्ला भी आगे रखा हुआ था, तो वो बॉल डिप करके नीचे ही आती वो, नहीं नो बॉल नहीं थी ये।
लेकिन बात पता है क्या है, जो ट्रेजेक्ट्री ये दिखाता है ना डिजिटली, उससे वो बिल्कुल अप्रोप्रिएट रेप्लिकेशन नहीं नहीं होता है, और उसमें काफ़ी ज़्यादा डिप करती हुई दिख रही है, जैसे क्योंकि स्टेप आउट, आप जितना स्टेप आउट करेंगे ना उतना आप उस टेक्नोलॉजी को मौका दे रहे हैं गैस करने का।
हाँ हंड्रेड परसेंट सही नहीं हो सकता वो जो हम, हाँ। जी।
अगर पीछे खेलते हैं तो दिख जाता है कि बॉल ऑलरेडी पीछे इतनी हाइट पे है तो बहुत ज़्यादा डिप नहीं।
हम्म।
अब आप बढ़ गए एक मीटर आगे तो ऑब्वियसली अब उसको आ, मौका मिल जाएगा ये दिखाने का कि डिप तो कर रही थी बॉल, तो इतना ज़्यादा डिप कर सकती है तो नहीं है नो बॉल।
हम्म। वही
और अभी यहाँ पर खैर वो मैच तो इंटरेस्टिंग रहा, लेकिन आज मौका है जीटी के पास अपने सीज़न को एक बार फिर आ, आ, तेज़ रफ्तार पकड़वाने का, क्योंकि यहाँ से अगर जीतते हैं तो आठ पॉइंट सिक्योर करेंगे।
ऊपर आने का। और परितोष भाई सबसे खराब रन रेट है इनका जीटी का।
और अपने यस जो मैच हारे थे ना ये, तो हम बात भी कर रहे थे कि यहाँ से बहुत डिफिकल्ट होगा क्वालिफिकेशन।
<laughs> हम्म।
आज मौका है, रन्स कम है, अगर तेज़ी से रन्स करते हैं मान लीजिए जल्दी ख़त्म करते हैं तो नेट रन रेट भी बेटर कर पाएंगे अपना।
थोड़ा अच्छा होगा, कम से कम ये लखनऊ से तो अच्छा कर लेंगे।
लखनऊ से नहीं कर पाएंगे, मुंबई से अच्छा, हाँ लखनऊ से तो बहुत, लखनऊ हाँ पॉइंट में इक्वल आ जाएंगे, लेकिन मुंबई से ऊपर आ जाएंगे एटलीस्ट पॉइंट्स के साथ, क्योंकि एक मैच ज़्यादा भले ही हो जाएगा उनका, लेकिन पॉइंट्स उनके हो जाएंगे, पॉइंट ज़्यादा हो जाएंगे, आठ पॉइंट्स हो जाएंगे उनके, और मुंबई से ऊपर आके छठा पोजीशन पर पहुंच जाएंगे, मुंबई एक प्लेस नीचे आ जाएगा।
अरे सॉरी मुंबई, हाँ लखनऊ का तो जो पॉइंट में है, लखनऊ का तो प्लस में है। हाँ प्लस में लखनऊ तो ऊपर आएंगे यार।
तो उथल पुथल लगातार पॉइंट्स टेबल में बनी ही हुई है, हर मैच के साथ कुछ ना कुछ।
बनी हुई है। आज दिन में भी मतलब मुकाबला जो हुआ था उसमें केकेआर ऊपर आ गई और हैदराबाद नीचे आ गई।
अरे इवन के के आर अगर मान लीजिए, हाँ के के आर ऊपर आ गए, लेकिन अगर के के आर सोचिए वहाँ से हार जाती तो वो ख़तरनाक हो जाता, क्योंकि उसके बाद होता ये कि आरसीबी के चार पॉइंट हो जाते और पंजाब से इक्वल हो जाते ऑन पॉइंट्स। हालांकि नेट रन रेट काफ़ी बुरा है अभी, लेकिन एटलीस्ट उन पे ये एक दिमाग में होता कि पॉइंट्स में इक्वल आ गए हैं तो धीमे धीमे कवर कर सकते हैं शायद। इसके बाद तो कंधे और झुक गए होंगे जिस तरह से खासकर रिएक्शन था virat kohli का विकेट के बाद। आप लोग बताइए आपको क्या लगता है, और आ, मैं कमेंट्स पढ़ने की कोशिश करता हूँ तब तक। Fun, what do you think, it's KKR luck और आरसीबी बैड लक? मैं बोलूँगा ये आरसीबी का बैड लक नहीं, या आरसीबी का बैड अप्रोच है टुवर्ड्स द गेम. हर मैच में आप लगातार चोक कर रहे हैं तो उसमें कहीं ना कहीं आप बार बार लक को ब्लेम नहीं कर सकते। और जिस तरह से आप अप्रोच भी कर रहे हैं, virat kohli का फ्रस्ट्रेशन हमने देखा, तो इट्स नॉट वेरी गुड. और अनस्किल्ड क्रिकेट शॉट्स लिख रहे हैं कि जीटी ही हुई है ऑल आउट इम्पैक्ट प्लेयर लेके। हाँ शायद ये पहली टीम है जो इम्पैक्ट प्लेयर लेके ऑल आउट हुई है अभी इस सीज़न में।
आ, वो पंजाब पंजाबी तो हुई है।
पंजाब भी हुई थी ना? पंजाब नहीं, सॉरी सॉरी पंजाब तो हुई है, नहीं जीटी भी हुई है।
अच्छा जीटी भी हुई है जी, एक दिन तो वो भी हो गए थे ऑल आउट दिल्ली के against।
जीटी हाँ ये लिखना चाह रहा, yes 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 yes. उसी के चक्कर में तो इतना नेट रन रेट खराब हो गया जब नौ ओवर में चेज कर दिया था पूरा दिल्ली कैपिटल्स ने। सोफिया सुल्ताना लिख रहे हैं भैया अर्शदीप को बाहर कर दिया क्या? नहीं, अर्शदीप हैं वो एक्चुअली इम्पैक्ट प्लेयर के बाद भी आप सिर्फ दस ही विकेट खिला सकते हैं, इसलिए अर्शदीप से बैटिंग नहीं कराई गई क्योंकि Kagiso Rabada is a better batsman.
नहीं टीम में
Shaban Bhimani लिख रहे हैं वेरी नाइस Commentary, गुड आवाज़। ये सत्यम भाई के लिए लिखा है शायद, बट ओके हम ले लेंगे कॉम्प्लीमेंट।
thank you. हम भी ले लेते थोड़ा सा, अभी सत्यम भाई है नहीं तो हम ले लेते हैं।
<laughs> यूनिक कंटेंट लिविंगस्टन और शशांक का एसआर देखिए, देख चुका हूँ सर मैं, हमने बात कर ली इस बारे में, आपने शायद पहले ही कमेंट किया था तो अभी मैं पढ़ पा रहा हूँ, तो अभी आपका कमेंट ले लिया। महर्षि पटेल लिख रहे हैं टूर्नामेंट के टॉप रन स्कोरर्स और टॉप विकेट टेकर्स दिखाइए। रुक जाइए सर, अभी दिखा देते हैं, अभी के अभी दिखाते हैं आपको, रुकिए। ये लीजिए, अभी आपको टॉप बॉलर्स दिख रहे होंगे शायद, और एक बार आपको मैं टॉप बैट्समैन भी दिखा देता हूँ। ये लीजिए बैट्समैन, थोड़ी देर इसको ऐसे ही छोड़ देता हूँ मैं ताकि आप देख लें। virat कोहली टॉप पे हैं, यस।
किंग कोहली सबसे टॉप टॉप पे है।
379 रन्स के साथ टॉप पर। हालांकि दो मैचेस ज़्यादा खेले उन्होंने ट्रेविस हेड से, उनको एक मैच मिल गया, वो बराबर कर देंगे।
एक ही मैच में बराबर कर, सही में, और उसमें ही काफ़ी आगे निकल जाएंगे अगर सही चल, उनका बल्ला चल गया तो।
<laughs> रियान पराग ये भी पीछे नहीं है, सात ओवर में आ, सात ओवर बोल रहा हूँ, सात इनिंग्स में इन्होंने 318 रन बनाए। रोहित शर्मा भी नियर हैं, तो ये काफ़ी कॉम्पिटिटिव है जो देख के अच्छा लग रहा है। Sunil Narine, who would have thought कि ऑरेंज कैप की रेस में सुनील नारायण भी होंगे एक समय।
सही में सोचे पर्पल कैप ऑरेंज कैप दोनों मिल जाती है इनको, तो ये क्या करेंगे परितोष भाई?
<laughs> पहली बार होगा ना, वो होता था ना क्या player of the tournament type का एक अवार्ड भी, तो अभी शायद उतना इम्पैक्ट नहीं रहता उसका, लेकिन पहले क्या होता था ऑरेंज कैप पर्पल कैप के अलावा एक और अवार्ड भी मिलता था जिसका मतलब बेस्ट प्लेयर इस तरह का कुछ, वो अब शायद हाँ अब उतना क्रेज भी नहीं रह गया।
इनके लिए अलग से कैप बनेगा, गोल्डन कैप। हम्म हम्म हाँ पहले तो बहुत मिलते थे,
पहले हम लोग फॉलो भी करते थे, आपको याद है पेपर वेपर में भी आता था शुरुआत में कि हाँ कौन आगे है करके ऑरेंज पर्पल क्या, अब कोई ध्यान भी नहीं रखता है इतना, पता नहीं वो शायद क्रेज चला गया।
बहुत ज़्यादा। वो कौन आ गया है, ऑनलाइन सब कुछ हो गया अब कुछ,
हाँ प्रॉब्ली हम लोग तो बहुत फॉलो करते हैं हर दिन हाँ हाँ इंटरनेट उतना नहीं था, सही बात ये भी है।
तब इंटरनेट था नहीं इतना, तो सबको न्यूज़पेपर के माध्यम से ही पता चलता था कि कौन कहाँ पे है इस वक्त।
हम्म,
लेकिन अब आप, अब आपको पता करना है, गूगल कीजिए, आईपीएल की वेबसाइट पे आइए, आपको सब कुछ मिल जाएगा।
वरना आप स्ट्रीम पे हम हम दिखाई दे रहे हैं आपको अगर
और हम दिखा रहे हैं आपको, बिना बताए दिखा रहे हैं आपको, तो क्या चाहिए यहाँ से।
लीजिए बल्लेबाजी के लिए उतर रहा है जीटी और जो कप्तान शुभमन गिल हैं वो उतर रहे हैं, उनके विकेट कीपर रिद्धिमान साहा।
और उनके साथ है फिदाइन,
<laughs> क्या क्या बोला आपने?
अरे कामाकाजी,
कहाँ काजी,
ये भी वही है, अपनी टीम को लेके फर गया।
हाँ जी।
<laughs>
तो फिर ऑन स्ट्राइक हैं रिद्धिमान साहा और Sam Curran खुद गेंदबाजी की शुरुआत करेंगे क्या?
जी।
नहीं, Kagiso Rabada को दी गई है गेंद। तो आ, एक और बढ़िया contest between the bat and the ball हमें देखने मिलेगा यहाँ पर।
ऊपर ऊपर
गुजरात टाइटंस इस चेज की शुरुआत करेगा। 143 ये है टोटल रिक्वायर्ड जीतने के लिए।
बताए परितोष भाई, क्या लगता है कब तक?
कोशिश होनी चाहिए कि 15 ओवर तक ख़त्म कर दें, तब फायदा हो।
पंद्रह ओवर में डेढ़ सौ यानी दस की रन गति।
हाँ बन सकता है, इजी है।
हाँ बहुत इजी है, लेकिन वही है ना, जो गुजरात के मैचेस गए हैं तो वो कहेंगे भैया हम नहीं खेल रहे, हमको बस सिंपल सी जीत दे दो इस मैच में।
मतलब मैं ये भी नहीं बोल रहा प्रेशर लेने के लिए भी नहीं, लास्ट में अगर तेज खेलना हो तो खेल पाए। हाँ लेकिन यहाँ पे छः ओवर में तो एटलीस्ट ट्राई करना चाहिए कि जितनी जल्दी आप रन्स बना सके बनाएं।
जी
बाकी देखते हैं। और आपको अपने आ, आ, अगर हम अपने विन प्रेडिक्टर के ऊपर ध्यान आपका पहुंचाएं तो उस पर भी नब्बे प्रतिशत जीटी। ओ पहली ही गेंद बहुत ही बढ़िया गेंद, एक इन स्विंगर इनसाइड एज लिया रिद्धिमान साहा का और पीछे की दिशा में गई। वहां पर फील्डर उसे जब तक रोक पाया तब तक एक सिंगल चुरा लिया रिद्धिमान साहा ने। एक बिना किसी नुकसान है गुजरात टाइटंस। शुभमन गिल आज मौका है, समय लेकर आराम से अच्छे रन बना सकते हैं आज।
जी।
तो गेंदबाजी की शुरुआत की है Kagiso Rabada ने, सामने होंगे दाएं हाथ के बल्लेबाज शुभमन गिल ओवर की दूसरी गेंद पे। और आज टॉस जीता था पंजाब की टीम ने और उन्होंने किया था बल्लेबाजी करने का फैसला और बल्लेबाजी करते हुए उन्होंने 142 रन बनाए और गुजरात की टीम को दिया 143 रन का टारगेट। और आप लोग कमेंट में बताइएगा कि क्या लगता है आपको कौन सी टीम आज के दिन ये मुकाबला जीतने वाली है। अगर आपका जवाब होगा गुजरात तो मैं ये भी जानना चाहूँगा कि गुजरात कब तक जीत जाएगी आप लोगों के हिसाब से।
यस, शॉर्ट स्टोरी क्या लिख रहे हैं?
किसकी शॉर्ट शॉर्ट स्टोरी?
अच्छा, ओ ये शायद फुटबॉल के लिए बोल रहे हैं।
अच्छा
हाँ नहीं, वैसे तो अमन सिंह का था कमेंट वो, I don't think आप पूछ रहे थे। अगर आपका क्वेश्चन कुछ और है तो प्लीज़ उसे एक्सप्लेन करिए और तब उसके बारे में भी बात करेंगे।
जी, रोनाल्डो के पास कितने सोने वाले जूते हैं, <laughs> मेसी के पास कितने सोने सोने वाली बॉल है।
<laughs> गोल्डन बूट, हाँ ये सब तो खैर आपको गूगल पे मिल जाएगा, ये तो गूगल पे मिल जाएगा।
चलिए
मैं आपको एक इंटरेस्टिंग स्टोरी बताता हूँ। और इंडियन फुटबॉल खासकर क्योंकि मेनलैंड में इतना फॉलो नहीं किया जाता है, कोस्टल स्टेट्स काफ़ी फैनेटिक हैं फुटबॉल के। तो आई लीग का मैच था, तब तक आईएसएल नहीं होता था, आई लीग का मैच था और मैच था ईस्ट बंगाल वर्सेस मोहन बगान। लीजिए मोहन बगान, बात करते हैं इसके बारे में।
मोहन कौन? अच्छा, मोहन बागान।
चौथी मोहन बगान, हाँ
अच्छा,
अच्छा नाम नहीं पता क्या मोहन बगान का?
हाँ, तो अब वो एटी के मोहन बगान हो गया है जो वो ओरिजिनली जो that is the oldest club जो जानते हैं लोग, सबसे फेमस क्लब है वो इंडियन फुटबॉल का, दैट इज़ मोहन बगान।
हम्म हम्म।
तो आई लीग में होते थे ये क्लब्स, मोहन बगान, सालगोकार और ये सब, और इनको साइड सलगावकार और बहुत सारे और भी हैं, तो इनको हटा के आईएसएल शुरू किया था नए क्लब्स के साथ।
अलगाव कर
ये सारे क्लब मैं लगातार पढ़ रहा हूँ, वही फुटबॉल वाली ही बोल रहे हैं, यूनिक कंटेंट, तो वही बता रहे हैं आपको।
कमेंट्स देख लो यार।
और यहाँ पर हालांकि फुटबॉल आपको बता रहा था मैं, लेकिन साहा ने जो शॉट मारा है वो किसी किक से आ, कम नहीं है, पंच कर दिया इसको स्क्वायर ऑफ द विकेट और ख़तरनाक कवर ड्राइव, चार रन बटोर लेगी। स्ट्रेट बैट से खेला गया शॉट, पहला चौका इस इनिंग्स का, शानदार शुरुआत। पहले ओवर में रन्स तो आ गए हैं, Kagiso Rabada को भी स्पेयर नहीं कर रहे हैं। पॉइंट और कवर के बीच से खेला गया शॉट, बढ़िया शॉट।
तो जब तक यहाँ पे साहा होंगे तो पावर प्ले में ऐसी रन बनाएंगे वो, इसी काम के लिए।
आई थिंक गिल से भी यही एक्सपेक्टेशन है कि मतलब एटलीस्ट एक थोड़ा समय चाहिए, थोड़ा समय, लेकिन लास्ट ईयर तो अच्छा खेल रहे थे।
गिल यार, इनका पता स्ट्राइक रेट का हमेशा से मुद्दा रहा है आईपीएल में।
लास्ट ईयर कितना तेज खेले लास्ट में तो
लास्ट ईयर खेले थे, लेकिन जो जिस तरीके से बल्ले के बल्लेबाज हैं, हम इनसे चाहेंगे कि थोड़ा और तेज खेले वो।
चलिए यस,
अंतिम गेंद पे सिंगल आया, सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के हो जाएगा सात बिना किसी नुकसान के। एक दशम एक ओवर की समाप्ति के बाद कोलकाता में जब थे तब इनका स्ट्राइक रेट कम होता था, फिर बढ़ाया लेकिन लेकिन फिर कम हो गया।
फिर बढ़ाया इन्होंने लास्ट ईयर जब इतने क्रिटिसिज्म के बाद, इस साल लेकिन अभी तक ऐसा कुछ थोड़ा नहीं देखने मिला है, देखते हैं। खैर अभी बहुत टूर्नामेंट बचा हुआ है, हो सकता है लास्ट तक एक बार फिर रफ्तार पकड़ लें। जी अमन सिंह कमेंट देख रहे हैं, पारितोष भाई कहानी कहाँ गई? हाँ, आपके कमेंट ही ले रहे हैं, रुक तो जाइए।
अरे आ रही है कहानी आ रही है भाई।
<laughs>
अमन सिंह जी बहुत ज़्यादा तेज़ दिखाई दे रहे हैं आप।
हाँ जी, तो ये मैच था आई लीग का और सॉल्ट लेक स्टेडियम जो बहुत बड़ा स्टेडियम है, तब तक उसका रेनोवेशन भी नहीं हुआ था। तो जैसे पुराने आपने फुटबॉल ग्राउंड्स वगैरह पुराने देखे होंगे तो सीमेंटेड बेंचेस टाइप की होती है, उसी में बैठते हैं लोग, खड़े होते हैं, वैसे ही सीट्स नहीं थी ऐसे मॉडर्न।
जी। हम्म।
तो ये कुछ दस साल पहले करीब की बात है और वहाँ पे मैच होता है और ईस्ट बंगाल और मोहन बगान दोनों बंगाल के क्लब्स हैं। जब एक सिटी के क्लब्स आपस में मैच खेलते हैं तो उसे डर्बी कहते हैं और राइवलरी होती है बहुत खतरनाक।
डर्बी।
जिस तरह से यहाँ पे आईपीएल में बोलने लगे सिटी का तो मैनचेस्टर डर्बी होता है वो, है ना।
मैनचेस्टर यूनाइटेड मैनचेस्टर सिटी की होती है। हाँ ओके।
तो वैसे ही मैनचेस्टर और लिवरपूल क्योंकि आसपास हैं और बहुत दूर नहीं है तो वो भी डर्बी बोलते हैं।
हम्म। ये आपस में ही भिड़ते रहते हैं फुटबॉल वाले।
उनका क्लब वो सिस्टम ही वैसा है ना, क्योंकि क्लब्स क्लब फुटबॉल ज़्यादा प्रेवलेंट था तो उनकी राइवलरीज और लोकल फैन बेस इतना स्ट्रांग होता है, मतलब वहाँ तीन चार जनरेशन से एक ही टीम सपोर्ट कर रहे हैं लोग, उस तरह का है।
हम्म।
हाँ हाँ, और इसे कोलकाता में भी है कि अगर आप मतलब अगर आपका पोता होता किसी और टीम को सपोर्ट कर रहा है तो वहाँ पे मतलब लड़ाई वड़ाई हो जाती है कि अरे
<laughs> तू हमारा ही खून है तू।
हाँ।
<laughs>
तो वहाँ पे होता क्या है, बहुत फेमस स्टोरी है कोलकाता के बारे में कि जब टीम जीतती है ना तो द काइंड ऑफ फिश जो बिकती है उससे वो डिसाइड होता है कि अगर बंगाल जीतेगी, ईस्ट बंगाल जीतेगी मैच तो एक तरह की मछली बिकेगी और मोहन बगान जीतेगी तो एक तरह की मछली ज़्यादा बिकेगी।
हम्म।
तो वो रिप्रेजेंटेशन है कि इकोनॉमी में भी कितना फ़र्क पड़ता है इस सब चीज़, जहाँ पे लोकल राइवलरीज होती हैं। खैर, तो उस राइवलरी में हुआ क्या, ये सॉल्ट लेक स्टेडियम में मैच था। मोहम्मद नबी इंडिया के लेफ्ट बैक थे उस समय और वो मोहन बगान के लिए खेलते थे और आ, वो लेफ्ट बैक से रन ले रहे थे और आ, एकदम से क्या होता है, एक पत्थर आता है, आंख पे लगता है मोहम्मद नबी की आंख पे लगता है और खून निकलने लग जाता है।
हम्म।
हैं पत्थर, प्रॉपर पत्थर लगता है, खून निकलने लग जाता है।
पत्थर लगता है। हम्म।
उतने में क्या होता है कि दूसरे टीम को लगता है कि ये ड्रामा कर रहे हैं, गिर गए हैं शायद, वो अटैक करने आते हैं और उतने में फिर हाँ तो फिर लेकिन उनकी टीम उन्हें बचाने आती है, फिर पता चलता है कि बाहर से कुछ हुआ था और फिर उतनी देर में पूरा क्राउड वायलेंट हो जाता है और चीज़ें गिरने लगी हैं बाहर बाहर से।
हम्म। हाँ फुटबॉल में तो करते भी है लोग।
और होता क्या है कि थोड़ी देर स्टॉप किया जाता है गेम, लेकिन by the end of it all उसको अबैंडन करना पड़ा, इतना वायलेंस हो गया था वहाँ पे कि अगर इसको रोकेंगे नहीं मैच को तो यहाँ पर लड़ाई हो जाएगी और बहुत बड़ा रायट वायट हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
और ये फुटबॉल में इंडिया में है, ये इटली की बात नहीं हो रही है, ये इंग्लैंड की बात नहीं हो रही है जहाँ पे लोगों को लगता है कि बहुत पैशनेट है फैंस फुटबॉल को लेके। ये इंडिया में कोलकाता में हुआ है और बहुत रिसेंटली हुआ है, मैंने लाइव देखा है, अपने आंखों से देखा हुआ है, इसलिए बता पा रहा हूँ। तो ये एक छोटी सी स्टोरी आपके लिए, अगर आपको पसंद आई कि नहीं वो बताइएगा।
पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।
<laughs> लीजिए, तो आपको पसंद आया ना आया हो। रिद्धिमान साहा की बैटिंग अभी मुझे पसंद आ रही है, थोड़ा स्टेबल खेलते हुए दिख रहे हैं। इस बार स्लोअर वन रीड कर ली थी अर्शदीप की, बड़े शॉट के लिए जाना चाहते थे लेकिन स्क्वायर ऑफ द विकेट उसको पुल करने की कोशिश, एक सिंगल ही ले पाए।
हैं
हालांकि पाँच गेंद पे आठ रन बनाकर खेल रहे हैं रिद्धिमान साहा, वहीं गिल पाँच रन, पाँच गेंद पर दो रन बनाकर खेल रहे हैं। दस टोटल पहुंच गया है गुजरात टाइटंस का एक दशमलव चार ओवरों के बाद। अर्शदीप की गेंदबाजी इस ओवर में अभी तक अच्छी रही है और एक्सपेक्टेशन साहा से ये है कि थोड़ा तेज़ रन्स बनाएंगे, क्योंकि जीटी के पास एक अच्छा मौका है यहाँ पर पॉइंट्स और नेट रन रेट दोनों में ही इजाफा करने का। एक और सिंगल आता हुआ शुभमन गिल के लिए इस बार पॉइंट की दिशा में, वहाँ पर डीप में फील्डर आकर आगे आकर उसे फील्ड करेंगे, एक ही रन मिलेगा और इसी के साथ ग्यारह पहुंच जाएगा जीटी का टोटल। अमन सिंह लिख रहे हैं मोहन बगान इंडियाज़ ग्रेटेस्ट नाइनटीन इलेवन में अंग्रेज़ों, यस, एक को अंग्रेज़ किंग के सामने हराया था आ, नंगे पैर बिना पूरा बिना शूज़ के, हाँ इसीलिए फेमस है मोहन बगान।
नंगे पैर,
और वैसे तो आ, वो अंग्रेज़ किंग नहीं थे, वो <laughs> कोई किंग नहीं होता था उस टाइम पे, मतलब कि को हाँ मतलब जो वहाँ के आ, मतलब हवलदार भी नहीं, जैसे इंडिया का वॉइसर होता था, जैसे मैं एग्जैक्टली नाम बोल रहा हूँ, वो तो स्टोरी मेरे को अब रिवाइज करना पड़ेगा एग्जैक्टली जानने के लिए कि कौन था, उसका डेजिग्नेशन क्या था, लेकिन किंग नहीं थे, बट आपका मतलब सेंटिमेंट मैं समझ गया।
कोई मार्शल आर्ट चलता उस टाइम का, <laughs> हवलदार टाइप का अंग्रेज।
अर्जुन भाई मकवाना लिखते हैं, पारितोष एसआरएच को कैसे रेके आप बताओ, कैसे रोके लिख रहे हैं क्या आप? रोकने का कुछ प्लान नहीं हो सकता, आप एक ही चीज़ कर सकते हैं कि कोशिश ये करें कि पहले इनिंग में बैटिंग करके ज़्यादा रन्स बनाएं, उनको पहली बैटिंग करने का मौका ना दें, क्योंकि पहली बैटिंग करने में वो फ्री माइंड से खेलते हैं और ट्रेविस हेड एसआरएच को।
किनको किनको क्या पूछा क्वेश्चन?
अर्जुन भाई मकवाना लिख रहे हैं कि पारितोष एसआरएच को कैसे रोके आप बताओ।
भाई एसआरएच जैसी टीम को अगर रोकना है ना तो आपकी बॉलिंग होनी चाहिए स्ट्रांग, बहुत ज़्यादा।
<laughs> बॉलिंग स्ट्रांग और पहले बैटिंग कर लो, उनको फ्री माइंड दो ही मत कि आप तीन सौ के सोच के खेले बैटिंग।
हाँ जो भी है, क्योंकि हाँ अगर जैसे आरसीबी की बॉलिंग है, मैं कहूँगा पंजाब की भी जैसी बॉलिंग है, इनको तो भाई भूसा भर देंगे वो, ऐसे ऐसे बल्लेबाज हैं उनके। अगर उनको जीतना, किसी भी टीम को उनके सामने जीतना है तो गेंदबाजी आपको अच्छी करनी पड़ेगी।
अनस्किल क्रिकेट शॉट्स लिख रहे हैं, अभी लास्ट ईयर केरला ब्लास्टर्स ने लास्ट में ग्राउंड छोड़ दिया था जब, यस, लेकिन वो डिफरेंट था, वॉयलेंस नहीं था वो, तो खैर प्रोटेस्ट का तरीका था उनका, क्योंकि उन्हें लगा हाँ <laughs> ग्राउंड नहीं, ये गलत किए, ये गलत किए।
ग्राउंड नहीं छोड़ना चाहिए था परितोष जी, ये खेल के हिसाब से ठीक नहीं है, ग्राउंड नहीं छोड़ना चाहिए था, मैदान छोड़ के भाग गए आप।
<laughs>
<laughs> कैसे?
मैं तो नहीं भागा वैसे, बट <laughs> टीम भाग गई थी केरला ब्लास्टर्स।
<laughs> वही खेलना के लिए।
खैर गैंगस्टर बॉस बगान या बगान, बगान सर, बगान, मोहन बगान, ठीक है।
और जीटी अभी बहुत आराम आराम से टारगेट की तरफ बढ़ते हुए, कुछ अर्जेंसी नहीं दिख रही है अप्रोच में अभी तक तो। उन्हें जो मैं बोल रहा था पंद्रह ओवर वाला वो अप्रोच तो नहीं है ये।
मैंने कहा ना कि इनका यही होगा कि भाई जीत मिल जाए कैसे भी, अब नहीं हारना चाहते।
जीत मिल जाए, <laughs> रन रेट देख लेंगे, रेट रन रेट देख लेंगे।
हाँ, रन रेट इतना खराब हो गया कि इनको सही करने के बारे में सोच भी नहीं रहेंगे रहेंगे होंगे। क्या ही बोल रहा हूँ मैं।
हम्म
ओवर की अगली गेंद और चौका लगा दिया यहाँ पे रबाडा को शुभमन गिल ने। क्या कमाल का शॉट, छोटी बॉल थी उसको खेल दिया डीप मिड विकेट के ओर, पिकअप शॉट ये। स्कोर बढ़ के हो जाएगा सत्रह बिना किसी नुकसान के दो दशमलव चार ओवर की समाप्ति के बाद। शुभमन गिल आठ गेंदों पे सात रन और रिद्धिमान साहा आठ गेंदों पे दस रन। दोनों बल्लेबाज एक तरीके की बल्लेबाजी करते हुए और कोई भी मतलब चांस लेते हुए दिखाई नहीं दे, दे रहे।
हम्म
उनके मन में बिल्कुल भी नहीं कि तेज गति से रन बनाओ। दाएं हाथ से ओवर द विकेट, यहाँ पे शुभमन गिल का बल्ला फिर से बोला है, गेंद जाएगी डीप मिड विकेट पे चौके के लिए। फुल लेंथ की बॉल थी स्टंप्स की लाइन में जिसको फ्लिक किया था और गेंद सीधे चली गई सीमा रेखा के बाहर। स्कोर बढ़ के हो जाएगा इक्कीस बगैर नुकसान दो दशमलव पांच ओवर की समाप्ति के बाद।
हम्म
रबाडा का एक बेहतरीन ओवर चल रहा था लेकिन दो बॉल पे दो चौके लगा करके शुभमन गिल ने बोला कि इतना भी अच्छा नहीं जाने दूंगा मैं। ओवर की अंतिम गेंद, कोई रन नहीं, स्कोर अभी भी इक्कीस बिना किसी नुकसान तीन ओवर की समाप्ति के बाद। नौ रन आए रबाडा के इस ओवर से। ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी, बल्ले का किनारा छूती हुई गई गई थी, तो यहाँ पे भाग्यशाली रहे शुभमन गिल की उनके बल्ले पे बॉल नहीं लगी। दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आज के दिन आप किस टीम को सपोर्ट करेंगे। अभी भी पंजाब की टीम पीछे नहीं है, यहाँ से अगर विकेट ले लेती है तो मैच में वापसी आ जाएंगे वो, तो ये मत सोचिएगा कि गुजरात इजीली जीत जाएगी इस मुकाबले को। अभी मैच में बहुत कुछ बाकी है।
हम्म मैच में बहुत कुछ बाकी है। और अमन सिंह जी, जो आपका कमेंट है वो उसमें मैं श्योर नहीं हूँ कि जॉर्ज फिफ्थ ही आए थे इंग्लैंड से। ये मुझे पता है कि ईस्ट यॉर्कशायर की टीम थी जिसको हराया था मोहन बगान ने। अमोर एकोदश, एकोदश मतलब अ, अमर को क्या बोलते हैं, अमर को बोलेंगे इमॉर्टल इलेवन, एकादश मतलब इलेवन इनको नाम दिया गया था जो जिन ग्यारह प्लेयर्स ने उस टीम को हराया था।
इमॉर्टल इलेवन।
ईस्ट यॉर्कशायर की टीम थी वो। और इस किंग के प्रेजेंस के बारे में मैं श्योर नहीं हूँ। अगर आपको इतना परफेक्ट पता है तो मैं आप पर बिलीव करने को तैयार हूँ कि <laughs> आपको ज़्यादा अच्छा पता हो सकता है, मुझे नहीं पता, but I am not sure कि जॉर्ज फिफ्थ के सामने हराया था। मुझे ये पता, पक्का पता है कि ईस्ट यॉर्कशायर की टीम थी और नंगे पैर हराया था और इमॉर्टल हो गए थे वो लोग, क्योंकि आ, क्यों क्या होता था कि जैसे वेस्ट इंडीज़ की स्टोरी आती है ना कि इंग्लैंड को हराया और मतलब उनको आंखों में आंखें डाल के हरा के फिर वो क्योंकि नीचे समझते थे आ, अपने से छोटा समझते थे इन खिलाड़ियों को वो लोग, तो एक खाली स्पोर्ट से बढ़कर हो गया था ये इवेंट, वैसा ही कुछ इवेंट था।
हम्म हाँ हाँ समझ गया। इज्जत इज्जत पे बात आ गई थी, इज्जत पे नहीं हमला करना।
हाँ, तो उस तरह का इवेंट है, उस तरह का इवेंट था ये हिस्ट्री में। तो अमन सिंह जी अगर आपको पता है तो बिल्कुल मैं आपकी बात सर आंखों पर रखने को तैयार हूँ। <laughs> अर्जुन भाई मकवान लिख रहे हैं G T C S K R R किसकी बॉलिंग को एस आर एच रोक सकती है? हम्म जी टी नहीं,
G T C S K R R, G T तो नहीं कर सकती। हाँ भाई मैं बताऊं, सी एस के, सी एस के के पास अच्छी बॉलिंग है।
राजस्थान राजस्थान कर सकता है, सी एस के भी कर सकती है। सी एस के की बॉलिंग इस बार मतलब बहुत टाइम बाद ऐसा लग रहा है कि सी एस के के पास एक प्रॉपर बॉलिंग आउटफिट है।
हम्म तो अगर हैदराबाद की टीम के तूफान को कोई रोक सकता है तो वो सीएसके की बॉलिंग हो सकती है।
हम्म even Rajasthan Rajasthan has a good bowling.
हालांकि एक ट्रेंट बोल्ट है आपके पास। ओवर की अगली गेंद, छोटी गेंद, उसको पुल किया, गेंद जाएगी डीप स्क्वायर लेग पे, खिलाड़ी पीछे आ जाएंगे, डाइव लगा करके Kagiso Rabada.
Yuzvendra
तब तक बल्लेबाजों ने दो रन पूरे किए, स्कोर बढ़ के हो जाएगा पच्चीस बगैर नुकसान के। युजवेंद्र चहल <clears throat> है, लेकिन चहल ऐसे गेंदबाज हैं जिसके सामने आपको लगे कि नहीं यार ये डर लगता है, वो सब बल्लेबाज जाते हैं उनको मारने के लिए और उस चक्कर में विकेट गंवा देते हैं।
रीड नहीं कर पाते ना।
हाँ लेकिन सीएसके के पास सही में अच्छे गेंदबाज है यार, मुस्तफिजुर रहमान, मथीसा पथिराना,
आदि आदि इत्यादि आए कमेंट कर रहे हैं इमॉर्टल को हिंदी में बोलो।
अमर
अमर अमर बता दिया था आदि जी,
अमर अकबर एंथनी वाला अमर नहीं, अमर।
अमोर इसीलिए अमोर है उसका बंगाली में।
और यहाँ पे छोटी गेंद पुल किया, आउट हो जाएंगे।
आउट, पहला विकेट गिर चुका है यहाँ पर। तीन दशमलव चार ओवर के बाद पहले विकेट का पतन और पंजाब अपने आप को वापस इस गेम में आता हुआ देख रहे हैं। यहाँ से बड़े सेलिब्रेशंस प्लेयर्स के लिए नहीं फैंस के लिए भी, और लोकल सपोर्ट बर्स्ट हो गया है यहाँ पर। रिद्धिमान साहा जिनसे एक्सपेक्टेशंस थी कि तेईस रन करेंगे, उन्होंने अपना विकेट एक केयरलेस शॉट खेलते हुए सीधा शॉर्ट मिड विकेट पे फील्डर मौजूद थे, I think this is Ashutosh, उनको पकड़ा दिया है।
Ashutosh
और अर्शदीप जिनकी बात हो रही थी बैटिंग के मुकाब बैटिंग के लिए, उन्होंने आज बॉल से इम्पैक्ट कर दिया है। दूसरी इनिंग में पहला विकेट गिरता हुआ जीटी का, पच्चीस पर एक है गुजरात टाइटंस। श्रेयांश शर्मा, कामकाजी शाह आज भी नहीं चले।
आज भी खुद ही फट गए हो <laughs> अकेले फट गए वो।
<laughs>
तीन दशमलव चार ओवर की गेंदबाजी के बाद पच्चीस एक विकेट के नुकसान पर गुजरात की टीम का स्कोर। यहां से अगर गुजरात को जीतना है तो सात दशमलव दो दो की इकॉनमी से रन बनाने होंगे, रिक्वायर्ड रन गति इतनी है और करंट है इस समय छः दशमलव आठ दो की, तो ज़्यादा फर्क नहीं है।
हम्म हम्म
एक शुरुआत तो काफ़ी धीमी है, एक विकेट भी आ गया, तो यहाँ से गुजरात की टीम फंस सकती है अगर एक और विकेट आ जाता है तो। मतलब आपके सामने छोटा टारगेट था, इसका मतलब ये नहीं कि आप इतना इजी खेलोगे गेम को।
ज़्यादा आप लाइटली भी नहीं ले सकते यहाँ से थोड़ा।
जी
अब ये शायद एक वार्निंग साइन है गुजरात के लिए कि आप अवेयर हो जाए, इजी है चेज, लेकिन इतना भी इजी नहीं होने वाला है।
हम्म नहीं है।
हालांकि यहाँ पे साई सुदर्शन ने पहली गेंद पे ही चौका लगा दिया है। बाएं हाथ से ओवर द विकेट गेंद थी, उसको कट किया था, गेंद सीधे गई थी डीप बैकवर्ड पॉइंट बाउंड्री की ओर। कमाल का शॉट, गैप तलाश लिया पहली बॉल पे ही।
तो चार रन आ गए हैं पहली गेंद पर और अर्शदीप को भी आ, उनके सुदर्शन की पहली गेंद जो उन्होंने खेली और इम्पैक्ट प्लेयर की तरह इनको लाया गया था पिछली इनिंग में आखिरी ओवर से पहले कि वार्म अप कर लीजिए, थोड़ा फील्ड वील्ड देख लीजिए, अवेयर हो जाए सराउंडिंग से।
इस ओवर की नहीं, उनकी साई सुदर्शन की पहली गेंद जी।
और उसके बाद अब चार रन इन्होंने स्कोर कर दिए पहले ही आते ही।
ओवर की अब पहली गेंद को लेकर चलेंगे, क्योंकि अंतिम गेंद, माफ कीजिएगा, अंतिम गेंद को लेकर चलेंगे Arshdeep Singh, सामने बाएं हाथ के बल्लेबाज। बल्ले का मोटा भारी किनारा स्लिप के खिलाड़ी पकड़ेंगे टप्पे के बाद गेंद को, और यहाँ पे ओवर थ्रो का रन मिल सकता है, लेकिन नहीं भागे बल्लेबाज। स्कोर अभी भी उनतीस एक विकेट के नुकसान पे चार ओवर की समाप्ति के बाद। यहाँ से छियानवे गेंदों पे 114 रनों की आवश्यकता है गुजरात को ये मुकाबला जीतने के लिए। परितोष भाई, अमन जी का कमेंट आ गया आपके लिए, पढ़ लीजिए अब।
हाँ जी परितोष भाई, आपको 2014 टी ट्वेंटी विश्व cup Australia versus West Indies match याद है जब ऑसी प्लेयर ने नस्लवादी टिप्पणी कर दी थी विंडीज़ के ऊपर और वो मैच डैरेन सैमी कप्तानी विंडीज़ मोहन बगान टाई। आ, जी हाँ, मतलब आ, ये तो खैर फिर भी काफ़ी मॉडर्न आप टाइम्स की बात कर रहे हैं। जब जिस तरह की टाइम में वो गेम्स हुए थे, जो मोहन बगान वाला गेम है उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ था जो, और वेस्ट इंडीज़ की जो अर्ली टीम थी जब डोमिनेंट थी, जब दो वर्ल्ड कप लगातार जीते, वनडे इंटरनेशनल्स जब शुरू हुए थे, उस समय की जो टीम थी उन्होंने जब लगातार वर्ल्ड क्रिकेट डोमिनेट किया, वो जिस तरह की कहानियाँ बताते हैं वो एक अलग टाइम था। उस समय तो ज़्यादा मतलब जो ये टिप्पणियाँ होती थी नस्लवादी वो ज़्यादा होती थी। रंग रूप इसके ऊपर भी डिस्क्रिमिनेशन कहीं ना कहीं फेस करना पड़ता था। और हालांकि जब मोहन बगान वाला मैच हुआ था तब तो कॉलोनी था इंडिया ग्रेट ब्रिटेन की, तो तब तो अलग ही सिचुएशन थी, वो उतना ही बड़ा इम्पैक्ट मोहन बगान की वो जीत थी। खैर यहाँ पर शुभमन गिल ने भी तेज़ी पकड़ने की कोशिश की है। Harshal Patel की पहले ओवर की दूसरी गेंद ये, और उसको पॉइंट की दिशा में स्लैम करके चार रन बटोर लिए। तैंतीस पहुंच गया है गुजरात टाइटंस का स्कोर एक विकेट के नुकसान पर। बेहतरीन शॉट।
जी, ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी, इसको स्क्वायर कट किया था शुभमन गिल ने और गेंद सीधे गई थी डीप बैकवर्ड पॉइंट पे चौके के लिए। अब ओवर की अगली गेंद लेके चलेंगे गेंदबाज Harshal Patel, शाम सामने होंगे शुभमन गिल और इस गेंद पे शुभमन गिल ने सिंगल ले लिया है। स्कोर हो जाएगा चौंतीस एक विकेट के नुकसान पे। ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी जिसको पंच करके तेजी से भाग गए थे शुभमन गिल और एक रन उनको इजीली मिल भी गया था।
ये थर्ड अंपायर की तरफ गया है डिसीजन, क्योंकि बेल्स ऑफ हो गई, डायरेक्ट हिट था, तो अब अंपायर ज़्यादा अपने ऊपर नहीं लेते रिस्पॉन्सिबिलिटी, बोलते हैं सीधा जाइए रिप्ले देखिए <laughs> और आप ले लीजिए डिसीजन, क्योंकि बाद में अगर कुछ उल्टा पुल्टा निकला तो इस अंपायर की गर्दन पकड़ी है, इससे पहले वो डिसीजन अपने हाथ से निकाल देते हैं।
मामला, क्योंकि थ्रो लगा था। जी।
जी श्रेयांश लिख रहे हैं ये मैच तो बहुत बोरिंग हो गया है, नहीं इंटरेस्टिंग रहेगा। अमन सिंह बोल रहे हैं पारितोष भाई आज का लास्ट क्वेश्चन, जी पूछ लीजिए। आदि इत्यादि आप लिख रहे हैं shout out, shout out to you आदि, ये हमारे दोस्त हैं, ये परेशान करने हैं।
shout out. अच्छा आपके दोस्त हैं, चलिए।
<laughs> उत्तराखंड रॉक्स, विनोद <laughs> क्षेत्रवाद,
क्षेत्रवाद <laughs> क्षेत्रवाद लेके आएंगे हम।
अरे वो दिल्ली के हैं।
तो भी क्षेत्रवाद लेके आएंगे गलत जगह पे, मिसलीड करें हमको।
<laughs> विनोद प्रजापति भाई आप कहाँ पर थे, नोटिफिकेशन नहीं आता, बिग फैन। तो एक बार बेल आइकन को ऑफ कर ऑन कर दीजिए, शायद फिर आने लगे।
भाई बेल आइकन दबाइए,
साई सुदर्शन ने इस बार अगली गेंद को धकेलने की कोशिश की है, हालांकि फील्डर मौजूद है विकेट के नज़दीक, तो कोई रन नहीं आएगा, आसानी से फील्ड कर लिया जाएगा। शुभमन गिल क्या ग्लव्स चेंज करना चाह रहे हैं? उन्होंने ग्लव्स उतार के रखा हुआ था अपना और हाथ में पकड़ा हुआ है।
कर लो भाई। नहीं नहीं, पसीने सुखाने के लिए खोल लेते हैं खिलाड़ी जब आ जाती होगी यार।
तो चार ओवर में इतना पसीना आ गया क्या? ऐसी गर्मी हो रही है क्या? मुलान मुलानपुर में है ना ये गेम आज का, तो यहाँ क्या इतना, हाँ हो सकता है वैसे।
हम्म
पांचवी गेंद, इस बार डिफेंसिव शॉट पॉइंट की दिशा में, वहाँ पर डीप का फील्डर आगे आकर फील्ड करेगा, तब तक एक रन ले लेंगे और शुभमन गिल स्ट्राइक पर आ जाएंगे। पैंतीस एक विकेट के नुकसान पे चार दशमलव पाँच ओवरों के बाद एक सौ आठ और चाहिए यहाँ से इक्यानवे गेंदों पर।
ओवर की अब अंतिम गेंद लेके चलेंगे Harshal Patel, सामने बल्लेबाज होंगे दाएं हाथ के शुभमन गिल, जो चौदह गेंदों पे सत्रह रन बना करके खेल रहे हैं। अभी तक अपनी पारी में उन्होंने तीन चौके लगाए और छक्का अभी भी आना बाकी है, क्या वो लगा पाएंगे ये देखने वाली बात होगी। ओवर की अंतिम गेंद को लेकर तैयार Harshal Patel और सिंगल आ जाएगा। सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के होता हुआ छत्तीस एक विकेट के नुकसान पे। ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी फुल लेंथ की, जिसको पुश कर दिया था। ऑन साइड में गेंद गई थी काउ कॉर्नर की ओर, जहां लॉन्ग ऑन के खिलाड़ी ने भागते हुए अपनी दाईं ओर गेंद को पकड़ा, एक सिंगल ले लिया था बल्लेबाज शुभमन गिल ने। स्कोर बढ़ के हो जाएगा छत्तीस एक विकेट के नुकसान पे। यहाँ से नब्बे गेंदों पे एक सौ सात रनों की आवश्यकता है गुजरात को। तो गुजरात के जो दोनों ही बल्लेबाज हैं वो तो आराम से खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं, उनको किसी बात की कोई जल्दी नहीं है, उनको बस जीत से मतलब है, नेट रन रेट जाए भाड़ में।
खैर इतना ख़राब हो गया कि एक ना बेहतरीन बल्लेबाजी करनी होगी यहाँ से उसको सुधारने के लिए, और वो करते हुए शायद गुजरात की टीम आपको ना दिखे, क्योंकि एक विकेट इतना जल्दी आ गया है और पिछले कुछ मुकाबले इतने ख़राब गए हैं कि वो बस चाहेगी कैसे भी मतलब जीत जाए इस मुकाबले को, दो पॉइंट मिले उनको।
हम्म। हाँ, क्योंकि पॉइंट्स टेबल पे हालात कुछ अच्छे नहीं है, तो किसी तरीके से अपने आप को मेंटेन रखना चाहेंगे प्लेऑफ की रेस में, क्योंकि इस तरह से अगर परफॉर्मेंस आती रही, नेट रन रेट उनका ऑलरेडी बहुत नीचे पहुंच गया है, तो कहीं आरसीबी से ना चैलेंज करने लग जाए <laughs> नीचे के स्पॉट्स के लिए, वो कोशिश होनी चाहिए। अभी पॉइंट सिक्योर करने के ऊपर ध्यान है उनका।
सिंगल आ जाएगा इस गेंद गेंद पे, सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के होता हुआ सैंतीस एक विकेट के नुकसान पे। Sam Curran आया है गेंदबाजी करने के लिए, पावर प्ले का अंतिम ओवर होगा ये। ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी जिसको कट किया था, गेंद गई थी बैकवर्ड पॉइंट पे, खिलाड़ी थे वहां पे लेकिन एक सिंगल का मौका भी था तो उसको पूरा किया। नवासी पे 106 रनों की आवश्यकता है गुजरात की टीम को ये मुकाबला जीतने के लिए। ओवर की अब दूसरी गेंद का सामना करेंगे साई सुदर्शन, जो चार गेंदों पे पांच रन बना करके बल्लेबाजी कर रहे हैं इस, इस वक्त। ओवर की दूसरी गेंद, कोई रन नहीं, स्कोर अभी भी सैंतीस एक विकेट के नुकसान पे। ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद खेल दिया था उसको मिड ऑन की ओर, खिलाड़ी वहां तैनात थे तो रन का कोई मौका था नहीं। हम्म यहाँ से परितोष भाई किसको बैक करना चाहेंगे आप? वैसे आप सपोर्ट किसको करते हैं अगर आप करते भी इस मुकाबले में?
इन दोनों में से
जी आप ऐसे बोल रहे हैं चल रहा है,
मतलब दोनों में से ही कुछ ऐसा इम्पोर्टेंट, अगर मतलब वैसे बात की जाए तो जीटी जीटी ऐसी टीम थी जिसको मतलब मेरे को देख के अच्छा लगता था।
अरे चुनना ही है
अब इस साल तो खैर उथल पुथल ही हो गई है, शमी खेल नहीं रहे हैं, हार्दिक पांड्या के जाने के बाद बैलेंस टिप ऑफ हो गया है। लेकिन जिस तरह का परफॉर्मेंस पंजाब ने किया है उसने बहुत इंप्रेस किया है मुझको, खासकर जो दो अनकैप खिलाड़ी हैं शशांक और आशुतोष, इन्होंने दिल जीत लिया लगभग हर क्रिकेट फ़ैन का। मुझे नहीं लगता कि इन दोनों खिलाड़ी को देख के किसी भी क्रिकेट फ़ैन को मज़ा नहीं आया होगा कि एक लोकल टैलेंट जब इस तरह से चमकता है इतने बड़े स्टेज पर तो किसको अच्छा नहीं लगता है।
जी। प्रतीक सिंह, प्रतिका सिंह कहने के मुरथल चलोगे जाओ,
<laughs> ये मेरे दोस्त हैं, ये मुझे परेशान कर रहे हैं।
क्या हुआ भाई?
आप क्या
अरे तो आप बताओ ना कौन कौन से दोस्त आपकी नकली आधार कार्ड से आए हुए हैं। <laughs> तो मुझे क्या बताऊँ, कमेंट बॉक्स में कह रहे हैं तो मैंने कमेंट ले लिया यार।
तो पढ़ तो लो पहले आप।
तो इसमें पढ़ना क्या, मुझे थोड़ी जानता हूँ मैं इनको,
जानते हो आप, नाम पढ़ो दोबारा।
मैं जानता हूँ इनको। प्रीतिका, ओके,
<laughs>
अब हिट हुआ मेरे को।
ये
बाएं हाथ से ओवर द विकेट अगली गेंद लेग स्टंप पे गेंद थी, उसको कर दिया पुश ऑन साइड में और तेजी से सिंगल पूरा किया, दो रन के लिए भी भाग जाएंगे दोनों ही बल्लेबाज। स्कोर बढ़ के हो जाएगा चालीस, एक विकेट के नुकसान पे।
हाँ, और एक ट्रिविया जिनको नहीं पता उनको बता दें कि अगर आप सत्यम भाई का गाना सुन चुके हैं, रात जो हर स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पे है, उसका जो कवर आर्ट है वो इन्होंने ही खींचा हुआ है, तो शाउट आउट इनको भी।
जी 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 हाँ,
<laughs> पाँच दशमलव पाँच ओवरों के बाद चालीस, एक विकेट के नुकसान पे पिछली गेंद जो थी वो स्लोअर वन थी, उसको रीड करके दो रन निकाल लिए थे शुभमन गिल ने। सत्रह गेंद पर इक्कीस बनाकर खेल रहे हैं।
ओवर की अब अंतिम गेंद, सामने होंगे दाएं हाथ के बल्लेबाज शुभमन गिल, उनके लिए ओवर की अब अंतिम गेंद। बाएं हाथ से ओवर द विकेट, कट किया गेंद को, गेंद सीधे डीप पॉइंट पे चौके के लिए।
चार रन, ब्यूटीफुल, बेहतरीन शॉट,
कमाल का ये शॉट, गैप को तलाशा यहाँ पे शुभमन गिल ने।
बेहतरीन शॉट और चार रन दे जाएगा। इसी के साथ पावर, हाँ ये था कि पावर प्ले खत्म हुआ है चौके के साथ, चौवालीस पर एक है by the end of power play.
चाटा था ये, बताइए, पंच और कट के बीच का शॉट था ये। <laughs> हाँ,
Not too good, not too bad,
Sam Curran कितना अच्छा गेंदबाज समझता है अपने आप को कि पावर प्ले का अंतिम ओवर ये सोच के डालने आया था कि मैं तो यहाँ पे चटका ही दूंगा दोनों को, अभी देखो तुम। <laughs> खैर इतने भी खतरनाक गेंदबाज नहीं, अच्छे गेंदबाज है, डिसेंट गेंदबाजी करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है ना कि इस इनके सामने बल्लेबाज सोचेगा कि यार ये कौन गेंदबाज आ गया है।
लेकिन अब रीड हो गए हैं। जब जैसे इस तरह के गेंदबाजों के साथ ऐसा होता है कि जब शुरुआत में आते हैं ना तो सक्सेसफुल हो जाते हैं, क्योंकि शुरुआत में रीड नहीं होते।
हम्म
अब काफ़ी हद तक इनका गेम पढ़ लिया गया है, ऐसा कुछ एवोल्यूशन नहीं हुआ। जब शुरुआत में आए थे, इवन एशेज जब खेल रहे थे, कितना बढ़िया परफॉर्म किए, किया था इन्होंने लगातार, कितना बढ़िया परफॉर्मेंस दिया था, लेकिन उसके बाद से वो ग्रोथ नहीं हुई है शायद उतनी, और एक बड़े ग्रोथ
जी, चेन्नई में कितनी अच्छी बॉलिंग करते थे ये। जब पैसे काटने चाहिए, अठारह करोड़ बहुत मिलते हैं इनको, कसम से बहुत पैसा मिलता है इनको।
ग्राफ की ज़रूरत है। <laughs> बहुत ज़्यादा पैसा मिल रहा है।
हाँ, चैरिटी करनी ऐसी कर दो। ओवर की अब पहली गेंद को लेकर चलेंगे Harpreet Brar, सामने होंगे साई सुदर्शन जो सात गेंदों पे छह रन बना करके बल्लेबाजी कर रहे हैं और ओवर की पहली गेंद का करेंगे वो सामना। अभी तक एक ही चौका लगाया है साई सुदर्शन ने, आठ गेंदों का वो कर चुके सामना। बाएं हाथ से राउंड द विकेट, स्टंप्स की लाइन में गेंद, उसको पुश कर दिया ऑन साइड में, गेंद जाएगी वाइडिश लॉन्ग ऑन पे, खिलाड़ी पीछे तैनात होंगे, एक सिंगल मिल जाएगा। सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के होता हुआ पैंतालीस, एक विकेट के नुकसान पे। यहाँ से तिरासी गेंदों पे कितने रन चाहिए परितोष भाई, दिख रहा है आपको? छियानवे, अंठानवे,
अभी यहाँ से चाहिए अट्ठानवे,
अंठानवे रन।
तिरासी गेंदों पे अट्ठानवे रन चाहिए। सात दशमलव शून्य आठ का रिक्वायर्ड रन रेट है, जो कि करंट रन रेट से कम है। करंट रन रेट है अभी सात दशमलव तीन शून्य।
हाँ, परी आते हुए दो केजी दूध लेके आना। अबे यार तो अब मैं नहीं पढ़ता कमेंट, जाओ।
क्यों पढ़ रहे हो भाई, क्यों?
<laughs> मैं कमेंट लेने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन <laughs> नकाब पोस्ट लोग घूम रहे हैं यहाँ पे कमेंट बॉक्स में।
तुम प, आप गलती है कि आप पहले से उसे पढ़ नहीं रहे हैं, एक बार पढ़िए मन में फिर पढ़िए अगर पढ़ने लायक है तो।
अरे कमेंट मतलब इतने लोग करते हैं, मुझे थोड़ी पता होगा कि क्या कमेंट है, कंफ्यूज कर रहे हो।
समझ रहा हूँ मैं। और मैं आपको बता भी चुका हूँ तब भी।
ये दूसरे दू, किसी और का कमेंट पढ़ा है मैंने।
हाँ, अब दो को मैं वार्न कर चुका हूँ, तीसरा एक और नया अकाउंट आ गया ना, क्योंकि आप दो के बारे में बता चुका हूँ आपको मैं।
भाई आप जाइए, आपको बहुत लोग मिस कर रहे हैं, प्लीज़ आप जाइए। <laughs> दूध दूध लेते हुए जाइएगा, ठीक है। आप यहाँ पे सिंगल आ गया इस गेंद पे, सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के हो जाएगा 48 एक विकेट के नुकसान पे। 6.3 ओवर की समाप्ति के बाद इक्यासी गेंदों पे पंचानवे रनों की आवश्यकता है और ये पार्टनरशिप छोटी सी, बहुत छोटी सी बिल्ट हुई है दोनों बल्लेबाजों के बीच में, हालांकि सुस्त है अभी भी परितोष भाई।
अंशुमन जी का कमेंट आया, ये पिक कर लीजिए आप।
पक्का करना है?
हाँ जी, क्योंकि ये तो मॉडरेटर है, इनको मैं नहीं जानता हूँ।
<laughs> आप ही का नाम लिखा भाई, आप ही पढ़ लीजिए।
बताओ परितोष भाई, अगले साल मिशेल स्टार्क को कितना पैसा मिलेगा? मेरा बस चले तो मैं भाई <laughs> द, दस रुपए भी ना दूं।
दो रैपट
<laughs> बहुत पैसा लूट चुका, इतना मिल चुका है, बहुत है, अब निकल जाओ यहाँ से।
और दो रैपट अलग से लगा के भेजे। भाई बंदे ने आज फंसवा दिया था मैच, कैसी बात कर रहे हैं?
<laughs>
कौन शर्मा से आदमी तीन छक्के खा रहा है, अलग ही चीज है।
भाई एक वो देखा आपने क्लिप, एक ना बॉल स्विंग हो गई <laughs> तो, तो उसमें बोल रहे हैं कि अरे सॉरी सॉरी वर्ल्ड कप वाला स्विंग यहाँ पे हो गया।
हाँ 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 हाँ। गलती से गलती से वर्ल्ड कप वाला स्विंग यहाँ पे डल गया। ये तो मैं नेट प्रैक्टिस करने आया हूँ यहाँ पे।
ऊपर मेरा कमेंट है ब्रो, परितोष ब्रो को देखिए। अच्छा, सुनील छेत्री ने बहुत गोल किए हैं, रोनाल्डो मेसी के करीब है शायद, टेल मी मोर सुनील। अच्छा, इसके बारे में बात करते हैं। ये लास्ट गेंद है इस ओवर की, इसको कट किया है पॉइंट की दिशा में, लेकिन वहाँ पर फील्डर आ जाएंगे। जो शॉर्ट पॉइंट थर्टी एट सर्कल के अंदर फील्डर मौजूद था, उसने स्लो कर दी थी गेंद, हालांकि उसके बीच दो रन ले लिए। सात ओवर के बाद इक्यावन एक विकेट के नुकसान पे है गुजरात टाइटंस। हाँ जी, आपका कमेंट अब लेते हैं। जी हाँ, सुनील छेत्री जो एक्टिव खिलाड़ी जिन्होंने सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल गोल स्कोर किए हैं उस लिस्ट में रोनाल्डो मेसी से मेसी के पास हैं। आई थिंक मेसी से ऊपर हैं इस समय और रोनाल्डो से नीचे हैं उस लिस्ट में, वो जो करंट खिलाड़ी खेल रहे हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा गोल्स किए हैं उस लिस्ट में। तो शानदार खिलाड़ी, उसमें कोई दो राय नहीं है। इस एज पर आके भी ही कैन चैलेंज बीस इक्कीस साल के नए लड़कों को। आप अगर किसी इंडिया को कोई भी इंटरनेशनल गेम देखें, आपको सुनील छेत्री खेलते हुए अलग से दिख जाएंगे कि ये खिलाड़ी सबसे बेहतर खेल रहा है, सबसे ज़्यादा गेम अवेयरनेस है। तो हाँ, अभी भी खेल रहे हैं, मतलब मजबूरी में खेलना पड़ रहा है अगले को, ऐसा लग रहा है।
अभी भी खेलते हैं,
तो खिलाड़ी बहुत बढ़िया है, लेकिन बात क्या है कि जिस तरह गेम बाहर इवॉल्व हो गया है ना, जब तक उस गेम में अडेप्ट होके नहीं खेल पाता है खिलाड़ी, तो आप कंपेयर नहीं कर सकते उसको उस गेम के अकॉर्डिंग। जो इंटरनेशनल गेम है वो बहुत फास्ट चलता है। फुटबॉल अगर आप देखते हैं कोई भी, तो ये समझ आ जाएगा मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, क्योंकि जो अप्रोच है गेम का, नब्बे मिनट में मतलब एक होता है कि नब्बे मिनट में हर खिलाड़ी पाँच किलोमीटर भाग रहा है और एक होता है नब्बे मिनट में हर खिलाड़ी पंद्रह किलोमीटर भाग रहा है, तो उससे पेस का फ़र्क हो जाता है।
नब्बे मिनट में खेला खत्म।
गेम जितनी जल्दी मूव करेगा फील्ड के अराउंड, मतलब बीस ओवर पहले भी चलते थे जब एक सौ बीस रन बन रहे थे बीस ओवर में, अभी भी चल रहा है बीस ओवर जिसमें तीन सौ तीन सौ रन करीब बन रहे हैं।
मैंने एक बार <clears throat> परितोष भाई सुना था, मैंने कहीं पढ़ा नहीं था, कहीं बस ऐसी उड़ती उड़ती खबर आई थी कि रोनाल्डो एक मैच में मतलब लगभग किसी मैच में चालीस किलोमीटर भाग गए होंगे।
हम्म हम्म
ऐसा हो सकता है?
नहीं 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 हो सकता, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता।
इतना भाग सकते हैं? नहीं ना, फेक न्यूज़ थी यार।
आप खुद सोचिए, चालीस किलोमीटर नब्बे मिनट मतलब डेढ़ घंटा कैसे हो सकता है? चालीस किलोमीटर, चालीस किलोमीटर ऑलमोस्ट मैराथन से बारह किलोमीटर कम, डेढ़ घंटे में अगर इतना खतरनाक एथलीट होते तो वो फिर फुटबॉल के बाद एक नया एवेन्यू हो जाता उनके लिए।
<laughs> रोनाल्डो सीधा मैराथन ही भागने गए थे,
बल्कि रोनाल्डो तो इस तरह के खिलाड़ी हैं भी नहीं जो मतलब इतना, ये सबसे ज़्यादा जो भागता है ना फील्ड पे वो मिडफील्ड वाला प्लेयर होता है जो पीछे भी भागता है और आगे भी भागता है।
पीछे भी जाता है आगे भी आता है।
यस, ये रोनाल्डो थोड़े फॉर्म मतलब पहले बीच में मिडफील्ड खेलते थे करियर की शुरुआत में, बाद में तो आगे ही खेलने लगे। तो इन खिलाड़ियों का गे, जो गेम और अप्रोच होता है वो अलग होता है। सुनील छेत्री बहुत बड़े खिलाड़ी हैं, उससे पहले भाईचुंग भूटिया थे जिनको रिकॉग्नाइज किया जाता था एज द बेस्ट प्लेयर, लेकिन उससे बहुत अच्छे अच्छे खिलाड़ी भारत में रहे हैं जिनका इंटरनेशनल लेवल पे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। Chunni Goswami if I am not wrong, ये खिलाड़ी हैं जो बहुत, जिनका इम्पैक्ट रहा है इंडियन फुटबॉल में। अगर आपने जो फीचर फिल्म आई है मैदान वो देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से पता चलेगा। वो पिक्चर काफ़ी इंडियन फुटबॉल के अराउंड है और जिस समय की मैं बात कर रहे थे मोहन बगान की, उसके बाद की ही बात है ये। बहरहाल इस समय Liam Livingstone गेंदबाजी करने आए थे, उनकी चौथी गेंद को स्लैम किया है यहाँ पर शुभमन गिल ने चार रन के लिए। तो रन्स लगातार आ रहे हैं और वो अच्छी बात है गुजरात के लिए। चेज में आपको ब्रेक्स नहीं दिख रहे हैं। जशनप्रीत लिख रहे हैं कॉपीराइट इशू तो नहीं आ रहा, बॉल आपका सेकंड चैनल नहीं बता दो। आ, मतलब आपको सारे चैनल हमारे मिल जाएंगे अगर आप कम्युनिटी में या चैनल्स में जाएंगे हमारे ही चैनल पे, तो उसमें आपको बाकी चैनल्स भी मिल जाएंगे, बट पर अभी तो कोई इशू नहीं है ऐसा।
अभी तो आप यहीं रहिए, कोई दिक्कत नहीं, यहीं पे बैठिए।
मैं तो एक रुपये भी ना दूं यूनिक कंटेंट, ये शायद स्टार्क की बात हो रही है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, इनको कोई पैसा नहीं मिलना चाहिए, बहुत लूट चुके हैं हमारे देश को ऑलरेडी।
हाँ, ओवर की अब अगली गेंद दाएं हाथ से ओवर द विकेट दाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए वापस गेंदबाज की गेंदबाज की ओर खेल दिया और जबरदस्ती पंगे लेते हुए लिविंगस्टन यहाँ पे शुभमन गिल से।
हम्म तो आ, ये पंगे कुछ खासा अच्छे नहीं लग रहे हैं लिविंगस्टन के लिए, बैट चल नहीं रहा है, बॉल से भी पिट जाएंगे, क्या फ़ायदा। अब तो शुभमन गिल लय भी पकड़ चुके हैं, चौबीस गेंद पर चौंतीस बनाकर खेल रहे हैं और यहाँ पर अंपायर कुछ वार्न कर रहे हैं लिविंगस्टन को।
क्या फायदा। देखो देखो, अरे बहुत, अरे हाँ हाँ उनको ही बोल रहे हैं कि क्या बकचोदी है भाई ये, सॉरी। <laughs> चलिए ओवर की अब अगली गेंद, स्ट्राइक पे होंगे शुभमन गिल दाएं हाथ से ओवर द विकेट स्वीप किया गेंद को और गेंद सीधे जाएगी फाइन लेग की ओर।
<laughs> चार रन,
क्या मिलेगा चौका? जी नहीं, यहाँ पे खिलाड़ी आ जाएंगे पीछे और स्कोर बढ़ जाएगा 100, नहीं अभी तो अट्ठावन हुए हैं।
नहीं नहीं इम्पैक्ट नहीं था उतना बैट से। अभी एक सौ कहाँ पहुंच गए, ये तो मैच ही खत्म करवा दिया आपने।
अरे यार इतने ट्राविस हेड वाले मैच की इतनी याद आती है ना मेरे को, क्या बताऊं।
<laughs> कि आठ ओवर, यहाँ तो एक सौ पचास पहुंच गया।
<laughs> सही देख रहा मैं, हालांकि अट्ठावन पे एक है आठ ओवर की समाप्ति के बाद।
<laughs> ये अभी तक पचास के आगे ही पहुंचे हैं।
यहाँ पे बहत्तर गेंदों पे पचासी रनों की आवश्यकता है इस मैच को जीतने के लिए गुजरात की टीम को।
शश, शशि आए हैं, बोल रहे हैं नमस्कार सभी आ, सभी को, पंजाब और दिल्ली इस बार भी नहीं जीतेगा आईपीएल। जी नहीं, इन दोनों का इतना चांस तो नहीं है। दिल्ली कुछ कर सकता है क्योंकि एक आध गेम दिल्ली ने बहुत अच्छा खेला है। अगर सारे बैट्समैन जो उनके चल गए, खासकर जिस तरह से आ, फ्रे, जेक फ्रेजर मैगर्क चल रहे हैं, मुझे तो डर लग रहा है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का ट्रेविस हेड और ये मैगर्क साहब को अगर ओपन करवा दिया ऑस्ट्रेलिया ने,
पिटाई पिटाई पिटाई। हालांकि अगर वैसी पिच मिल गई जैसी अभी इंडिया में है तब तो भैया कार्नेज।
मिल जाएगा फिर साढ़े तीन सौ बीस ओवर में।
हाँ हाँ मिल जाएगा, मिल जाएगा तुम्हें।
<laughs> साढ़े तीन सौ बीस ओवर।
ओपनिंग पेयर क्या देखते हैं आप इंडिया के लिए?
तो ओपनिंग पेयर
हम्म।
अभी तक तो लग रहा है virat kohli और रोहित शर्मा, जिस तरह के सिचुएशन चल रही है, यही दोनों।
क्योंकि विराट को अगर खिलाना तो ओपनिंग ही करवानी होगी।
और कौन सी पोजीशन, लेकिन एक बार फिर क्वेश्चन वही आ जाता है ना कि अगर विराट ओपन कर रहे हैं फिर यशस्वी जायसवाल कहाँ खेलेंगे?
नहीं खेलेंगे और क्या, नहीं और क्या करेंगे, नहीं खेलेंगे।
ये
शुभमन गिल के लिए भी मतलब दिक्कत हो जाएगी।
केएल राहुल भी फॉर्म में, संजू सैमसन भी फॉर्म में, विकेट कीपर ऋषभ पंत भी आ गए हैं,
केएल राहुल को देखो खिलाना तो चाहिए आपको। मैं कह रहा हूँ केएल राहुल ऋषभ पंत को दोनों को साथ में खिला लो, जरूरत नहीं है किसी को बैठे।
ईशान किशन,
ईशान किशन को तो बाहर कर दो भाई, देखो सबको नहीं, कैसी बात कर रहे हो आप यार, सब विकेट कीपर की इलेवन बना ले यहाँ पे हम।
डीके <laughs> अभी तो स... <laughs> तो वही तो, यही तो सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क चल रहा है इस समय, किसे लेके जाएंगे किसे नहीं लेके जाएंगे, क्योंकि डीके का भी स्टेटमेंट आ चुका है कि I am hundred percent ready to play the world cup.
मजे ले रहे हैं भाई वो। <laughs> मजे ले रहे हैं वो।
ये जबरदस्ती का प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं बाकियों के ऊपर कि अरे यार दिनेश दादा अब तो छोड़ दो, अब तो छोड़ दो।
हाँ <laughs> क्या कर रहे हो, हमको भी खेलने दो। <laughs> अंशुमन राजपूत जी कह रहे क्या गब्बर अभी ठीक नहीं हुए हैं? जी नहीं, अभी तक ठीक नहीं हुए हैं वो।
हम्म।
अगर हो जाते तो आज का मैच वो डेफिनेटली खेलते, तो अभी तक वो ठीक नहीं हुए हैं। Jonny Bairstow को तो ड्रॉप कर दिया गया है।
हम्म बताइए।
बताइए, इतने अच्छे खिलाड़ी हैं, हालांकि चल नहीं पाए वो।
लेकिन गलती नहीं है ना कि मतलब क्योंकि इम्पैक्ट कुछ है ही नहीं, एटलीस्ट दो इनिंग तो खेले हैं बटलर साहब। <laughs> बटलर जी राजस्थान के लिए दो इनिंग तो अच्छी खेले हैं कि जिन्होंने मतलब मैच ही पलट दिया, जिता दिया भाई।
हम्म। अरे भाई एक मैच तो अकेले अपने दम, दम पे जिताया है।
तो अभी कल राजस्थान वर्सेस मुंबई है, बहुत बढ़िया मुकाबला है और पॉइंट्स टेबल पे काफ़ी हरकत देखने मिल सकती है इस गेम के चलते ही।
अच्छा मुकाबला है। अरे राजस्थान जीत लेगा मैच को।
राजस्थान काफ़ी स्ट्रांग है वैसे तो, और शायद राजस्थान के होम पे भी है क्योंकि एमआई के होम लेग में, यस एमआई का होम लेग खत्म हो चुका है, they are on the road for a while now.
हम्म। सवाई मान सिंह।
तो ऑन द रोड का मतलब है कि उनके सारे गेम्स अवे हैं, जिनको नहीं पता उनके लिए मैंने एक बार फिर बता दिया। स्ट्राइक रेट शुभमन गिल का 136 का, पांच चौके जड़े हैं अभी तक उन्होंने। चौंतीस इनिंग की, चौंतीस रन की पारी में अभी आ, अब इस ओवर को डालने आए हैं Harpreet Brar, उनका दूसरा ओवर है इस गेम का ये। और शुभमन गिल अब लय में आ चुके हैं। साई सुदर्शन को भी टिप्स देते हुए दिखाई दे रहे हैं। हेलमेट उतर चुका है, अब उन्हें लग रहा है कि स्पिनर्स आएंगे तो इतना डेंजर नहीं है, तो थोड़ा फ्रीडम के साथ शायद खेल सकते हैं। सिंगल लिया है साई सुदर्शन ने इस बार, डीप में गेंद को पुश किया गया ऑफ साइड पर और एक सिंगल लिया, शुभमन गिल को स्ट्राइक दी। उनसठ एक विकेट के नुकसान पे है गुजरात टाइटंस। सुमित लिख रहे हैं यश जायसवाल के ऊपर क्या विचार हैं, क्या अभी भी चांस है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए? देखिए अभी आधा टूर्नामेंट करीब बचा है, उनकी परफॉर्मेंस कैसी होती है वो प्रेशर ज़रूर डाल देगा सेलेक्टर्स के ऊपर, लेकिन जैसी सिचुएशन है virat kohli और रोहित शर्मा ही ओपन कर रहे हैं तो उनका खेलना थोड़ा मुश्किल है। बहरहाल शशि लिख रहे हैं सत्यम भाई मेरे प्यारे दोस्त कहाँ हैं, राज भाई भी अपने यार हैं पुराने, आपको याद किया जाए।
कैसे हैं शशि जी? आप तो जुड़ते हैं, पिछले कुछ मुकाबले में भी आप जुड़े थे, मुझे याद है शशि जी। आप कैसे हैं आप? आ, सिंगल आ जाएगा इस गेंद पे, सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के हो जाएगा साठ एक विकेट के नुकसान पे आठ दशमलव चार ओवर की समाप्ति के बाद। और यहाँ से अड़सठ गेंदों पे तिरासी रनों की आवश्यकता है। गेंदबाजी के लिए आ चुके अपना दूसरा ओवर लेकर के Harpreet Brar. अब तक नौ रन दे करके कोई विकेट उनको नहीं मिला है। यहाँ पे खेल दिया शॉट और गेंद सीधे जाएगी फाइन लेग के इलाके में चौके के लिए। स्लॉग स्वीप और स्लॉग हिट, इन दोनों के बीच का शॉट था ये।
तो दोनों के बीच का शॉट था, चार रन भी दे गया, जो एक्सपेक्टेड था वो हो गया और विकेट कीपर इस पे कुछ नहीं कर सकता था, इतना पास आके कुछ रिएक्ट नहीं कर सकते आप।
हाँ मतलब क्या ही करोगे भाई, शॉट लगा बल्ले पे तो चला गया वो। ओवर की अब अंतिम गेंद, बाएं हाथ से राउंड द विकेट, बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए कट किया गेंद को, गेंद जाएगी डीप पॉइंट पे, खिलाड़ी पीछे तैनात, एक सिंगल मिल जाएगा। सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के हो जाएगा पैंसठ एक विकेट के नुकसान पे। यहां से अब जीतने के लिए चाहिए छियासठ गेंदों पे अठहत्तर रन। तो क्या लगता है दोस्तों, बनाए जा सकते हैं रन? बनते तो हैं लेकिन कितना जल्दी?
बनते तो हैं। हम्म।
काफी सुस्त खेल रहे हैं परितोष भाई, मतलब ये तो रन गति को बस मेंटेन करते हुए चल रहे हैं रिक्वायर्ड और करंट को, मतलब थोड़ा और तेज खेल सकते हो यार।
उनका खाल
टी ट्वेंटी मैच है, कुछ तो इज्जत करो टी ट्वेंटी मैच की। हैदराबाद की टीम दो सौ सत्तासी रन बनाती है, बट आप यहाँ पे सात की रन गति से चल रहे हो। कम ऑन, एंटरटेन अस।
अब हमारे लिए बोरिंग हो गया ना, क्योंकि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे या तो कि कुछ इंटरेस्टिंग हो एक शॉट, लेकिन अपने लिए जीटी सही कर रहा है।
हाँ
उनका अप्रोच ये है कि बस सेव करके एक रिजल्ट सिक्योर किया जाए, ऐसी पोजीशन में टीम को डाल दें एटलीस्ट कि यहाँ से हार ना पाए।
हम्म जी।
हाँ तो वो आ चुके हैं ऐसी सिचुएशन में।
हाँ वो वही कर रहे हैं कि आ,
यहाँ से दस ओवर का खेल और बचता है, अब वहाँ यहाँ से भी हार जाओगे तो आरसीबी नहीं हो गए आप।
वो इस अप्रोच से जा ही नहीं रहे। <laughs> जो एसआरएच का अप्रोच है ना कि blow the teams out of the water, जिसकी मैं बात कर रहा था कि पैट कमिंस ने बोल दिया था, वो अप्रोच अगर होता तो वो डिफरेंट अप्रोच था।
<laughs> जी
ये अप्रोच नहीं है, ये अप्रोच ये है कि बस पॉइंट सिक्योर किसी भी हालत में।
भाई, पैट कमिंस आदमी का कुछ करना पड़ेगा यार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले हैं।
ये ऐसे कैसे चलेगा है? <laughs> सुपारी दे
मैं तो कह रहा हूँ ना, देखो इंडिया में ही है, <laughs> बॉल वॉल मार के तोड़ वोड़ दो ये ट्रेविस हेड को और पैट कमिंस को। भाई जीतना है यार वर्ल्ड कप परितोष भाई, कम ऑन।
चलता इतना तो ऑल is fair.
<laughs> चलता है ना इतना। हवा में गेंद है यहाँ पे, खिलाड़ी आ जाएगा नीचे, आउट हो जाएंगे शुभमन गिल और लिविंगस्टन खुश होते हुए क्योंकि उन्होंने आउट किया शुभमन गिल को।
तीसरी गेंद पर बड़े शॉट के लिए गए थे शुभमन गिल और लिविंगस्टन ने ये जो वर्बल बैटल था उसमें लास्ट लाफ लिविंगस्टन का रहा आज के दिन, क्योंकि विकेट ले लिया है शुभमन गिल का।
हम्म
उनतीस पर पैंतीस बनाकर वापस पवेलियन की तरफ चले जाएंगे यहाँ से। बिल्कुल रीच नहीं कर पाए, ज़्यादा आगे को बढ़कर किस तरह पहुंचने की कोशिश की, लेकिन बिल्कुल ही क्लीन हिट नहीं, बल्ले के नीचे के हिस्से से लगी थी गेंद।
और
और सेलिब्रेशन देखिए, ज़बरदस्ती दिखाया है शुभमन गिल को कि लीजिए, क्योंकि शुभमन गिल ने शायद कुछ बोला होगा लिविंगस्टन को, कुछ कुछ तो हुआ है वर्बल एक्सचेंज,
भाई हाँ, दोनों के बीच में कुछ हुआ है। और यहाँ पे लिविंगस्टन लेग स्पिनर भी, ऑफ स्पिनर भी, हम गेंदबाजी भी ओपनिंग करते हैं, हम बल्लेबाजी भी ओपनिंग करते हैं, तो अच्छे मतलब गेंदबाज के तौर पे अच्छे काम में आ जाते हैं।
लेकिन बैट से कुछ कर नहीं पा रहे ना अभी तक।
यार बैट्समैन तो है तो देखिए धाकड़ है, हालांकि चल नहीं पा रहे।
<laughs> हाँ बात वो तो है ही, दमखम तो है।
हाँ,
लास्ट लास्ट टूर्नामेंट में भी हमने देखा था। हम्म अर्जुन भाई मकवाना लिख रहे हैं, Paritosh R R S S R H K K R C S K कौन जीत सकता है आईपीएल ट्रॉफी? राजस्थान काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है, बट राजस्थान लास्ट है, हैदराबाद भी जीत सकती है, लेकिन राजस्थान, मैं राजस्थान की बात स्पेसिफिकली इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि लास्ट ईयर भी इस तरह के परफॉर्मेंस थे, लगातार डोमिनेट कर रहे थे teams को, और फिर फाइनल लेग में देखा था आपने कैसे कंप्लीटली आउट हो गए थे।
हैदराबाद भी जीत सकती है यार, अब तो हैदराबाद भी जीत सकती है। जी
लगातार कुछ शुरुआत में मैचेस जीते, फिर उसके बाद लास्ट में आते आते उनके पता नहीं क्या हुआ, डिरेल हो गई थी पूरी गाड़ी। तो इस बार अगर वो ना हो तो आपको, क्योंकि रेयान पराग फॉर्म में है, मिडिल ऑर्डर जो कंप्लीटली वॉबल लग रहा था उसने इस बार फिर भी बचाया हुआ है।
जी
यशस्वी जायसवाल उस फॉर्म में नहीं है, लास्ट तक आते आते शायद वो भी उस फॉर्म में आ जाएं जिस बड़े स्कोर जैसे वो लगा रहे थे लास्ट ईयर, तो आपको एक डिफरेंट इमेज दिखे। एसआरएच तो बहुत स्ट्रांग है ही, बैट से भी हो गई है, पहले बॉल तो बॉल से तो स्ट्रांग वो रहे हैं हमेशा से। आ, आप लोग कहाँ से लाइव कर रहे हैं?
दिल्ली साकेत।
न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली से लाइव हैं हम आपके साथ। आ, और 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 शशि जी लिख रहे हैं जिस रन रेट से गिल आईपीएल में खेल रहे हैं वो वर्ल्ड कप स्क्वाड डिजर्व नहीं करते हैं।
अग्रीड अग्रीड भाई, अग्रीड, बिल्कुल सही बात है।
हाँ। इस नेट रन इस रन रेट से तो, और खासकर जिस तरह का गेम हो गया है अब टी ट्वेंटी, इस रन रेट से आप नहीं खेल पाएंगे।
हम्म
ओडीआई चलेगा लेकिन टी ट्वेंटी में नहीं चल। रोहित शर्मा इतने बड़े खिलाड़ी हो के उन्होंने अप्रोच चेंज कर लिया, आपको ज़रूरत है चेंज करने की।
और क्या यार, अभी तो आपका टाइम भी है और आप वैसे खिलाड़ी हैं भी जो कर सकते हैं, तो क्यों नहीं।
धीरज कुमार लिख रहे हैं सड़सठ सड़सठ सड़सठ, अब अड़सठ हो गया वैसे, एक सिंगल आ गया क्योंकि आ, लेकिन सड़सठ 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 लीजिए,
सड़सठ सड़सठ कहाँ है? अड़सठ हो गया वैसे, सड़सठ सड़सठ कहीं ढूंढो स्कोर कार्ड पे सड़सठ मिलता है तो।
अभी कहीं नहीं दिख रहा, हो गया वो पहले ही। धीरज कुमार जी आपका कमेंट फिर भी मैंने ले लिया,
थैंक यू बताने के लिए धीरज भाई। शशि भाई कहते हैं कि एकदम बढ़िया है, हनुमान जी की कृपा से, तो चलिए बढ़िया बात है, ऐसी आप बढ़िया रही है।
इससे बढ़िया क्या ही हो सकता है।
अब यहाँ पे गेंदबाजी के लिए आ चुके हैं अपना तीसरा ओवर लेकर के Rabada.
Kagiso Rabada, यस, काफ़ी जल्दी ओवर करवा रहे हैं इनसे।
सोलह रन दिए अब तक और कोई विकेट नहीं मिला है।
खैर ये अप्रोच सही है हाँ, कि मतलब अभी गेम बनाने तो यहाँ से विकेट्स चाहिए, तो अब बाद में बचा के करेंगे क्या अगर <laughs> मैच ही ख़त्म हो जाएगा तब तक।
रोकना ना, विकेट आ रहा है ना, और क्या करेंगे क्या। ओवर की पहली गेंद दाएं हाथ से ओवर द विकेट बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए, और स्टंप्स की लाइन में गेंद थी, फ्लिक किया उसको, गेंद जाएगी डीप स्क्वायर लेग पे, खिलाड़ी पीछे होंगे तैनात और स्कोर बढ़ के हो जाएगा उनहत्तर, दो विकेट के नुकसान पे। दस दशमलव एक ओवर की समाप्ति के बाद उनसठ गेंदों पे चौहत्तर रनों की आवश्यकता है गुजरात को, गुजरात की टीम को यह मुकाबला जीतने के लिए। ओवर की अब अगली गेंद का सामना करेंगे डेविड मिलर, किलर मिलर।
हम्म
तीन गेंदों पे दो रन बना चुके हैं क्योंकि इस बॉल पे भी सिंगल ले लिया है डेविड मिलर ने। स्कोर बढ़ के हो जाएगा सत्तर, दो विकेट के नुकसान पे। हल्के हाथों से बैकवर्ड पॉइंट के पास खेल करके भाग गए थे बल्लेबाज और स्ट्राइक पे आ जाएंगे वापस अब साई सुदर्शन। गगनदीप गगन हमारे साथ जुड़ गए हैं, कह रहे हैं क्या सर आज पंजाब आएगा वापस? भाई देखो मौका तो है उनके पास वापस आने का, क्योंकि अभी भी बहुत रन बोर्ड पे हैं, बचे हुए हैं।
गेम में है। अरे आप देखिए ना, सत्तर रन बनाए दस ओवर में और तिहत्तर चाहिए यहाँ से, आ, मतलब दस ओवर ही करीब बचे हैं, नौ दशमलव चार ओवर बचे हैं, तो बिल्कुल गेम बन सकता है।
हम्म
दो तीन wicket here there, you never know.
हाँ।
और पावर प्ले भी नहीं है अब तो, तो गेम तो बन सकता है, विकेट चाहिए यहाँ से, क्योंकि मिडिल ऑर्डर वैसे भी वॉबल कर ही रहा है जीटी का।
जी।
जीटी को दिक्कतें लगातार महसूस आ, हो रही हैं थ्रू आउट द कैंपेन, और आज मौका है, बिल्कुल अभी भी पंजाब के पास मौका है, यहाँ से गेम अभी भी बन सकता है।
जी।
सुमित पहले हज़ारों में वॉचिंग हो गई, हम्म
अरे यार कोई बात नहीं, आप तो है ना, देखिए फिर आ जाएंगे लोग।
फिर आ जाएगी सर, आप अपने दोस्तों को जो आपके साथ देखते थे उनको भेजिए, ये फिर हो जाएगा, कोई बात नहीं।
शुभरजित जी कह रहे हैं कि क्या सर ऋतु को चांस मिलना चाहिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में? मतलब भाई बहुत मुश्किल है, स्क्वाड में भी होंगे कि नहीं होंगे ये इस पे भी क्वेश्चन है, क्योंकि जैसा कि आ चुका है कि virat kohli और रोहित शर्मा ओपनिंग कर सकते हैं, तो अब आपको ओपनिंग बैट्समैन के तौर पे एक्स्ट्रा में दिखाई दे जाएंगे आपको यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल तो होंगे ही।
हम्म। हाँ। हम्म
तो ऋतुराज गायकवाड़ का स्क्वाड में भी जगह बनाना थोड़ा सा मुश्किल है। तो प्लेइंग इलेवन में तो भाई देखो नहीं होंगे, जैसे उनकी बैटिंग चल रही है इस बार, तो प्लेइंग इलेवन में तो बिल्कुल नहीं होने वाले वो, क्योंकि उसके लिए ऑलरेडी आपके पास बहुत सारे बैट्समैन हैं। तो स्क्वाड में होंगे कि नहीं, ये अगर यहाँ से अच्छा खेलते हैं जो टूर्नामेंट बचा हुआ आईपीएल का, तो हो सकते हैं स्क्वाड में, लेकिन प्लेइंग प्लेइंग इलेवन के लिए उनको वेट करना पड़ेगा अगले बार का।
हम्म
ओवर की चौथी गेंद लेके चलेंगे Kagiso Rabada, सामने बल्लेबाज होंगे साई सुदर्शन, बाएं हाथ के बल्लेबाज। 20 गेंदों पे 18 रन बना चुके हैं अब तक और <clears throat> ओवर की चौथी गेंद का करेंगे सामना। बल्ले का मुंह एक बार छूते हुए गई थी गेंद, लगभग डॉट बॉल है ये। स्कोर अभी भी 70, दो विकेट के नुकसान पे 10.4 ओवर की समाप्ति के बाद। दोस्तों आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि हम जब भी लाइव आएँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए बेल आइकॉन दबाने के बाद। तो वो भी दबा लीजिएगा अगर आप तुरंत नोटिफिकेशन चाहते हैं तो। धन्यवाद आप सभी का जुड़ने के लिए। दाएं हाथ से ओवर द विकेट पंच किया गेंद को और पॉइंट के खिलाड़ी के पास रन का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी भी 70, दो विकेट के नुकसान पे। और ये ओवर तो अभी तक बहुत ही बेहतरीन गया है पंजाब का।
बहुत ही बेहतरीन।
अभी तक दो ही रन आए पांच गेंदों पे, लेकिन अभी भी अंतिम गेंद आना बाकी है।
इस तरह के ही ओवर चाहिए।
और परितोष भाई कुछ ज़्यादा ही अब स्लो नहीं खेलने लगी है गुजरात की टीम।
प्रेशर में आ गया। शुभमन गिल के विकेट के बाद ना उन्हें ये लग रहा है कि अगर यहाँ से एक आध विकेट और हो गए तो बहुत प्रेशर हो जाएगा, इससे अच्छा है कि अभी थोड़ी देर रुक जाते हैं, रन्स हमारे थोड़े बहुत हैं, लास्ट में खींच लेंगे। लीजिए इस बार हम्म,
यहाँ पे कमाल का शॉट, गेंद जाएगी डीप कवर पे, लेकिन पीछे खिलाड़ी Harshal Patel आ जाएंगे। तब तक बल्लेबाजों ने दो रन दौड़ करके पूरे किए, स्कोर बढ़ के हो जाएगा बहत्तर, दो विकेट के नुकसान पे ग्यारह ओवर की समाप्ति के बाद। यहाँ से चौवन गेंदों पर इकहत्तर रनों की आवश्यकता। शशि जी पूछ रहे हैं कि क्या पांड्या की कप्तानी इतनी ज़बरदस्त थी कि ये जीटी ने इतने अच्छा प्रदर्शन किया? ऐसा है तो एमआई टीम में वो क्या गलत कर रहे हैं? देखिए मतलब कभी भी सिर्फ कप्तानी की वजह से आप जीतते नहीं हो, आपके खिलाड़ी भी अच्छा परफॉर्म करने चाहिए। गुजरात की टीम जो थी उस समय हार्दिक पांड्या के पास मोहम्मद शमी भी थे, वो खुद थे, तो एक ना बैलेंस टीम दिखाई देती थी जिसमें कोई कमी आपको दिखती नहीं थी। लेकिन हार्दिक पांड्या और मोहम्मद शमी के जाने के बाद गुजरात की टीम का वो बैलेंस बहुत ही बुरी तरीके से ख़राब हुआ है। जैसे कि इस समय देख लीजिए, अभी जो बल्लेबाजी चल रही है सुदर्शन की और डेविड मिलर की, यहाँ पे अगर हार्दिक पांड्या होते ना तो वो इतना कॉन्फिडेंस उनके पास होता है कि वो यहाँ से बहुत ईजीली मैच को चलाते, बीच बीच में आप आपको छक्का चौका लगाते हुए भी दिखाई देते।
लेकिन वैसा हो नहीं पा रहा क्योंकि वो है नहीं इस टीम में। तो इस टीम का बैलेंस तो ख़राब हुआ है। अब बात करते हैं मुंबई की। मुंबई के साथ यार थोड़ा सा अनफॉर्चुनेट है उनके साथ, मतलब चल नहीं पा रहे, वो खुद भी फॉर्म में नहीं है, ना बॉलिंग से ना बैटिंग से। और कप्तान तो देखिए अच्छे हैं वो, ऐसी बात नहीं है, उन्होंने गुजरात को लीड किया, दो बार फाइनल में गई तो एक बार जीते भी, तो कप्तान अच्छे हैं, ऐसी ऐसी बात नहीं कि हार्दिक पांड्या तो खराब ही कप्तान होंगे, वो कैप्टनसी अच्छी कर लेते हैं वो, लेकिन अभी उनका टाइम थोड़ा सही नहीं चल रहा। टीम से भी शायद उनको उतना सपोर्ट नहीं मिलता होगा क्योंकि टीम का जो अंदरूनी माहौल लगा वो भी ख़राब है इस वक्त, तो दिक्कत ये है उनके साथ। लेग स्टंप पे बॉल थी, उसको पुश करना चाहते थे ऑन साइड में, लेकिन बीट हो गए, रन का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी भी पचहत्तर, दो विकेट के नुकसान पे ग्यारह दशमलव दो ओवर की समाप्ति के बाद है स्कोर गुजरात की टीम का। दाएं हाथ से राउंड द विकेट आगे बढ़ के गेंद को पुश कर दिया ऑन साइड में, गेंद जाएगी वाइडिश लॉन्ग ऑन पे, खिलाड़ी पीछे तैनात, एक सिंगल मिल जाएगा, सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के हो जाएगा छिहत्तर, दो विकेट के नुकसान पे ग्यारह दशमलव तीन ओवर की समाप्ति के बाद।
पारी का बारहवां ओवर चल रहा है। I am back. Long on की ओर गेंद को खेला गया था एक सिंगल के लिए और स्कोर हो गया है गुजरात की टीम का इस सिंगल के साथ सतहत्तर, दो विकेट के नुकसान पे ग्यारह दशमलव चार ओवरों के बाद। पचास गेंदों पे यहाँ से छियासठ रनों की ज़रूरत है इस मुकाबले को जीतने के लिए। राज एक सेकंड मुझे कुछ देखना है।
जी जी ओवर की अगली गेंद बोल्ड कर दिया है लिविंगस्टन ने डेविड मिलर को।
बोल्ड कर दिया।
अग्रेशन बताता कि ये कितना बड़ा विकेट है और यहां से अब गुजरात की टीम भी फंस चुकी है। और ये मैं कहूंगा ये अपनी गलती की वजह से इस सिचुएशन में आई है। जब आपको पता था कि इतना अच्छा टारगेट नहीं है तो आपको अपना नेचुरल गेम खेलना चाहिए था, ये नहीं कि आपको बस रिक्वायर्ड रन गति को मेंटेन करना है। उस चक्कर में आप लीजिए आपका विकेट आ गया और रिक्वायर्ड रन गति भी ऊपर जा चुकी है, यानी आठ से भी ऊपर की। तो अब दिक्कतें ही दिक्कतें गुजरात की टीम के लिए।
हम्म और लिविंगस्टन को ये पहला विकेट नहीं मिला है, दूसरा विकेट मिला है। इससे पहले एक और विकेट वो ले चुके हैं। शुभमन गिल का बहुत बड़ा विकेट उन्होंने लिया था। कमेंट आ रहा है,
जी जी
थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा। मेरे ख्याल से Gill as a batsman was performing exceptionally well in last IPL, that adds to GT being great under Pandya. Even the year before he was all right.
Final जीती थी वो।
Let me look at his figures, Shubman Gill.
ओवर की अब अंतिम गेंद लेके चलेंगे लिविंगस्टन, सामने होंगे बल्लेबाज उमर जाई। अजमतुल्ला उमर जाई इनका पूरा नाम है। गेंदबाजी भी करते हैं, बल्लेबाजी भी करते हैं, यानी ऑलराउंडर हैं ये। राजू नागवंशी जी हमारे साथ जुड़ गए, स्वागत है आपका दोस्त, कैसे हैं आप?
आपका भी बहुत बहुत स्वागत।
जीटी खुद अपने ऊपर प्रेशर बना रही है। हाँ बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, और उन्होंने खुद बनाया अपने ऊपर ये प्रेशर।
बन चुका है और ये विकेट आसान नहीं है बल्लेबाजी के लिए।
फ्लाइटेड गेंद उसको पुश कर दिया, ऑफ साइड में गेंद जाएगी, वाइडिश लॉन्ग ऑफ पे खिलाड़ी पीछे तैनात होंगे, एक सिंगल मिल जाएगा। सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के होता हुआ अठहत्तर तीन विकेट के नुकसान पे बारह ओवर की समाप्ति के बाद। यहाँ से अड़तालीस गेंदों पे चाहिए पैंसठ रन ये मुकाबला जीतने के लिए गुजरात की टीम को। यहाँ पे
रिक्वायर्ड रेट आठ से ज़्यादा का हो गया है, तो इस पिच पे अगर रिक्वायर्ड रेट दस के आसपास भी हो गया तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा।
हाँ हाँ हो गया अब तो।
हालांकि अभी विकेटें रहती हैं, बारह ओवरों के बाद अठहत्तर पे तीन है गुजरात का स्कोर, लेकिन क्योंकि ये ट्रिकी विकेट है इसलिए आप बहुत ज़्यादा बहुत देर के लिए नहीं छोड़ना चाहेंगे।
हाँ यहाँ पे कमेंट आ रहा है विकास राय का, कौन जीतेगा भैया जी? तो भैया यहाँ से तो बहुत मुश्किल हो गया है, कोई भी जीत सकता है।
चलिए, अगर आज हमने किसी एक टीम को सपोर्ट नहीं किया, आज अब कर लेते हैं, बताइए।
हाँ जी आप बताइए ना, आज आपने याद दिलाया है।
मैं पंजाब, मैं पंजाब।
गुजरात, चलिए।
बाएं हाथ से राउंड द विकेट गेंद थी जिसको वापस गेंदबाज की ओर खेला गया था, रन कोई नहीं। गुजरात का स्कोर है अठहत्तर, तीन विकेट के नुकसान पे बारह ओवरों का खेल हो चुका है समाप्त और ये तेरहवां ओवर शुरू होता हुआ पारी का। दूसरी गेंद पे एक सिंगल मिल जाएगा और उन्यासी पे तीन हो जाएगा गुजरात। बारह दशमलव दो ओवरों के बाद छियालीस गेंदों पे चौंसठ रन यहाँ से आप चाहिए। तो आप किसको बैक करेंगे? मतलब आप सपोर्ट तो कर रहे हैं गुजरात को, बैक भी गुजरात को कर रहे हैं, तभी मज़ा आएगा, है ना?
हाँ जी। हाँ हाँ मैं चाहता हूँ गुजरात जीते, क्योंकि पॉइंट्स टेबल में आप देखें तो पंजाब की टीम अब यार कितना ही अच्छा कर लेगी।
ठीक है।
अगर गुजरात की टीम जीतती है तो पॉइंट्स टेबल में आपको टेंशन दिखाई देगा टीमों के बीच में कि हर एक मैच जीतने पे कोई टीम ऊपर जा रही है, कोई नीचे आ रही है। पंजाब को जीत कर, पंजाब और आरसीबी तो अब जीत भी जाएगा तो क्या फ़ायदा होगा, इतना कुछ बदलेगा नहीं।
हम्म,
इसलिए मैं चाहूँगा कि गुजरात ही जीते, अच्छा मैच हो बस। लेकिन गुजरात की परफॉर्मेंस जो है इस वक्त मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है, क्योंकि आपके पास मौका था कि आप एक अच्छी जीत हासिल कर लें। रन खाली आपको एक सौ तैंतालीस बनाने थे, आप कम से कम तीन चार ओवर पहले मुकाबले को जीत सकते थे, लेकिन सुस्त बल्लेबाजी के कारण ऐसी स्थिति में आ गई है पंजाब की टीम, माफ़ कीजिए गुजरात की टीम, कि यहाँ से वो हार भी सकते हैं, कुछ और विकेट आ जाएंगे तो हार भी सकते हो मैच को।
बिल्कुल हार सकते हैं।
<clears throat> ओवर की अब पांचवी गेंद, बाएं हाथ से राउंड द विकेट, स्टंप्स की लाइन में गेंद, उसको उठा के मारा गेंद सीधे लॉन्ग ऑन के ऊपर से छक्के के लिए।
ओए छक्का है, उमर जाई का छक्का, ये पहला छक्का है उनका और काफ़ी कमाल का शॉट। स्लॉट में गेंद आई थी और उसको उठा दिया था बॉलर के सर के ऊपर से, कोई चांस नहीं किसी भी खिलाड़ी के पास और कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ेगा इस छक्के की मदद से अजमतुल्ला उमर जाई का।
उमर जाई।
ओवर की अगली गेंद, लास्ट बॉल जो थी उस पर कोई रन नहीं आया। लेग स्टंप की ओर हटते हुए कट करने की कोशिश की थी, अंडर कट गेंद को कर बैठे और ओवर समाप्त हो गया पारी का तेरहवां। तेरह ओवरों के बाद छियासी पे तीन है गुजरात का स्कोर, बयालीस गेंदों पे सत्तावन रनों की ज़रूरत है। जीटी का इस बार टीम बहुत हल्की लग रही है बिना शमी और हार्दिक के।
हाँ भाई अग्रीड, बहुत हल्की है इन दोनों के बिना।
श्रेयांश भाई बिल्कुल सही बात कह रहे हैं आप। आ, और भी कोई इंजर्ड है इस टीम में?
इस टीम में शमी और हार्दिक तो चला गया, यही है और कोई नहीं था ऐसा कुछ तगड़ा बल्लेबाज या गेंदबाज।
हम्म तो इसके बाद अगर बल्लेबाजी एक बार चेक की जाए तो जी,
शाहरुख खान, राहुल तेवतिया ये बचे हैं, राशिद खान भी बचे हैं,
साई किशोर, राशिद खान, नूर अहमद तक बैटिंग है।
नूर अहमद बल्लेबाजी करते।
थोड़ी बहुत,
ओवर की अब दूसरी गेंद, लिविंगस्टन दाएं हाथ से round the wicket, off stump पे गेंद थी, उसको ड्राइव किया, गेंद जाएगी वाइडिश लॉन्ग ऑफ पे, खिलाड़ी पीछे तैनात, एक सिंगल मिल जाएगा, सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ के होता हुआ सत्तासी, तीन विकेट के नुकसान पे।
बहुत कम।
उमर उमर जाए नहीं, नूर अहमद, हाँ वही ना, बल्लेबाज नहीं है वो, हल्की फुल्की सिंगल डबल।
उमर जाई बहुत कम करते हैं बल्लेबाजी। हाँ सॉरी, नूर अहमद, हाँ हाँ, वो चहल से थोड़े बेटर होंगे बस। <laughs> इस ओवर की तीसरी गेंद जो थी उसको लेग स्टंप की ओर हटते हुए खेलना चाहते थे ऑफ साइड में, गेंद लॉन्ग ऑफ पे गई और एक रन मिला। गुजरात का स्कोर हो गया अट्ठासी तीन विकेट के नुकसान पे। तेरह दशमलव तीन ओवरों के बाद उनतालीस गेंदों पे पचपन रनों की ज़रूरत है यहाँ से इस मुकाबले को जीतने के लिए। For which IPL team has David Miller been more impactful, PBKS और GT? PBKS.
हम्म
कट किया गया था गेंद को, डी पॉइंट की ओर गेंद जा रही है, एक सिंगल और स्कोर नवासी पे तीन आफ्टर थर्टीन पॉइंट फोर ओवर्स। मुझे भी गुजरात का समझ समझ नहीं आ रहा है, राजू का कहना है। ओवर की पांचवी गेंद आ रही है और सामने होंगे लिविंगस्टन के उमर जाई, एक सिंगल वो ले लेंगे और इस सिंगल के साथ नब्बे पे तीन गुजरात हो जाएगा। लेग स्टंप की ओर हटते हुए गेंद को धकेला था कवर की ओर और, तेज सिंगल पूरा किया था। इस सिंगल के साथ डबल डिजिट्स में उमर जाई और यहाँ से सैंतीस गेंदों पे तिरपन रनों की ज़रूरत है गुजरात को इस मुकाबले को जीतने के लिए। लिविंगस्टन की गेंदबाजी को राज कैसे देखते हैं आप? लगभग चार ओवर हो गए हैं आज।
इस मैच में तो तोड़ दिया, बहुत ही मतलब बड़े विकेट लिए जो लिए।
बैटिंग से ज़्यादा बॉलिंग से इन्होंने इम्पैक्ट डाला ना,
हाँ और आपने देख मिस कर दिया शायद, शुभमन गिल और इनके बीच में नोक झोंक भी हुई। हाँ जी,
हैं आउट होने के बाद
पहले
और पहले भी, और
पहले।
सेलिब्रेट किया
आउट होने के बाद तो खिसिया गए, एकदम चिल्ला के दिखाया उनको शुभमन गिल को, और वो बेचारे क्या करते, भोले वाले मुंह लटका के चले गए।
प्रबल गुप्ता जी का कहना है aggressive IPL team this year, Head Abhishek Sharma, Surya, Pooran, Russell, MSD, Ashutosh, Bumrah, Chahal, Kuldeep, Arshdeep, impact players में रिंकू, नरेन, डीके और बोल्ट। सर परफेक्ट टीम है।
एकदम एक नंबर टीम है, इसमें मैं कुछ भी आगे पीछे नहीं करना चाहूँगा। मे बी मतलब अर्शदीप को लेकर मैं बहुत ज़्यादा आश्वस्त नहीं हूँ, तो will have to look at that. But apart from that
Arshdeep को लेके आप आ, इतना आ, कौन हम्म
अभी फॉर्म नहीं है, करंट फॉर्म की बात कर रहा हूँ मैं। मैं ये बात नहीं कर रहा कि वो कभी काम आएंगे, आए हैं नहीं आए हैं, इस पे बात नहीं कर रहा।
हम्म।
वो अभी काम के हैं या नहीं, अभी नहीं लग रहे ज़्यादा।
तो अभी आ, इस टीम में जो प्रबल गुप्ता जी ने लिखी है उसमें किस किसको रिप्लेस करेंगे आप अर्शदीप से?
हम्म। उन्होंने जो बोल्ट का नाम दिया वो बाहर का है, तो उससे मैं उसको रिप्लेस कर नहीं सकता, क्योंकि उन्होंने नहीं, उन्होंने इम्पैक्ट प्लेयर्स में रिंकू, नरेन, डीके और बोल्ट, एक पेस बॉलर जो नाम दिया है वो बाहर का है।
क्यों हेड? हम्म। आ, और बाहर के आप खिला कौन रहे हैं? हेड खिला रहे हैं आप, पूरन, रसल, तीन ये हैं और चौथा प्लेयर नहीं है तो ले सकते हैं आप, क्योंकि तीन ही प्लेयर हैं।
हम्म। हाँ, okay.
He smart that ways.
नहीं, बट मैं वर्ल्ड कप की टीम के हिसाब से सोच रहा हूँ कि मैं अगर अपने चार प्लेयर्स रखना चाहूँगा तो
हम्म। फिर आप किसे, सिराज, बुमराह और शमी?
श्योर नहीं है अभी, अभी श्योर नहीं है।
नहीं।
बुमराह और शमी होंगे, फिर उसके बाद सिराज अभी श्योर नहीं है।
हम्म।
और मैं आज पहले भी ये बात कर रहा था कि क्योंकि बहुत ज़्यादा बैटिंग फ्रेंडली विकटें रही हैं, इम्पैक्ट प्लेयर का भी रूल जो है वो भी बल्लेबाजों के काम आया है, बैटिंग करने वाली टीमों के काम आया है ज़्यादातर, तो उसकी वजह से बड़े बड़े स्कोर्स भी बहुत बौने साबित हुए हैं।
हम्म, आईपीएल में अभी तक। हम्म।
तो आप गेंदबाजी की गुणवत्ता का अंदाज़ा लगा नहीं सकते एक्चुअली कि कौन कितने पानी में है और नहीं है।
यस। हम्म।
तो इस आईपीएल का प्रदर्शन देखकर जो पिचों की स्थिति है, गेंदबाज कौन क्या कर रहा है और नहीं कर रहा है, इसका अंदाज़ा लगाना थोड़ा मुश्किल है। बैटिंग में आपको बहुत लोग दिख जाएंगे जो मतलब खूब दावेदारी पेश कर रहे हैं, हैं? एक विकेट कीपिंग वाले स्लॉट के लिए कितने लोग हैं जो लाइन में हैं?
हाँ, बहुत सारे हैं, संजू सैमसन है, ऋषभ पंत है, केएल राहुल है, बहुत।
बैटिंग में भी आप देखिए तो मतलब आपको बहुत लोग मिल जाएंगे जो प्योर बैट्समैन है और वो बहुत अच्छा खेल रहे हैं। मिडल ऑर्डर में
तो अभी तो सिचुएशन ही यही है ना कि ओपन कौन करेगा। अगर रोहित विराट ओपन कर रहे हैं तो यशस्वी जैसे खिलाड़ी कहाँ जाएंगे।
कहाँ जाएंगे, ये बात है। अब ऐसे में मतलब अलग अलग स्पॉट्स पे खेलना आना फ़ायदे का सौदा साबित होता है।
हम्म। और अभी सिचुएशन तब है जब श्रेयस अय्यर को तो हम काउंट ही नहीं कर रहे हैं,
नहीं, हम नहीं काउंट कर रहे और उनको मे बी खिलाया भी नहीं जाएगा।
क्योंकि ओडीआई में हो गया, वहीं तक सीमित है वो अभी शायद प्लान्स में।
हाँ, अब ओडीआईज में तो बहुत अच्छा खेलते हैं, ओडीआईज में हमेशा से अच्छा खेलते आए हैं, तो वहाँ तो खेलेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टी ट्वेंटी में थोड़ी दिक्कत है।
हाँ। हम्म। यही है जो सिचुएशन अभी इंडिया फेस करी, कभी सोचा भी नहीं था हमने कि हमारे पास इतने पूल ऑफ टैलेंट होगा,
ये प्रॉब्लम ऑफ प्लेंटी तो कभी सपने में भी नहीं आया था हमारे कि प्रॉब्लम ऑफ प्लेंटी होगा, कि इतने लोग हो जाएंगे कि किसको खिलाएं और किसको ना खिलाएं, इस पे चर्चा करनी पड़ेगी।
एक्सपेक्ट ही नहीं किया था।
क्या मतलब सुखद एहसास होना चाहिए अभी? नहीं?
हम्म, हाँ, लेकिन हम लोग यूज टू नहीं है ना इस तरह के सिचुएशन की, तो अभी उसे यूज टू होने में टाइम लग रहा है हमें, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में इस तरह का सिचुएशन है शायद कि मतलब बहुत प्लेयर्स रहते हैं, लोकल टैलेंट भी है।
हम्म तो हमें हाँ ये तो बात है, करेक्ट।
इंग्लैंड में भी रहा है कि मतलब पूरी पूरी स्क्वाड चेंज करी है उन्होंने।
और इंग्लैंड तो यहाँ वहाँ से भी प्लेयर्स ले आता है।
हाँ, तो इंडिया ने पह, बहुत अपने मतलब अपनी क्रिकेटिंग हिस्ट्री में शायद पहली बार इस तरह का फेज है कि कंसिस्टेंटली इतना बड़ा पूल ऑफ टैलेंट है हमारे पास।
हाँ, पिछले कुछ सालों से।
हाँ।
आ, मोटा बाहरी किनारा था, ओवर की पहली गेंद पे एक सिंगल मिला और इस सिंगल के साथ गुजरात का स्कोर हो गया है बयानवे, तीन विकेट के नुकसान पे चौदह दशमलव एक ओवरों के बाद। पैंतीस गेंदों पे इक्यावन रनों की ज़रूरत है और बाकी मुकाबलों में जितना आसान ये लगा होगा आपको, इस मुकाबले में उतना आसान ये नहीं है क्योंकि ये पिच बैटिंग के लिए उतनी आसान नहीं है।
हम्म। जशनप्रीत से सिंह पूछ रहे हैं top, I want top four, वो बोल रहे हैं, अपना बता रहे हैं पहले। राजस्थान नंबर टू, हैदराबाद, तीसरा के के आर और चौथा एम आई। ओके, यहाँ पर दूसरी गेंद इसको खेला उमर जाई ने टुवर्ड्स कवर और एक सिंगल बटोर लिया। साई सुदर्शन पे आ गई स्ट्राइक। तो आपसे पूछते हैं, आपको क्या लग रहा है टॉप फोर कौन होने वाले हैं?
कोलकाता, राजस्थान,
ओके, हम्म, हैदराबाद।
हैदराबाद और फोर्थ स्पॉट के लिए भसड़ है।
फोर्थ स्पॉट के लिए आप श्योर नहीं है अभी तक? चेन्नई नो,
नहीं, बाएं हाथ से over the wicket, leg stump पे गेंद थी और बैट पे लगी या पैड पे? बैट पे लगी है, फाइन लेग सीमा रेखा के बाहर चली गई, चार रन मिल गए और इस चौके के साथ गुजरात का स्कोर हो गया तिरानवे से बढ़ के संतानवे, तीन विकेट के नुकसान पे चौदह दशमलव तीन ओवरों के बाद। पॉइंट्स टेबल आपको दिखाते हैं और मे बी एक बेटर आइडिया मिलेगा उससे। तो ये रहा points table. Rajasthan, Kolkata, Hyderabad, that
pretty much certain.
हाँ
लेकिन राजस्थान लास्ट टूर्नामेंट में इसी तरह की पोजीशन से स्लिप भी किया था।
मैं तो अभी जो स्थिति है उसके हिसाब से ओए प्लेड ऑन हो गए हैं सुदर्शन, अच्छी बैटिंग कर रहे थे।
ओह,
तैंतीस पे इकतीस इस पिच पे जैसी स्थिति है कोई बुरा मतलब नहीं था अभी तक उनका प्रदर्शन, लेकिन नीचे रहती हुई गेंद थी जिस पे प्लेड ऑन हो गए हैं। बैट जितना नीचे आना चाहिए था उतना नीचे नहीं आ पाया और बैट पे टकराने के बाद गेंद चली गई, स्टंप्स पे जा लगी और चौथा विकेट गिर गया गुजरात का। संतानवे पे चार हो गया स्कोर। जीटी का साई सुदर्शन आउट और ये Sam Curran को मिलने वाली क्या दूसरी सफलता?
इतनी
आई थिंक ये दूसरी सफलता है Sam Curran के लिए।
लेकिन इतनी अच्छी गेंद थी जितना बड़ा सेलिब्रेशन कर दिया यहाँ पर Sam Curran. I don't think दूसरा है, उनका पहला ही विकेट है शायद।
अच्छा,
हाँ, क्योंकि दो विकेट uh, मिले Liam Livingstone को, एक विकेट uh, उसके अलावा रबाडा को मिला है क्या शायद? uh, एक बार चेक करना पड़ेगा।
पहला
पहला ही है Sam Curran का। आ, तो एक बार फिर जब हमें लग रहा था कि जीटी थोड़ा कंफर्टेबल हो गई है, शायद आसानी से जीत के लिए क्रूज कर जाएंगे, एक बार फिर अंडर प्रेशर अपने आप को पा रही है अब गुजरात टाइटंस इस मैच में।
हम्म।
और मैं एक कमेंट आपने लिया, मुझे उस पर चर्चा करनी थी आपसे।
हम्म।
इट वाज रिगार्डिंग पांड्या की कैप्टनसी, कि पांड्या की कैप्टनसी इसलिए अच्छी थी कि गिल फॉर्म में थे।
हम्म। हम्म।
ये वाइस वर्सा भी तो हो सकता है, क्योंकि पांड्या कैप्टन थे इसलिए इतना फ्रीडम था गिल के पास।
इसलिए गिल का, हाँ।
अब जब कैप्टनसी आ गई है, अब वेरी यंग कैप्टन, उससे पहले कैप्टनसी चखी नहीं है, तो he is not able to manage the pressures of managing a side जो अपने डेब्यू में आईपीएल जीत गया था, सेकेंड सीजन में फाइनल पहुंचा था, बहुत क्लोज आके हारे थे।
hmm. हम्म।
उस तरह का फ्रेंचाइज जो कैलिबर रखता है लगातार टॉप में पहुंचने का, उसको लीड करने का प्रेशर झेल नहीं पा रहे, इसलिए शायद बैट से उतना परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं।
इसका काउंटर ये है, इसका काउंटर ये है कि मतलब हार्दिक की वजह से अगर यहाँ हुआ होता तो हार्दिक तो फिर गए मुंबई, वहाँ तो नहीं हो पा रहा है।
हम्म हाँ, नहीं हार्दिक की वजह से नहीं, मैं गिल की बात कर रहा था।
हम्म।
I am not talking about Hardik, मैं बोल रहा हूँ कि गिल क्यों
नहीं, अगर आप कह रहे हैं कि हार्दिक की कप्तानी में ये पॉसिबल हुआ तो हार्दिक तो कप्तान है मुंबई के, वहाँ तो कुछ भी नहीं हो पा रहा है।
नहीं, मैंने आ, उनकी कप्तानी के लिए नहीं बोला था बहरहाल।
मैं बस बात करने के लिए बोल रहा हूँ, मेरे को कोई भसड़ नहीं करना है।
हाँ नहीं नहीं नहीं, मैं भी उसी लिए बोल रहा हूँ कि मेरा जो आ, वो था क्वेश्चन मार्क, वो उन्होंने गिल को क्रिटिसाइज करते हुए लिखा था रादर देन मैं I am not in favour of Pandya's captaincy या कुछ भी, बट मैं वो बोल रहा हूँ कि गिल का जो बैट का परफॉर्मेंस था, हो सकता है उसका रीज़न ये भी था कि I am not saying कि पांड्या की कैप्टनसी अच्छी थी या बुरी थी, मैं ये बोल रहा हूँ कि because he had the captaincy role, Gill के ऊपर प्रेशर नहीं था, Gill was playing very freely.
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ हाँ, ये तो अग्रीएबल है।
इस साल ये बोल रहा हूँ मैं,
हाँ नहीं, ये तो माना जा सकता है। सत्यम भाई, आरसीबी का क्या होगा इस बार? सर वो बॉटम ऑफ द टेबल पे ना रहें इसके लिए कुछ मैचेस उनको जीतने पड़ेंगे, जो अभी उनके लिए संभव ही नहीं लग रहा, क्योंकि आठ मुकाबले सर, ये देखिए आप, सॉरी तो क्रिकबज था, अम्म, अब दिख जाएगा आपको। आठ मुकाबले खेल लिए और सिर्फ एक में जीत मिली है। और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये उनका पहला मैच था या दूसरा? पहले दूसरे में से कोई एक मैच था, आई थिंक दूसरा मैच था।
शुरुआत में ही जीते थे आई थिंक सेकंड।
हम्म। और फिर उसके बाद से ये जीते ही नहीं अभी तक। तो कुछ मैचेस जीते हैं पहले। पॉइंट्स टेबल में सबसे नीचे रहना भी बहुत शर्मनाक है, वो किसी और टीम के लिए छोड़ दो आप। क्या उतना भी कर पाएगी बैंगलोर? ये
मुझे नहीं लग रहा है, मुझे सही में बिल्कुल अभी ऐसी सिचुएशन, आज का मैच खासकर जब आपने बना लिया था इतना प्रेशर लास्ट में, एटलीस्ट सुपर ओवर तक तो जा सकते थे, तीन छक्के भी मार ही दिए थे आपने, एक सिंगल, बस एक सिंगल चाहिए था। जो कॉटन बोल्ड हो गए लास्ट में वो खैर डिसअपॉइंटिंग उनके फैंस के लिए ज़्यादा है। उनके फैंस क्या बोल रहे हैं, अगर उनके, उनका कोई फ़ैन सुन रहा है तो आप बताइए आरसीबी का क्या लग रहा है आपको, क्योंकि यहाँ पर हम तो कुछ उम्मीद नहीं रख रहे हैं उनसे।
लो फुल टॉस गेंद थी, मोटा बाहरी किनारा लेकर गेंद जा रही है पॉइंट की ओर, डीप पॉइंट पे खिलाड़ी हैं, दो रन मिल जाएंगे और स्कोर हो जाएगा गुजरात का 103, चार विकेट के नुकसान पे 15.1 ओवर के बाद। एक सीज़न में सबसे कम मुकाबला किस टीम ने जीता है, ये भी एक रिकॉर्ड होगा, चेक करो। यस, बहुत इंटरेस्टिंग है, ज़रूर चेक करेंगे हम।
Sam Curran as a player impressed me a lot when he came into the scene.
हम्म
अभी मुझे बहुत ऑर्डिनरी लग रहे हैं जिस तरह का पैसे के साथ इनको खरीदा जा रहा है लगातार दो तीन साल में, क्या आपको और परफॉर्मेंस रही ना रही हो, uh, पर एटीट्यूड उस तरह का ये a big player kind of attitude जिस फ्रेंचाइज में गए, चेन्नई के लिए भी कुछ अच्छी परफॉर्मेंसेस थी, लेकिन क्या आपको लगता है वो जस्टिफाइड है अभी तक का परफॉर्मेंस जो uh, इन्होंने इन्होंने दिया है आईपीएल में?
उस लायक तो कभी नहीं।
हालांकि एक और विकेट हो गया है यहाँ पर, शायद बड़ी अपील हुई है, जी हाँ विकेट हो गया है यहाँ पर।
उमर जाई,
उमर जाई ने निक कर दी है गेंद और सीधा विकेट कीपर के हाथों में, बड़ी अपील और विकेट मिला। तो Punjab back in, back in and how. यहाँ पर तो मैच इंटरेस्टिंग कर दिया है। जो लोग बोल रहे थे कि मैच बोरिंग हो रहा है, बिल्कुल नहीं, यहाँ पर अभी भी पंजाब ने पकड़ छोड़ी नहीं है। पांच विकेट गिर चुके हैं गुजरात के, 103 पर पांच, 28 गेंदों में 40 रन रिक्वायर्ड है। यहाँ से भी डिफिकल्ट होने वाला है, बैटिंग उतना डीप नहीं है।
बिल्कुल ये मैच भी इंटरेस्टिंग होगा, ये इतनी आसानी से दोनों में से कोई टीम नहीं जीतने वाली है।
यस, फंसेगा।
और भाई सवाल पूछा गया था अभी थोड़ी देर पहले, अंशुमन भाई ने पूछा था सबसे ज़्यादा हारा कौन है एक सीज़न में। दिल्ली डेयरडेविल्स 2013 में 13 मुकाबले हारी थी, जो एक रिकॉर्ड है। डेक्कन चार्जर्स 2008 में 12 मुकाबले हारी थी।
पहले जो पहला एडिशन था आईपीएल का, और फिर अगले साल जीत गए।
हाँ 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 बिल्कुल, फिर वो जीत गए थे, फिर वो जीत गए थे।
<laughs>
2012 और 2013 में पुणे वॉरियर्स इंडिया ने 12-12 मुकाबले हारे थे।
अरे,
दिल्ली डेयरडेविल्स जब टीम हुआ करती थी 2014 में वो 12 मुकाबले हारे थे। डेक्कन चार्जर्स 2012 में 11 मुकाबले हारी थी।
और इसके बाद शायद 2012 के बाद ही एज अ फ्रेंचाइज वो एग्जिस्ट करना बंद हो गए थे। हैदराबाद फिर सनराइज हैदराबाद हो गया था ना डेक्कन चार्जर्स,
हम्म मेरे को बिल्कुल याद नहीं है, साल वाल याद नहीं रहता मेरे को।
क्योंकि डेक्कन ग्रुप जो था उनके
सब मेरे पास इंटरनेट है, I rely on my internet. If you want some information I get it, I get it for you.
current get it
दाएं हाथ से ओवर द विकेट कट किया गेंद को, गेंद जा रही है डीप पॉइंट की ओर, एक रन मिलेगा और इस सिंगल के साथ गुजरात 104 पे 5, 15.3 ओवरों के बाद 27 गेंदें उनतालीस रनों की ज़रूरत है। M S D should play in T twenty World Cup, he is the best keeper of all time. और इस सीज़न हम सब उनकी फिनिशिंग तो देख ही रहे हैं। महर्षि पटेल जी का एक कमेंट आया है।
मतलब
सर बिल्कुल, अगर धोनी खेलने के लिए तैयार हो जाएंगे तो मैं भी उनको खिलाने के पक्ष में हूँ। I think Dhoni should play for India and he should continue to play for India for the next at least
अच्छा 10-15 years.
8 years.
अच्छा,
For the next 8 years. By then, by then your next wicket keeper will be ready.
at least in the major tournaments, at
Pant will be ready by then.
to play for the next 2 years.
<laughs> Maybe he also plays for the next 15 years, who knows. Uh, Virat को आज आउट दिया, उसके बारे में क्या बोलते हो?
Out थे।
रमेश चौधरी जी का ये कमेंट आया है। दाएं हाथ से round the wicket, off stump के बाहर की गेंद पुश किया है गेंद को पॉइंट की ओर और रन कोई नहीं। 104 पे 5 गुजरात का स्कोर 15.4 ओवरों के बाद। जब आप सामने वाले फ्रेम से देखते हैं तो आपको लगता है कि शायद ये नो बॉल है, क्योंकि बैट पे शोल्डर पे आके गेंद लग रही है और आपको उस एंगल से लगेगा कि ये बहुत ऊपर है।
हम्म।
लेकिन जब आप स्क्वायर ऑफ द विकेट का जो कैमरा होता है उस एंगल से देखेंगे तो पाएंगे कि क्रीज के बाहर है virat kohli और गेंद एंड अप करती वेस्ट के नीचे।
हम्म।
अब क्या होने लगा है आईपीएल में, टूर्नामेंट स्टार्ट होने से पहले ही सभी खिलाड़ियों की हाइट माप ली गई है और आप चाहे कहीं भी खड़े हों, जो ओरिजिनली हाइट आपकी मापी गई थी उसके हिसाब से निर्णय आता है।
हम्म।
आप शॉट खेलते हुए कहीं भी चले जाएं, लेकिन आपको माना जाता है कि आप खड़े हैं अपनी क्रीज में और उस हिसाब से निर्णय दिया जाता है।
हम्म। ओके। हम्म। ओ,
टीवी वालों को करना ये चाहिए कि सुपर इम्पोज कर देना चाहिए एक एक्चुअली खड़ा कटआउट प्लेयर का।
तो जो रिप्ले दिखाते हैं उसमें तो, अ, जो प्लेयर आगे बढ़ा है फिर डिप कर रही है बॉल, वो ट्रेजेक्टरी
वो दिखाते हैं, बट प्लेयर को आगे बढ़ा हुआ दिखाने के साथ अगर तुम उसका ओरिजिनल पोजीशन भी दिखाओगे ना, जहां वो ओरिजिनली ही वाज स्टैंडिंग,
पीछे दिखा दोगे। हम्म। मतलब अगर क्रीज में होते तो कहाँ होते?
हाँ हाँ, तो आप उनको चार कदम आगे भी दिखा सकते हैं, बट जो ओरिजिनल जहां पे स्टांस था ना वो भी दिखाइए, तो उससे दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
हम्म। तो फिर वो कंफ्यूजन ही खत्म हो जाएगा। हम्म।
105 पे 5 गुजरात का स्कोर है, 16 ओवरों का खेल हो चुका है समाप्त, 24 गेंदों पे 38 रनों की जरूरत है। या मैच से पहले आप, मैच से पहले क्या, I am sure आपके पास इमेज होगी जब आपने मापा होगा हर प्लेयर को कि कितना हाइट वाला है कौन सा, तो वो पिक्चर ही डाल दो ना यार टीवी पे, उनको खड़ा कर दो वहाँ क्रीज में।
हम्म। हम्म। हाँ।
अगर कोहली के लिए अपील हुई है तो कोहली का कटआउट खड़ा कर दो, जो भी वर्चुअल कटआउट आपके पास टेक्नोलॉजी होगी, और उसके बाद कोई डिबेट की संभव, उसके बाद कोई डिबेट की गुंजाइश नहीं रह जाएगी।
हम्म। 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 हाँ, फिर वो जो क्वेश्चन मार्क्स और जो वीडियोस काट काट के लोग लगाते हैं वो होना खत्म हो जाएगा कि हाँ लीजिए, ये लीजिए प्रूफ।
हाँ बिल्कुल। क्या आपको लगता है कि कोहली को गलत आउट दिया गया?
मुझे तो नहीं लग रहा, मैंने रिप्ले देखा, मुझे <laughs>
कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो को एल्गोरिदम में पहुंचाइए लाइक पे लाइक करके, और पेज को फॉलो भी कीजिए। Thank you so much.
Subscribe कीजिए। और एक, अ, हमारे श्रोता उन्होंने कमेंट किया था कि आप लोग अब, अ, पता नहीं चलता, नोटिफिकेशन नहीं आता, तो आप एक बार बेल आइकन जो है उसे दोबारा, अ, प्रेस कर दीजिए, अ, एक बार टैप करिए, वो, अ, बेल आइकन हट जाएगा, फिर दोबारा आएगा, तब आपको शायद नोटिफिकेशंस दोबारा आ जाएं।
करके देख लीजिए। <laughs> बाकी तो यूट्यूब खुद बताएंगे कि <laughs> कब नोटिफिकेशन पहुंचेगा इतने सब्सक्राइबर्स के पास।
हम्म, एक सीजन में, अच्छा ठीक है, राजा की वाइफ को दिमाग नहीं है। Who is this?
Hmm, I don't know.
बस आज पंजाब जीतेगा, गगनदीप का कहना है। और शांश कह रहे हैं आजकल आईपीएल को जान के इंटरेस्टिंग बनाया जा रहा है। हाँ, ये ज़बरदस्ती के विवाद खड़े किए जा रहे हैं। और कोहली का डिसअपॉइंट होना जायज़ है, किसी भी खिलाड़ी को आउट दिया जाता है तो वो डिसअपॉइंट होता है, और कोहली का अपना तरीका है डिसअपॉइंटमेंट, फ्रस्ट्रेशन एक्सप्रेस करने का, विच इज़ फाइन।
Hmm,
बट इसका मतलब ये नहीं कि जो अंपायर का फैसला है या जो टेक्नोलॉजी का फैसला है वो गलत है। वैसे तो फिर
आई थिंक जब विराट वापस गए होंगे ना ड्रेसिंग रूम में, जब उन्होंने देखा होगा तब he is also realised I think.
LBW हो जाएंगे मुझे लग रहा है। अगर ले लिया रिव्यू तो फिर आउट है, ले लिया है रिव्यू। हाँ, मेरा ये कहना था, तो कोहली गुस्सा होने को गुस्सा हो सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि टेक्नोलॉजी गलत है।
हम्म, हाँ
तो फिर एलबीडब्ल्यू के एलबीडब्ल्यू के फैसले भी डीआरएस की मदद से ही दिए जाते हैं। तो अगर आप ये नहीं मानेंगे कि ये तो भी गलत आउट दे रहे हो, तो फिर एलबीडब्ल्यू के फैसले भी गलत हो जाएंगे, क्योंकि टेक्नोलॉजी हॉकाई यहाँ भी है, हॉकाई वहाँ भी है।
तो फिर हाँ यस, ये सीधा जाके थाई के करीब लगा है क्योंकि स्वीप करने गए थे, मिस कर दिया राहुल तेवतिया ने। और जिस तरह से मुझे दिख रहा है, या तो ये इम्पैक्ट, इम्पैक्ट के चक्कर में नॉट आउट रहेंगे या फिर अंपायर्स कॉल पे बच जाएंगे, क्योंकि अंपायर्स कॉल तो नॉट आउट है। या आपको लग रहा है आउट ही होंगे?
आ, मुझे आउट लग रहा है बाबा। अगर ये बाउंस नहीं हो रही है बॉल स्टंप्स के ऊपर से तो then he is gone, he is gone, if you ask me he is gone.
hmm,
तो भाई ये विकेट तो मुझे जाता हुआ लग रहा है। Punjab will consider themselves very very unfortunate if they don't end up getting a wicket here, because it looked close to plumb to me. हालांकि उसके बाद कोई रिप्ले नहीं दिखाया गया है। एंड डोंट,
इम्पैक्ट के चक्कर में भी तो अंपायर्स कॉल पे बच जाते हैं कई बार।
हाँ नहीं, कई बार नहीं, अगर इम्पैक्ट हो गया अंपायर्स कॉल तो फिर तो बचेगा ही बचेगा, फिर बचेगा ही बचेगा।
हाँ
लेकिन ये तो मुझे लग रहा है कि प्लम्ब है। देखो अगर गेंद जाएगी तो स्टंप्स के ऊपर से जाएगी।
नहीं, मैं आउटसाइड वो जो विकेट है उसके ऑफ का विकेट ना।
आपको लग रहा है कि आउटसाइड ऑफ चली जाएगी, ऑफ स्टंप को मिस कर जाएगी। नहीं, वो बहुत धंसे हुए हैं अपनी क्रीज में।
हम्म,
आप देखिए बॉल अभी भी स्टंप्स की लाइन में है।
नहीं जो विकेट,
आपको मिडल और ऑफ स्टंप दिख रहा है
हम्म,
या आपको मिडल और लेग स्टंप दिख रहा है? आई थिंक आपको मिडल और लेग स्टंप दिख रहा था।
हाँ
ये देखिए, नहीं है, ये मिस नहीं करेगी।
प्लम है, आउट है ये।
दिस इज गॉन।
अ, नहीं नहीं, पिचिंग आउटसाइड लेग,
ओ हाँ, क्योंकि ग्रिप चेंज कर दिया था, क्योंकि ग्रिप चेंज कर दिया।
पिचिंग आउटसाइड लेग है, यस पिचिंग आउटसाइड लेग है।
हाँ, अगर उनका जो ओरिजिनल स्टांस है उस हिसाब से लेग स्टंप के बाहर बॉल पिची तो लेग स्टंप के बाहर ही रहेगी।
आ, हाँ
ग्रिप चेंज करने से कुछ भी नहीं होगा। तो yes, we missed, we missed out on that subtlety, but I get it why he was been given not out, but भाई अगर वो पिचिंग वाला इशू नहीं होता तो इम्पैक्ट लाइन में था, बैंग ऑन और हिटिंग भी होता, बट वो लेग स्टंप की आ, के बाहर गेंद पिच हुई थी।
he is a left handed batsman ना। हाँ तो बिल्कुल सही था। उन्होंने ट्रैक भी कर लिया था कि इस तरह के शॉट के लिए जाएंगे, शायद उसी लिए पिच चेंज हुई, वरना तो इस तरह का नहीं दिखता आपको पिचिंग आउटसाइड लेग।
मैच फंस गया, अमन भाई कह रहे हैं, अंशुमन भाई कह रहे हैं कि गुजरात बोल रहे पंजाब आप जीत जाओ और पंजाब बोल रहे कि गुजरात आप जीत जाओ।
हम्म।
मैं सोच रहा था कि धोनी भाई 40 या 50 वर्ष और खेले इंडिया के लिए।
<laughs>
अंशुमन भाई ने कहा है very cute, very cute.
very Nice.
भाई जहां पर लोग लगभग 300 रन बना देते हैं वहां आज गुजरात 140 नहीं बना पा रहा है। ये क्या मामला है? पिच, पिच का तो बहुत बड़ा योगदान होता है ना।
हाँ, पिच पिच का फर्क है।
फ्लैट ट्रैक्स तो फ्लैट ट्रैक्स हैं, वहाँ जो आप बैटिंग कर पाएंगे वैसी बैटिंग आप ट्रिकी पिचेस पे नहीं कर सकते हैं। तो वही यहाँ हमें देखने को मिल रहा है। हर मैच में जहाँ जहाँ नहीं है ना बैटिंग पिच फ्लैट, वहाँ बल्लेबाजों को दिक्कत हो रही है। ये उन मैदानों में से एक है जहाँ बल्लेबाजों को लगातार हमने देखा है कि दिक्कत हुई है। स्टंप्स की लाइन में गेंद ढीले हाथों से पुश किया तेवतिया ने, भागना थोड़ा मुश्किल हो गया उनके लिए पहले के मुकाबले। दो सीजन पहले तेज़ भागते थे, लेकिन तब भी दो रन पूरे कर लिए गए और इन दो रनों के साथ स्कोर हो गया है गुजरात का 113 पाँच विकेट के नुकसान पे 16.4 ओवरों के बाद। परितोष, आपको अगर प्रेडिक्ट करना पड़े कि यहाँ से कौन जीतेगा इस मुकाबले को, 20 पे 30 है, तो आप किसको बैक करेंगे?
I still want GT, but uh,
You think Punjab is going to win?
yes.
I thought Punjab is going to win a long time ago. At mid innings, I think I had predicted. Yes.
Okay.
Sometimes I do predict. I don't predict often, but when I predict, I put Sahil to shame.
<laughs>
इस ओवर की पांचवी गेंद स्वीप कर दिया है, गेंद जा रही है फाइनल की ओर चार रनों के लिए और इस चौके के साथ गुजरात 117 पांच विकेट के नुकसान पे 16.5 ओवरों के बाद।
छः चौ
कमेंट्स आते रहने चाहिए, धन्यवाद। 19 गेंदे 26 रनों की जरूरत है और इस चौके से थोड़ा सा रिलीफ मिलता हुआ जीटी को, गुजरात को,
ऐसे हर ओवर में एक आध शॉट ही चाहिए, ज्यादा रिक्वायरमेंट है।
तो फिर जीत जाएंगे।
हाँ
हाँ, मतलब इतना प्रेशर आपको बनाना पड़ेगा कि भाई एटलीस्ट ऐसे ओवर्स तो नहीं दे सकते तेरह रनों के।
हाँ, ये तो नहीं कर सकते।
एक ओवर में एक चौका फिर भी ठीक है, लेकिन हर बॉल पे आपको इस ओवर में रन के लिए मतलब
पहली बॉल डॉट के बाद सारी बॉल रन्स के लिए गई।
सारी बॉलों पे रन आए हैं, तो ये गलत बात है भाई।
हम्म।
डिसाइड कर लो, या तो चौके खाओ या फिर हर बॉल पे रन दो। हर बॉल पे रन दे रहे हो तो चौके मत दो।
नहीं तो विकेट दो, विकेट ले लो ना। <laughs> फिर भी बैलेंस आउट करने के लिए प्रेशर का कुछ तो सिचुएशन हो।
यहाँ से तीन ओवरों में हर ओवर में एक विकेट भी आ गया और तब भी इतने रन बन गए, तो फायदा क्या है?
अट्ठारह पे पच्चीस तो यार फिर भी काफी गेटेबल हो गया, वो एक चौके ने गेम चेंज कर दिया।
अब गेटेबल हो गया। एक चौके ने एक एक्स्ट्रा चौका लग गया पिछले ओवर में।
हम्म।
<clears throat> भाई कोहली वाली जो थी आज बकर, जो कोहली ने बकर किया, जो कोहली ने धमकाया अंपायर को, कोहली को जो आउट दिया गया, क्या वो सही था गलत था, इस पूरे घटनाक्रम पे आप क्या भाई सोचते हैं, ज़रूर मुझे बताइए।
हाँ। यस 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 यस, इसके बारे में हम बात कर चुके हैं राज के साथ। हाँ। हम्म।
और परितोष यस प्लीज़, आप क्यों नहीं बता रहे मुझे?
नहीं, इस बारे में मैं बात कर चुका हूँ राज के साथ एक बार, लेकिन फिर आपके साथ भी डिस्कस करेंगे, यही बोल रहा था।
ए, एक बार प्लीज पुनः अपने आप को जी दोहराएं दोहराएं अपने आप को।
आ, मुझे लगता है कि virat kohli का डिसअपॉइंट होना ठीक है जब तक वो फील्ड पर हैं, क्योंकि उन्होंने नहीं देखा उतना क्लियरली। आई थिंक जब he would have cooled off घर ड्रेसिंग रूम में जाके, तब ही वुड हैव रियलाइज कि नहीं, इट वॉज आउट, क्योंकि उन्होंने ये दिमाग में होगा कि मैं आ, मैंने शॉट खेला, मैंने बीमर तरह की बॉल खेली ऐसे, और फिर कैच उठला है, कैच कर लिया है, मैं रिव्यू के लिए गया हूँ, अंपायर क्यों आउट दे रहा है, टीम ठीक ठाक खेल रहा हूँ <laughs> क्यों इस तरह के आउट दिया गया है। तो आई अंडरस्टैंड द फ्रस्ट्रेशन, लेकिन वो आउट सही था। अब फैंस कुछ भी बोलें, उस पर कितनी रील्स बन जाएं, कितना सोशल मीडिया पर वायरल हो जाए, बट आउट <laughs> बिल्कुल बनाए, व्यूज़ मिल रहे हैं तो बिल्कुल बनाएंगे <laughs> लेकिन वो आउट था।
एक तो मैं भी बनाऊंगा
मेरे को शुरुआत में मैंने देखा तो लगा चांस है, लेकिन यहाँ पर राहुल तेवतिया की आपको दाद देनी पड़ेगी कि एलबीडब्ल्यू का चांस बनने के बाद भी प्रेशर उन पर नहीं दिख रहा है, वो ऐसा लग रहा है प्रेशर ऑपोजिशन पर ले जा रहे हैं।
शॉर्ट,
रबाडा की गेंदबाजी को इस तरह से खेला गया है जैसे एक इंटरनेशनल लेवल का टॉप बॉलर हो ही ना। स्लैम किया है इसको ऑफ साइड पर और लॉन्ग ऑफ की दिशा में चार रन बटोर लिए।
गलत बात,
जी
मैं कह रहा हूँ गलत बात है, ऐसे ट्रीट नहीं करना चाहिए Kagiso Rabada को। Kagiso Rabada और एनरिक नोकिया जब खेलते थे इंडिया की टीम के लिए, सॉरी दिल्ली की टीम के लिए, ब्लू की वजह से इंडिया हो गया, तो तब बहुत ही कमाल रिदम में गेंदबाजी करते थे दोनों एक साथ मिलके। लेकिन जब से रबाडा को रिलीज़ किया गया है तब से ना तो रबाडा सेम बॉलर रहे हैं और ना ही एनरिक नोकिया वो बॉलर रह पाए हैं जो वो थे एक ज़माने में जब वो खेलते थे एनरिक नोकिया के साथ। तो इन दोनों खिलाड़ियों का डाउनफॉल सा थोड़ा सा देखने को मिल रहा है पिछले कुछ समय के दौरान।
फंस गई, पेनल्टी चला गया पहले पहले तीन जीरो जीत रहे थे, तीन जीरो से तीन तीन हुआ, लास्ट मिनट पे गोल मारा कम्युनिटी में, फिर उसके बाद एक्स्ट्रा टाइम में भी गोल खाने वाले थे, ऑफसाइड हो गए, पेनल्टी में जीत गए, पेनल्टी पेनल्टी मिस कर दी, कम बैक करके जीत गए।
इस साल तो भाई पिचेज ही हैं इतनी मतलब फ्लैट कि आप गेंदबाजों को क्या बोलेंगे, कुछ नहीं बोल सकते आप गेंदबाजों को। इसलिए मतलब कौन कितने पानी में पता लगाना भी मुश्किल है। मुझे तो नहीं पता चल रहा कि फॉर्म ख़राब है किसी गेंदबाज का या वो बस विकेट फ्लैट है इसलिए पिट रहा है इस टूर्नामेंट के दौरान।
हम्म
123 पे 5 हो गया गुजरात का स्कोर 17.2 ओवरों के बाद। 16 गेंदों पे 20 की जरूरत थी लेकिन अब और कम रह जाएगी क्योंकि छक्का मार दिया गया है।
डेड।
डाउन द ग्राउंड टांग दी गई गेंद। शाहरुख खान आए, बलिष्ठ खिलाड़ी हैं, ये भी प्रोटीन का फुल ऑन सेवन करते हैं, सेहत देख के हम बता सकते हैं आपको। और छक्का मार दिया खटाक खड़े खड़े, ये ले भाई।
तो एक ओवर में दोनों तरफ से प्रहार के बाद ये गेम अब प्रिटी मच जीटी के कब्जे में है।
यप,
और राहुल तेवतिया और बढ़ावा भी दे रहे हैं शाहरुख खान को।
Shashank Shashank भाई का सवाल है और बॉलर्स वाली बात पे बहुत समय से बातचीत करना चाहते हैं।
Yes very good good ball.
सैडली शशांक भाई, I have no answers as of now. मैं आपको नहीं बता सकता कि बुमराह के अलावा कौन होंगे हमारे बाकी पेस बॉलर्स।
शमी तो ठीक हो जाएंगे,
अभी भी हाँ, हो जाएंगे तो वो तो खेलेंगे ही,
उनको शायद आईपीएल से हटाया भी इसीलिए गया है कि वर्ल्ड कप के लिए।
जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है। तो शमी और बुमराह तो खेलेंगे ही, लेकिन तीसरा पेस बॉलर कौन है ये अभी भी ओपन एंडेड क्वेश्चन है।
हम्म।
अभी इस पर कोई पुष्ट जानकारी नहीं है, खबर मतलब खबर नहीं, आंसर नहीं, जवाब नहीं, तो इसके लिए अभी थोड़ा और इंतज़ार करना पड़ेगा। <clears throat> यस अंशुमन भाई, बिल्कुल सही बात आपने सही, सॉरी राज मैंने आपको रोक दिया।
चौदह गेंदों पे तेरह। नहीं नहीं कोई नहीं,
कदमों का इस्तेमाल किया है और गेंद को खेला है down the ground long off सीमा रेखा के बाहर। अबे मैच खत्म हो गया ना, क्यों जा रहा है, बाय बोल के जाइए भाई। चल ठीक है जा यार तू यार, ठीक है कल आएगा परसों कभी भी,
अरे अल्ट्रा है, कल आने का अल्ट्रा है, कल कुछ है काम तो उसके बाद आता है।
कल ठीक।
चलिए कोई नहीं। परितोष भाई आए, बहुत बढ़िया लगा, आगे भी आइएगा, पीछे भी आइएगा।
दरवाजे सदैव खुले हैं आपके लिए, आप तो वैसे भी बिना घंटी बजाए ही आते, बढ़िया है, ऐसे ही आया कीजिए
अब तो सरप्राइज भी नहीं होते, मुझे पता चल जाता है कि कौन आने वाला है।
<laughs> भाई। हाँ जी, तो भाई बॉलर वाली बात पे शशांक भाई आप बताइए कि कौन से बॉलर हैं जिनको अभी आप देखते हैं कि मतलब ये मेरे बॉलर्स हैं बुमराह और शमी के अलावा। ओए निकाल दिया गेंद को थर्ड मैन बाउंड्री के बाहर।
स्टंप्स की लाइन में गेंद, क्या बात है, शॉट देखे कितना कमाल का।
20 रनों का बम्बा ओवर और मैच के कॉन्टेक्स्ट में ये बहुत बड़ा ओवर है। अब मैच खत्म हो गया है। हाँ तो बात कह रहे थे अंशुमन भाई कि रबाडा फिर भी नोकिया की अपेक्षा अच्छा कर रहा है, नोकिया तो एकदम ही कुछ नहीं कर पा रहे हैं अब।
सही बात है
एब्सोल्युटली। और क्यों रिटेन किया गया था एनरिक नोकिया को? क्योंकि जो लास्ट ईयर था रबाडा और नोकिया का एक साथ, उस साल रबाडा का प्रदर्शन खराब था नोकिया के मुकाबले, तो इसलिए दिल्ली ने कहा कि हम नोकिया को रखेंगे, आपको रिलीज़ करेंगे।
जी।
लेकिन जब से जुदा हुए हैं रबाडा से नोकिया, अकेले दिल्ली की हवा नहीं झेल पा रहे वो। Sir Shami is next to impossible कि वो खेल जाए क्योंकि वो रिसेंट अपडेट्स डाल रहे हैं और वो क्रचेज में चल पा रहे हैं। अभी भी समय है वैसे, लेकिन नहीं अभी समय है, अभी है समय।
जी, मतलब समय है आपके पास अभी भी, ऐसा दिल्ली की टीम के लिए कुछ बुरा हुआ नहीं अभी भी, मतलब अच्छी खेलती है तो क्वालिफाई कर सकती है।
शमी दिल्ली के लिए थोड़ी खेलते हैं।
मुझे लगा नोकिया की बात कर रहे हैं आप।
नहीं नहीं, नोकिया थोड़ी गए, पैर टूटा हुआ तो शमी का है ना।
हाँ तो शमी अगर फिट हो गए तो खेलेंगे ही खेलेंगे।
हम तो वर्ल्ड कप की बात कर रहे हैं
हाँ जी, तो शमी और बुमराह तो खेलेंगे ही खेलेंगे अगर शमी फिट हो गए तो।
और वर्ल्ड कप तक शमी फिट नहीं हो पाएंगे।
यार इतना टाइम लिया तो होपफुली हो जाने चाहिए।
औपचारिकताएं हैं, आप आपको पता होगा औपचारिकताओं के बारे में। क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है और फिर जैसे ही ये जुमला बंद हुआ तो अब औपचारिकताएं बाकी, अब नहीं रहा क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल।
<laughs> जी हाँ, इतने से भी अगर मैच नहीं जीतते तो सच में मतलब उम्मीद ही छोड़नी चाहिए। ओवर की पहली गेंद Harshal Patel के हाथ में और विकेट आ जाएगा शाहरुख खान का।
विकेट! ओए
ये क्या हुआ, बोल्ड कर दिया शाहरुख खान को Harshal Patel ने।
ओए होए होए होए, बोल्ड कर दिया भाई। परितोष भाई दूध ले लेना,
ले लिया भाई, ले लेंगे अभी जाके नीचे।
दुकानें बंद हो चुकी हैं, कृपया कल ट्राई करें।
नहीं नहीं, यहाँ पे खुली रहती है।
अभी क्या टाइम हो रहा है?
अरे अपनी गलियों में खुली रहती दुकानें हैं।
अरे हाँ बारह ही बजे हैं अभी तो,
बारह बज गए।
नहीं सॉरी ग्यारह। मुझे बस आपका रिएक्शन देखना था।
<laughs>
ओए बढ़िया बॉल थी ये।
हाँ हाँ, फंसा दिया, हवा में स्विंग हुई बॉल।
हाँ, Harshal Patel ने ये विकेट लेकर अपनी दावेदारी थोड़ी मजबूत कर ली है। ये मजाक था।
<laughs> सीरियस ना ले।
चार गेंदों पे आठ रन बनाकर शाहरुख खान आउट। एक सौ अड़तीस पे छः गुजरात, ग्यारह गेंदों पे पाँच की आवश्यकता, लेकिन थोड़ा बहुत ड्रामा हमें देखने को मिल रहा है। विकेट के गिर जाने की वजह से खेल थोड़ी देर रुका हुआ और Harshal Patel के पास आ गए हैं Liam Livingstone कुछ बातचीत करने के लिए। भाई यूट्यूब पर क्या इतनी कमाई होती है कि अब तो क्रिकेटर भी यूट्यूब चैनल बना रहे हैं, जैसे शमी भाई, आकाश और भी कई लोग, रविचंद्रन अश्विन। देखो अगर आपका ब्रांड बन जाएगा तो आपकी कमाई होगी, कम व्यूज़ में भी आपको ज़्यादा पैसे मिलेंगे if you become a brand.
हम्म।
और अगर आप ब्रांड नहीं हो, अगर आपको ढंग से करना नहीं आता है, हाउ टू मतलब package stuff, how to present stuff, तो फिर प्रॉब्लम होती है। And we all learn. But अच्छी बात ये होगी कि ये जो जो नाम आप बता रहे हो, इन सब लोगों को दिमाग देने वाले लोग होंगे, तो ये इनको प्रॉब्लम नहीं होगी, they will be making money.
Plus ये खुद इतने बड़े हो चुके हैं कि इनकी बात लोग सुनेंगे अब।
हाँ, these are वही तो बिल्कुल। तो because you are a Shami, you will definitely end up making more money, not because of the views.
Shami money,
You might not be getting as many views as a random guy, but you will make more money for sure.
क्या आपने मतलब सही राइम कर दिया, Shami is getting more money.
Hmm.
<laughs>
Mid wicket की ओर गेंद को खेला गया था, एक सिंगल मिला और इस सिंगल के साथ गुजरात का स्कोर हो गया एक सौ उनतालीस, छः विकेट के नुकसान पे। फॉर एग्जाम्पल सौरभ दा का चैनल, वो बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ब्रांडिंग का।
हाँ।
उनके हम जितने व्यूज़ नहीं आते हैं, मतलब Commentary में कोई भी आदमी ले लो आप, सॉरी अब तो हमसे ज़्यादा आते हैं सौरभ दा के व्यूज़, बट Commentary में जितने लोग Commentary करते हैं उन सबको आप ले लो और उनके चैनल्स देख लो और सौरभ दा का चैनल देखो, और फिर आप रेवेन्यू देखना जो Commentary करते हैं लोग, वो उसमें हम भी हैं। तो ये नहीं हम किसी की बेइज्जती नहीं कर रहे, हम बस बता रहे हैं कि ब्रांडिंग और क्या करके ब्रांडिंग की जा सकती है और क्या करके नहीं की जा सकती है।
हम्म।
तो ये चीज़ है। तो सौरभ दा will end up making more money than people like us because of
branding.
One who he is also branding.
Over की तीसरी गेंद दाएं हाथ से राउंड द विकेट बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद, बड़ा शॉट खेलना चाहते थे तेवतिया लेकिन बीट हो गए, रन का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी भी एक सौ उनतालीस, छह विकेट के नुकसान पे। यहाँ से नौ गेंदों पे अभी भी चार रनों की आवश्यकता गुजरात की टीम को।
I guess हम अर्शदीप, आवेश और best of best we can try Harshit Rana, quite risky but like we have seen dominating teams always go for a wild card entry. Okay, but Avesh Khan world cup material नहीं है, हर्षित राणा तो बिल्कुल भी अभी नहीं है वर्ल्ड कप मटेरियल। इवेंचुअली आप Arshdeep Singh, सिराज और हर्षित राणा और आवेश खान से बेटर तो फिर टी नटराजन है।
हाँ, उनको ले जाइए।
मैं तो उनको खिलाना पसंद करूंगा टी नटराजन को।
मतलब हर अर्शदीप और टी नटराजन में हो सकता है कि इन दोनों में से आप किसी एक के साथ जाएं तो इन दोनों में से एक ही हो सकता है।
हाँ, अभी करंट फॉर्म के हिसाब से मैं तो अर्शदीप और टी नटराजन के बीच टाई मानता हूँ।
हम्म हम्म।
सिराज भी पीछे हैं थोड़े।
हाँ, सिराज तो जब उनकी हमारी बात हुई भी थी, उनकी आरसीबी की टीम ने उनको ड्रॉप कर दिया यार, तो इंडियन टीम में मतलब जगह बनना थोड़ा मुश्किल,
शशि भाई कह रहे हैं Mukesh looks like a good T twenty bowler. You must have a bit of international experience for you to be uh, playing a World Cup.
risky है थोड़ा सा।
You can't just start your career at the World Cup. I think that doesn't work. दाएं हाथ से over the wicket, leg stump पे गेंद थी, फ्लिक कर दिया गेंद को और गेंद जा रही स्क्वायर लेग की ओर, चौका मिल जाएगा, स्कोर्स की बराबरी हो गई है।
नहीं नहीं, पीछे रबाडा आ जाएंगे, गेंद को कर लिया गार्ड और दो ही रन मिलेगा इस गेंद पे राशिद खान को, तो स्कोर हो जाएगा एक सौ बयालीस।
अरे बच गए, बच गए।
और यहाँ से अब एक रन चाहिए जीतने के लिए गुजरात की टीम को सात बॉलों पे। क्या इसी बॉल पे मैच खत्म करेंगे या अगले ओवर तक का इंतजार करना होगा जीत के लिए? ये देख लेते हैं इस बॉल पे हम।
हम्म
ओवर की अंतिम गेंद, सामने होंगे राशिद खान।
क्या भुवी स्कीम ऑफ थिंग्स में नहीं है अब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए?
अब नहीं है,
नहीं, बिल्कुल नहीं।
अब तो शायद बीसीसीआई का कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं है उनके पास, बहुत टाइम पहले चला गया था सत्यम भाई, बीसीसीआई का कॉन्ट्रैक्ट भुवनेश्वर कुमार से बहुत पहले ही चला गया था।
हाँ हाँ, बहुत पहले, बहुत पहले है, बहुत समय से वो बीसीसीआई के कॉन्ट्रैक्ट में नहीं है। इंस्टाग्राम से आज की रील क्यों हटा दी? वो थोड़ा बेटर टाइमिंग की ज़रूरत है उस रील को। अभी nobody cares about the pitch at the World Cup, so when the time is right will put it out. But अभी वी थॉट कि for Instagram it's not great.
ओह लीजिए, यहाँ पे कैच हो जाएगा ओवर की अंतिम गेंद पे, राशिद खान चलते बने। यहाँ से अब एक और ओवर का इंतजार करना पड़ेगा गुजरात को अपनी जीत के लिए।
लास्ट ओवर में जीत रहे हैं लेकिन।
हाँ, लास्ट ओवर, ये विकेट दे दिया राशिद खान ने।
अबे अबे
लेग स्टंप पे बॉल थी, फुल टॉस बॉल, उसको फ्लिक किया था लेकिन शॉर्ट मिड विकेट पे खड़े थे खिलाड़ी जिनके हाथ में गया एक आसान सा कैच।
अब छह गेंदों पर चाहिए एक रन। जीत भी रही है गुजरात की टीम तो कैसे गिरते पड़ते रेंगते हुए।
हम्म।
दोस्तों आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और आप सभी का जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
फन का सवाल है कि फ्यूचर क्या होगा आरसीबी का, क्या एक मैच और जीत पाएगी? मुझे लगता है एक मैच और जीतेगी, बिल्कुल जीतेगी।
एक मैच तो जीत ही जाएगी कैसे ही ना कैसे करके यार, लेकिन इतने मैच हुए तो एक मैच जीते ही है
शशांक शशांक भाई कह रहे हैं, It is seen that always whenever Team India starts getting thrashed, they are actually clueless. They don't try something new. I don't know what happens. This comes down uh, comes down to your captain, because in the same situation, different captains and different teams under different captains will react differently. So when India played under Dhoni, जब भी सिचुएशन मुश्किल हो जाए तो शायद आपको ये परिस्थितियां देखने को नहीं मिलती रही होंगी, लेकिन जब कप्तान कोई और बन गया और फिर वो थोड़ा उग्र है, उसका दिमाग खुद ही शांत नहीं रहता है, वो एनर्जी से भरपूर है, तो शायद ऐसी थोड़ी ज़्यादा स्थिति हो जाती है। लेग स्टंप पे गेंद थी, गेंद को फ्लिक कर दिया गया है फाइन लेग की ओर, गेंद सीमा रेखा के बाहर गई, चौका मिल गया और इस चौके के साथ गुजरात का स्कोर हो गया 146 और आ, सात विकेट गंवाकर ये मुकाबला जीत लिया है गुजरात ने। तीन विकेटों से इस मुकाबले को गुजरात ने जीता है और गुजरात को मुबारकबाद क्योंकि उन्होंने एक बेहतरीन जी, जीत दर्ज कर ली है इस मुकाबले में। एंड में कंफर्टेबली जीत गया राज।
जी, क्योंकि स्कोर इतना बड़ा नहीं था, इसलिए सुस्त बल्लेबाजी के कारण भी गुजरात की टीम इस मुकाबले को जीत गई। 18 गेंदों पे 36 रन किए तेवतिया ने, 200 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की थी। तीन विकेटों से जीत लिया आज के दिन के मुकाबले को गुजरात ने पंजाब की टीम के सामने। और शुभमन गिल काफ़ी खुश अब दिखाई देंगे क्योंकि लिविंगस्टन ने जब आउट किया था तो काफ़ी ज़्यादा वो भी नाराज़ हो गए होंगे लिविंगस्टन का सेलिब्रेशन देख करके। हम आपको लेके चलते हैं एक बार स्कोर कार्ड की तरफ, बताते हैं कि किस बल्लेबाजों ने कितने रनों का योगदान दिया। रिद्धिमान शाह और शुभमन गिल आए थे ओपनिंग करने के लिए। ग्यारह गेंदों पर तेरह किए शाह ने, उनतीस गेंदों पर पैंतीस किए शुभमन गिल ने, चौंतीस गेंद पर इकतीस किए साई सुदर्शन ने। डेविड मिलर की बात करें तो छः गेंदों पे चार रन किए मिलर ने। अजमतुल्ला उमरजाई दस गेंदों पे तेरह, राहुल तेवतिया अट्ठारह गेंदों पे छत्तीस, शाहरुख खान चार गेंदों पे आठ, राशिद खान तीन गेंदों पे तीन और साई किशोर को कोई भी गेंद खेलने का मौका नहीं मिला क्योंकि उससे पहले मैच को जीत लिया गुजरात की टीम ने। अब हम आपको लेके चलते हैं गेंदबाजी की ओर।
Kagiso Rabada चार ओवर चालीस रन, कोई विकेट नहीं। Arshdeep Singh दो दशमलव एक ओवर की गेंदबाजी, सत्रह रन, एक विकेट। Harshal Patel तीन ओवर की गेंदबाजी में पंद्रह रन, तीन विकेट, काफ़ी अच्छी गेंदबाजी। Sam Curran दो ओवर की गेंदबाजी में अट्ठारह रन, एक विकेट। Harpreet Brar चार ओवर में पैंतीस रन, कोई विकेट नहीं। Liam Livingstone चार ओवर उन्नीस रन, दो विकेट। लिविंगस्टन ने भी आज अच्छी गेंदबाजी की। तो ये था गेंदबाजी का लेखा जोखा। क्या अब हम पॉइंट्स टेबल भी दिखा सकते हैं?
यस प्लीज़ दिखाइए।
क्या अपडेट हुआ है ये? आ, नहीं सकते भाई, अपडेट नहीं हुआ ये।
आ, नहीं दीजिए मुझे दीजिए,
लेकिन गुजरात की टीम जीत चुकी है तो आठ अंकों के साथ वो आ जाएगी छठे नंबर पे, मुंबई को पछाड़ देगी सत्यम भाई वो।
ये लीजिए आप, अब देखिए ये यहाँ पे नहीं हुआ।
नहीं हुआ, यहाँ पे भी अपडेट नहीं हुआ, नहीं हुआ। आठ अंक हो जाएंगे आज के दिन जीतने के बाद गुजरात के, तो मुंबई से ऊपर निकल जाएगी छठे स्थान पे, क्योंकि गुजरात के लखनऊ के भी आठ पॉइंट है, लेकिन रन रेट लखनऊ का ज़्यादा अच्छा है, इसलिए वो पाँचवें पे, पे ही पे ही बने रहेगी।
और शुभमन गिल दो सौ अट्ठानवे के साथ चौथे नंबर पे हैं। कोहली आज दिन के पहले मुकाबले में रन बहुत ज़्यादा नहीं बना पाए, तीन सौ उन्यासी के साथ, हालांकि वो अभी भी टॉप पे हैं। तिरसठ की औसत है और राज डेढ़ सौ का स्ट्राइक रेट है virat kohli का। इस सीज़न इंडिया के लिए वर्ल्ड कप खेलना तय है।
जी बढ़िया है
एक टाइम पे लोग कह रहे थे कोहली को कैसे खिलाओगे, वो तो इस लायक है नहीं।
यार, जब भी वर्ल्ड कप आता ना कोहली पे कहीं ना कहीं क्वेश्चन आ ही जाता है, लेकिन कोहली सबको मुंह तोड़ जवाब भी दे देते हैं
हाँ, लेकिन भैया ट्रैविस हेड को देखो यार तुम, ट्रैविस हेड चौवन की औसत है, दो सौ सोलह का स्ट्राइक रेट।
भाई, जबकि दो मैच कम खेले virat kohli से और 324 रन।
पराग ने तिरसठ की औसत से रन बनाए हैं और एक सौ इकसठ का स्ट्राइक रेट रहा है। कुछ बल्लेबाज भी हैं जिनकी सफलता देख के समझ नहीं आता कि वो बैट्समैन क्वालिटी हो गया है या पिचेज ऐसी हैं कि उसकी वजह से रन बन रहे हैं।
जी
तो इन मतलब तालिकाओं का ज़्यादा कुछ मतलब है नहीं, मज़े लीजिए आप बस। ऑरेंज कैप तो दिखा दिया मैंने आपको, बॉलर्स देखते हैं, पर्पल देखते हैं।
पर्पल देख लेते हैं एक बार। सबसे टॉप पे हैं जसप्रीत बुमराह, सात मैचेस में तेरह विकेट लिए हैं और उसके ठीक नीचे हैं युजवेंद्र चहल, सात मैचेस में उन्होंने बारह लिए हैं, और जेराल्ड कॉट्जी सात मैचेस में बारह और मुस्तफिजुर रहमान छः मैचेस में ग्यारह। लेकिन मैं देखना चाहूँगा मथीसा पथिराना का भी एक बार, अगर वो लिस्ट में है तो।
ये रहा नौ विकेट,
चार मैचों में नौ विकेट खाली, सोचिए कितने कम मैचेस खेले हैं।
बिल्कुल।
अगर गेंदबाज रेगुलर मैच खेलता तो हो सकता है कि पर्पल कैप इसके पास होती।
हम्म,
तीन मुकाबले खेले, मतलब जसप्रीत बुमराह से कम आराम से मिल जाते उसको चार विकेट तो।
लो हो गया।
तो अब आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे कि गुजरात की टीम छलांग मार के छठे स्थान पे आ चुकी है और पंजाब की टीम जहां थी वहीं पे है।
तो पॉइंट्स टेबल में यही बदला है। सबसे टॉप पे आप देख सकते हैं सात मैचेस में से छः जीत करके बारह अंकों के साथ है टॉप पे राजस्थान की टीम। उसके ठीक नीचे दूसरे स्थान पे है सात मैचेस में से पाँच मैच जीत करके दस अंकों के साथ केकेआर की टीम। तीसरे स्थान पे है एसआरएच, सात में से उन्होंने भी पाँच जीते हैं और दस अंकों के साथ वो है तीसरे नंबर पे। और चौथे स्थान पे चेन्नई की टीम, सात में से चार जीते हैं, तीन हारे हैं, आठ पॉइंट के साथ वो हैं चौथे स्थान पे। उसके नीचे लखनऊ सात मैचेस में से चार जीत करके पांचवें और छठे पे आज आ जाएगी गुजरात की टीम।
प्रयास गुप्ता जी कह रहे हैं कि अच्छी Commentary करते हो, ऐसी ही कहानियाँ सुनाते रहा करो। प्रयास गुप्ता जी का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू।
धन्यवाद आपका।
हाँ, शशि भाई भी कह रहे हैं कि कोई मतलब नहीं है इन स्टैट्स का अगर इंटरनेशनल में आप परफॉर्म ना <laughs> करो। परफेक्ट बात कही आपने। आ, कुछ और कमेंट्स आए हैं। गुड नाइट बोला था विश्वनाथ जी ने, गुड नाइट विश्वनाथ जी।
गुड नाइट।
शशांक भाई कह रहे हैं मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि एस आर एच नॉकआउट्स में चोक करेगी क्योंकि उनका तरीका ऐसा है, उनको दस में से सात बार सक्सेस मिलेगा, बट बाकी तीन बार देर आर चांसेस कि they may not even, they may even get bundled out for one fifty run. Sir that is always a possibility.
हाँ, तो जो नॉकआउट का, हाँ, नॉकआउट का मुकाबला होता है तो उसमें तो यही होता है कि आप एक हार गए आप बाहर।
हाँ, इंडिया के साथ क्या होता है वर्ल्ड कप्स में, सेम चीज़,
हाँ, नॉकआउट में यही होता है, किस्मत होती है सबसे ज़्यादा, तो मैं कहूँगा खेलने से भी ज़्यादा किस्मत। अगर आपका, हाँ, किस्मत नहीं है आपकी, उस दिन नहीं बल्ला चला तो भैया गए आप, चाहे कितने भी अच्छे बैट्समैन हो।
नर्व्स पे कंट्रोल रखने पे बहुत बात आ जाती है।
आप इंडिया का एग्जाम्पल ले लीजिए, सबसे बड़ा तो इंडिया ही है आज के डेट में इस चीज़ में जो खेलती है पूरी सीरीज़ में तगड़ी, लेकिन अंत में कुछ ऐसा मुकाबले आ जाते हैं कि जिसका कोई जवाब नहीं होता इंडियन टीम के पास।
चलिए तो फिर आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे आप लोगों से, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त और अपना ख्याल रखिए बहुत बहुत।
Bye bye,
Thank you so much, good night.
good night.